जय हिंद दोस्तों। तो current affairs की सीरीज़ में आज ये हमारा दूसरा पार्ट है और स्पीडी की ये current affairs है, पूरी ईयर की current affairs आपके पास है। जनवरी से लेकर दिसंबर तक जितने भी क्वेश्चन यहाँ पर बनेंगे वो सारे क्वेश्चनों का इसमें संग्रह आपको मिल जाएगा और ये वीडियो आपको ज़रूर देखना है। अगर हाल ही में आपका एग्ज़ाम है रेलवे एनटीपीसी का और दूसरा आपका है रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम भी यहाँ पर होने वाला है, तो इसीलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और भी कोई गवर्नमेंट एग्ज़ाम अगर आप देने वाले हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लीजिएगा। और अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस वीडियो को देखने में बिल्कुल भी देर मत कीजिएगा, क्योंकि देखिए आज अगर आप वीडियो को थोड़ा देखते हैं तो आप सोचेंगे कि इसे कल देख लूँगा और कल दोस्तों कभी नहीं आता है। तो इसीलिए वीडियो को आज ही आपको पूरा देख लेना है, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़रूर पूछे जाएंगे। यहाँ से जितने भी current affairs है आपके एग्जाम में ज़रूर से ज़रूर पूछी जाएगी। तो चलिए चलते हैं अपने पहले यहाँ पर करंट अफेयर के क्वेश्चन पर। तो पहला यहाँ पर है हमारा 1 जनवरी 2021 को यूके की संस्था centre for economics and business के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था का विश्व में स्थान है। तो कौन सा स्थान है? छठा स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 1 जनवरी 2021 को मुकेश अंबानी को पीछे छोड़कर एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो झोंग शानशान जो हैं ये चीन के हैं, ये सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं एशिया के। दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पर 1 जनवरी 2021 को किस राज्य ने एक जिला एक शिल्प नामक अभियान शुरू किया है? तो ये किया है मध्य प्रदेश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 1 जनवरी 2021 को किसने अपना तिरसठवां स्थापना दिवस मनाया है? तो ये मनाया है डीआरडीओ ने। 1 जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने कोविड योद्धाओं के सम्मान में एक स्मारक स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो ये लिया है ओडिशा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1 जनवरी 2021 को test prep startup Neo Stencil का अधिग्रहण किसने किया है? तो ये किया है अनअकैडमी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 1 जनवरी 2021 को भारत के 67 नंबर के जो ग्रैंड मास्टर हैं वो कौन बने हैं? तो वो बने हैं लियोन मेंडोका। ठीक है, नाम ध्यान रखने देखिएगा कि लियोन मेंडोका इनका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 2 जनवरी 2021 को सुगमता से व्यापार सुधारों को अपनाने वाला छठा राज्य कौन बन गया है? तो ये बन गया है राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2 जनवरी 2021 को किस निगरानी पोत को भारतीय तटरक्षक बल में शामिल कर लिया गया है? तो ये है सुजीत। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 2 जनवरी 2021 को doctor Narendra Dabholkar memorial award से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये के वीरमणि को सम्मानित किया गया है। 2 जनवरी 2021 को ग्लोब सॉकर अवार्ड्स में किसे सदी का बेस्ट फुटबॉलर चुना गया है? तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो को यहाँ पर बेस्ट फुटबॉलर चुना गया है। 2 जनवरी 2021 को किस देश की नौसेना ने आधिकारिक रूप से पनडुब्बी आईएनएस सिंधुवीर को प्रतिस्थापित किया है? तो म्यांमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 2 जनवरी 2021 को ऑस्ट्रेलिया को पीछे छोड़कर कौन आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में शीर्ष पर पहुंच गया है? तो ये पहुंच गया है न्यूजीलैंड।
2 जनवरी 2021 को किस देश ने अपने राष्ट्रगान में एक शब्द को बदल दिया है? तो ऑस्ट्रेलिया ने। 2 जनवरी 2021 को किसे क्वीन एलिजाबेथ ने सर्वोच्च नागरिक सम्मान नाइटहुड से सम्मानित किया है? तो लुइस हैमिल्टन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 2 जनवरी 2021 को भारत ने किस देश के साथ परमाणु प्रतिष्ठानों की सूची का आदान प्रदान किया है? तो पाकिस्तान के साथ। 3 जनवरी 2021 को नॉर्थ ईस्ट का पहला जिंजर प्रोसेसिंग प्लांट किस राज्य में बना है? तो ये बना है मेघालय के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 3 जनवरी 2021 को किसकी जयंती मनाई गई थी? तो किसकी मनाई गई थी? सावित्रीबाई फूले। 4 जनवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व ब्रेल दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, 4 जनवरी 2021 को जारी ब्लूमबर्ग बिलियनर्स इंडेक्स 2021 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो जेफ बेजोस जो हैं शीर्ष पर रहे हैं। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि जो जेफ बेजोस हैं किसके मालिक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, 4 जनवरी 2021 को तूफान बेला के कारण किस देश ने अपनी 50% से अधिक बिजली उत्पन्न की है? तो ब्रिटेन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 4 जनवरी 2021 को की गई घोषणा के अनुसार चौथा वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो केरल के अंदर। 4 जनवरी 2021 को किस देश ने मृत्युदंड की सज़ा को समाप्त किया है? तो कजाकिस्तान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, 5 जनवरी 2021 को किस देश ने गर्भपात को वैध बनाने वाला एक बिल पारित किया है? तो ये किया है अर्जेंटीना ने। 5 जनवरी 2021 को किस देश की संसद ने Malala Yousafzai scholarship act pass किया है? तो ये किया है अमेरिका की सरकार ने। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिएगा, 6 जनवरी 2021 को किस राज्य ने बर्ड फ्लू को राज्य आपदा घोषित किया? तो यहाँ पर केरल ने। 6 जनवरी 2021 को आईओसी ने अपने ईंधन स्टेशनों के पास स्थानीय समुदायों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए कौन सी पहल शुरू की है? तो ये की है प्रयास। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, 6 जनवरी 2021 को किस देश में फ्लाई बिग नामक नई एयरलाइन शुरू हुई है? तो ये हुई है भारत में। 6 जनवरी 2021 को की गई घोषणा के अनुसार खेलो इंडिया विंटर गेम्स का दूसरा संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा गुलमर्ग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, 7 जनवरी 2021 को किस राज्य ने एम पेंशन ऐप लॉन्च की है? तो ये मणिपुर ने। 7 जनवरी 2021 को भारतीय सेना द्वारा बनाए गए ह्यूमन राइट्स सेल के प्रमुख कौन बने हैं? तो गौतम चौहान बने हैं। 7 जनवरी 2021 को एशिया प्रशांत में गूगल क्लाउड का नया प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो करण बाजवा को। 9 जनवरी 2021 को अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन ने अटॉर्नी जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो मैरिक गारलैंड को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, 9 जनवरी 2021 को पुरुषों के टेस्ट मैच में पहली महिला मैच अधिकारी कौन बनी है? तो क्लेयर पोलोसाक।
9 जनवरी 2021 को विदेश मंत्रालय द्वारा आयोजित सोलहवां प्रवासी भारतीय सम्मेलन का विषय क्या था? तो यहाँ था आत्मनिर्भर भारत में योगदान। एक बात यहाँ ध्यान रखिएगा कि 9 जनवरी को क्या मनाया जाता है? यहाँ प्रवासी भारतीय सम्मेलन जो है, ये प्रवासी भारतीय दिवस जो है वो मनाया जाता है। अगला है यहाँ पर 10 जनवरी 2021 को द क्रॉनिकल ऑफ फिलेंथ्रोपी के द्वारा सबसे बड़े दान की वार्षिक सूची में कौन शीर्ष पर रहा है? तो जेफ बेजोस। 10 जनवरी 2021 को विदेश मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार कितने देशों में एक पॉइंट चौंतीस करोड़ एनआरआई हैं? तो 210। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 10 जनवरी 2021 को केंद्र सरकार ने लद्दाख में किस नदी पर आठ जल विद्युत परियोजनाओं को मंजूरी दी है? तो सिंधु नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 11 जनवरी 2021 को बिंदु सागर सफाई परियोजना का शुभारंभ कहाँ हुआ? तो ये हुआ है ओडिशा में। 11 जनवरी 2021 को जम्मू कश्मीर प्रशासनिक सेवा परीक्षा के उम्मीदवारों की आयु सीमा सैंतीस से घटाकर कितने वर्ष कर दी गई है? तो 32। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 11 जनवरी 2021 को किसने अपने संविधान को जानो नामक पहल शुरू की है? तो केंद्र सरकार ने। 11 जनवरी 2021 को किस राज्य में भारत का पहला फायर पार्क स्थापित किया गया है? तो ओडिशा में। 11 जनवरी 2021 को की गई घोषणा के अनुसार भारत का पहला इंडोर स्की पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा कुफरी में। नेक्स्ट है यहाँ पर 12 जनवरी 2021 को इक्यावनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में फोकस देश किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है बांग्लादेश को। 12 जनवरी 2021 को भारत ने अपने लिथियम भंडार की खोज किस राज्य में की है? तो ये की है कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 12 जनवरी 2021 को कोविड 19 वैक्सीन के लिए गठित अधिकार प्राप्त पैनल का प्रमुख नियुक्त किसे किया गया है? तो ये आर एस शर्मा जी को। 12 जनवरी 2021 को के वी आई सी द्वारा विकसित खादी प्राकृतिक पेंट को किसने लॉन्च किया? तो नितिन गडकरी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 12 जनवरी 2021 को फुटबॉल के इतिहास में अब तक संयुक्त सर्वाधिक गोल करने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये बने हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 13 जनवरी 2021 को ग्लोबल रिपोर्ट में कितनी भारतीय कंपनियों को शामिल किया गया है? तो इसमें किया गया है 11। 13 जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने चंद्रभाग और तालसारी समुद्र तट को विकसित करने का निर्णय लिया है? तो ओडिशा। 13 जनवरी 2021 को भारत वियतनाम रक्षा सुरक्षा वार्ता के तेरहवें संस्करण की अध्यक्षता किसने की? तो डॉक्टर अजय कुमार ने। 14 जनवरी 2021 को आरबीआई ने किस राज्य के बसंत दादा नगरी सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? तो महाराष्ट्र के। 14 जनवरी 2021 को किस एम्स ने लगातार तीसरी बार कायाकल्प पुरस्कार जीता है? तो एम्स भुवनेश्वर ने।
14 जनवरी 2021 को किस राज्य ने परशुराम कुंड तीर्थ यात्रा शुरू की है? तो अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है 14 जनवरी 2021 को ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सुधार को लागू करने वाला देश का आठवां राज्य कौन बना है? तो ये बना है केरल। 14 जनवरी 2021 को दुनिया की सबसे पुरानी गुफा चित्रकला की खोज कहाँ की गई है? तो ये की गई है इंडोनेशिया में। 14 जनवरी 2021 को किस राज्य ने सरकारी स्कूलों के अंग्रेजी शिक्षकों के लिए T E S O L core certificate programme शुरू किया है? तो दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 15 जनवरी 2021 को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हवाई टैक्सी सेवा का जो है उद्घाटन किया है? तो ये किया है हरियाणा। 15 जनवरी 2021 को यूएसए ने किस देश को आतंक आतंकवाद के राज्य प्रायोजक के रूप में फिर से नामित किया है? तो क्यूबा। 16 जनवरी 2021 को डीआरडीओ द्वारा विकसित देश की पहली स्वदेशी मशीन पिस्तौल का नाम क्या है? तो एएसएमआई। 16 जनवरी 2021 को S K O T C H challenger award जो है, स्कॉच चैलेंजर अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? तो ये किया गया है अर्जुन मुंडा को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 16 जनवरी 2021 को किसे सिल्वर साल्वर से सम्मानित किया गया है? तो पृथ्वीपाल सिंह। 17 जनवरी 2021 को किस राज्य ने पक्षियों को बचाने के लिए करुणा अभियान चलाया है? तो ये चलाया है गुजरात ने। 17 जनवरी 2021 को शकरैन का पारंपरिक त्यौहार कहाँ मनाया गया? तो ये ढाका में मनाया गया। 17 जनवरी 2021 को पेप्सिको ने कब तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो 2040 तक। 17 जनवरी 2021 को किस देश ने यूएनएचआरसी की अध्यक्षता प्राप्त की है? तो ये की है फिजी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 18 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री मोदी ने स्टेच्यू ऑफ यूनिटी को देश के विभिन्न भागों से जोड़ने के लिए कितनी ट्रेनों की शुरुआत की है? तो 8 ट्रेनों की। 18 जनवरी 2021 को भारत में कोविड 19 वैक्सीन प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो ये बने हैं मनीष कुमार। 18 जनवरी 2021 को किस मंत्रालय ने सक्षम अभियान का शुभारंभ किया है? तो पेट्रोलियम मंत्रालय ने। 18 जनवरी 2021 को भारत की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो कार का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये किया गया है बेंगलुरु में। 19 जनवरी 2021 को किस देश ने ओपन स्काई ट्रीटी से अलग होने की घोषणा की है? तो ये की है रूस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, 19 जनवरी 2021 को किस राज्य में पौष परबान मेला मनाया गया? तो ये मनाया गया त्रिपुरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 19 जनवरी 2021 को किस राज्य में पहले पक्षी उत्सव कलरव का उद्घाटन किया गया? तो ये कहाँ किया गया? बिहार में। 20 जनवरी 2021 को जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो ये रहा है कर्नाटका। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि 20 जनवरी 2021 को तियालीसवीं कोक बोरोक दिवस किस राज्य में मनाया गया है? तो ये मनाया गया है त्रिपुरा में। 20 जनवरी 2021 को कहाँ पर स्ट्रॉबेरी महोत्सव का उद्घाटन किया गया? तो ये किया गया झांसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 20 जनवरी 2021 को की गई घोषणा के अनुसार किस राज्य में भारत का पहला लेबर मूवमेंट म्यूजियम खोला जाएगा? तो ये खोला जाएगा केरल में। 20 जनवरी 2021 को किस राज्य ने या किस राज्य की सरकार ने ड्रैगन फल का नाम कमलम रखने का फैसला किया है? तो ये किया है गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 21 जनवरी 2021 को किस राज्य में स्थित गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदला गया है? तो ये महाराष्ट्र के अंदर। 21 जनवरी 2021 को भारत ने किस देश से 21 मिग 29 और 12 सुखोई 30 एम के आई लड़ाकू विमान खरीदने का फैसला किया है? तो ये रशिया से यानी कि रूस से। 21 जनवरी 2021 को भारत ने किस देश के साथ पनडुब्बी बचाओ सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो सिंगापुर के साथ। 21 जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने शिवराजपुर बीच को विकसित करने की घोषणा की है? तो ये गुजरात सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 21 जनवरी 2021 को हावड़ा कालका मेल का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो ये जो हावड़ा कालका मेल है इसका नाम अब किसके नाम पर रख दिया गया है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम पर। 21 जनवरी 2021 को तियालीसवां रेडियो हिल्स यंगिस्तान का दिल नामक पहला ऑनलाइन युवा रेडियो स्टेशन कहाँ लॉन्च किया, किया गया है? तो ये किया गया है हिमाचल प्रदेश में। 21 जनवरी 2021 को भारतीय सेना के पहले उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो चांडी प्रसाद मोहंती जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 22 जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने युवाओं को व्यावसायिक उद्यम शुरू करने के लिए स्वयं योजना शुरू की है? तो ये उत्तर प्रदेश ने। ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 22 जनवरी 2021 को जम्मू कश्मीर में प्रस्तावित चटरगला सुरंग कठुआ जिला को किस जिले से जोड़ेगी? तो ये डोडा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 22 जनवरी 2021 को किस बॉलीवुड अभिनेता के नाम पर दक्षिणी दिल्ली के एंड्रयूजगंज में एक सड़क का नाम रखा गया है? तो ये रखा गया है सुशांत सिंह राजपूत के नाम पर। 23 जनवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया था? तो पराक्रम दिवस मनाया गया। 23 जनवरी 2021 को उत्तराखंड राज्य का पहला बाल मित्र थाना किस पुलिस स्टेशन में स्थापित किया गया है? तो ये डालनवाला में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 23 जनवरी 2021 को भारत के सबसे लंबे रोड आर्च ब्रिज का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो ये किया गया है मेघालय में। 23 जनवरी 2021 को किसने श्रम शक्ति पोर्टल लॉन्च किया है? तो अर्जुन मुंडा जी ने। 23 जनवरी 2021 को किस राज्य ने आयुष्मान भारत बीमा योजना का नाम बदलकर आयुष्मान भारत महात्मा गांधी स्वास्थ्य बीमा योजना किया है? तो ये किया है राजस्थान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, तेईस जनवरी 2021 को माइकल एंड शीला हेल्ड पुरस्कार किसे मिला है? तो ये मिला है निखिल श्रीवास्तव जी को। तेईस जनवरी 2021 को समृद्धि तोशाली राष्ट्रीय शिल्प मेला कहाँ शुरू हुआ है? तो ये हुआ है ओडिशा के अंदर। 24 जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने मनरेगा के तहत कार्य दिवसों की संख्या 100 से बढ़ाकर 150 कर दी है? तो ये कर दी है उत्तराखंड ने। 24 जनवरी 2021 को नेताजी बस टर्मिनल की आधारशिला कहाँ रखी गई है? तो ये रखी गई है कटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 24 जनवरी को किस राज्य सरकार ने जेल पर्यटन शुरू करने की घोषणा की है? तो ये की है महाराष्ट्र सरकार ने। 24 जनवरी 2021 को किसने अपना स्थापना दिवस मनाया है? तो ये मनाया है उत्तर प्रदेश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि 25 जनवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये पर्यटन दिवस मनाया गया। 25 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से कितने बच्चों को सम्मानित किया गया? तो 32 बच्चों को। 25 जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए मुफ्त कोचिंग सुविधा अभ्युदय की घोषणा की है? तो ये की है उत्तर प्रदेश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 25 जनवरी 2021 को किस राज्य में एक पौधा सुपोषित बेटी के नाम की योजना जो है वो शुरू की गई है? तो ये की गई है राजस्थान के अंदर। 25 जनवरी 2021 को सृष्टि गोस्वामी किस राज्य की एक दिन की मुख्यमंत्री बनी है? तो ये बनी है उत्तराखंड की। 25 जनवरी 2021 को एक ही रॉकेट पर 143 उपग्रह लॉन्च करके विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो ये स्पेस एक्स ने बनाया है। 25 जनवरी 2021 को किस राज्य की सीमा पर ऑपरेशन सर्द हवा शुरू हुआ है? तो ये राजस्थान। छब्बीस जनवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस मनाया गया। 26 जनवरी 2021 को 2 लाख श्रमिकों को टीकाकरण करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो ये बना है कर्नाटका। 26 जनवरी 2021 को बाजार पूंजीकरण के आधार पर देश की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बनी है? तो ये बनी है टीसीएस। 26 जनवरी 2021 को किस राज्य में खोजी गई चींटी प्रजातियों का नाम प्रोफेसर अमिताभ जोशी के नाम पर रखा गया है? तो ये तमिलनाडु। 26 जनवरी 2021 को जारी सूचना के अनुसार रिपब्लिक डे परेड में शामिल होने वाली पहली महिला फाइटर पायलट कौन बनी? तो भावना कांत जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 26 जनवरी 2021 को वार्षिक कार्यक्रम भारत पर्व 2021 का उद्घाटन किसने किया है? तो ओम बिरला जी ने किया है। 26 जनवरी 2021 को राष्ट्रीय सर्वश्रेष्ठ चुनावी आचरण पुरस्कार 2020 के लिए किसे चुना गया है? तो इसमें चुना गया है मेघालय को। 27 जनवरी 2021 को अंकटाडा द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2020 में एफडीआई का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता देश कौन बना है? तो ये चाइना बना है और दूसरा कौन है? अमेरिका।
27 जनवरी 2021 को कहाँ नाव पुस्तकालय की शुरुआत की गई है? तो नाव पुस्तकालय की शुरुआत कहाँ की गई है? कोलकाता में की गई है। 27 जनवरी 2021 को चर्चा में रहे कर्नाटक का पहला भारतीय ग्रे वुल्फ अभयारण्य जो है वो कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा कोप्पल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 27 जनवरी 2021 को चार दिवसीय काव्योत्सव कविता विज किस राज्य में आयोजित किया गया है? तो ये किया गया है केरल में। 27 जनवरी 2021 को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 किसने जीता है? तो ये जीता है राजेंद्र कुमार भंडारी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 27 जनवरी 2021 को हुनर हाट के 24वें संस्करण का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो ये किया गया है लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 28 जनवरी 2021 को काजा कलास किस देश की पहली प्रधानमंत्री बनी है? तो ये बनी है एस्टोनिया की। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 28 जनवरी 2021 को एमआई इंडिया ने किसके साथ मिलकर शिक्षा हर हाथ के लिए पहल शुरू की है? तो ये सोनू सूद के साथ मिलकर। 29 जनवरी 2021 को विश्व की सबसे ज़्यादा बिकने वाली वाहन निर्माता कंपनी कौन बनी है? तो टोयोटा। 29 जनवरी 2021 को स्कूल ऑफ पब्लिक हेल्थ का शुभारंभ कहाँ पर किया गया है? तो ये राजस्थान में किया गया है। छब्बीस उनतीस जनवरी 2021 को नई दिल्ली में किस देश के दूतावास के पास बम विस्फोट हुआ? तो ये हुआ इजरायली दूतावास के पास। 29 जनवरी 2021 को गणतंत्र दिवस परेड में किस राज्य की झांकी ने पहला पुरस्कार जीता है? तो उत्तर प्रदेश की राम मंदिर झांकी ने यहाँ पर पहला पुरस्कार जीता था। आगे चलते हैं यहाँ 30 जनवरी के प्रश्नों पर। तो देखिए 30 जनवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो शहीद दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 30 जनवरी 2021 को 23 नए गार्बेज कैफे कहाँ खोले गए हैं? तो ये दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 30 जनवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने मिशन भागीरथ के नाम से अपना स्वयं का पैकेज्ड पेयजल लॉन्च किया है? तो तेलंगाना ने। 30 जनवरी 2021 को जारी एशिया प्रशांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूचकांक में अपना देश भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो 10वें स्थान पर रहा है। 30 जनवरी 2021 को चीन के कोविड 19 टीके को मंजूरी देने वाला पहला यूरोपियन यूनियन का देश कौन बना है? तो ये बना है हंगरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 30 जनवरी 2021 को थिपुसुम त्यौहार कहाँ मनाया गया है? तो ये मनाया गया है तमिलनाडु में। 30 जनवरी 2021 को किस देश का माउंट मेरापी ज्वालामुखी फटा है? तो ये फटा है इंडोनेशिया। 31 जनवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व कुष्ठ रोग मनाया गया। 31 जनवरी 2021 को भारत और किस देश ने सतत विकास और वैश्विक पर्यावरण संरक्षण के लिए पहल शुरू की है? तो फ्रांस। 31 जनवरी 2021 को चर्चा में रहा भारत का पहला डॉग पार्क जो है कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा चंडीगढ़ के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 31 जनवरी 2021 को जारी कोविड 19 प्रदर्शन सूचकांक 2020 में अपना देश भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो 86 नंबर पर रहा है और इसमें टॉप पर रहा है वियतनाम। 31 जनवरी 2021 को किस देश के शासन प्रमुख को वहां की सेना ने बंदी बनाकर तख्ता पलट कर दिया एवं एक साल के लिए अपने देश में इमरजेंसी लगा दिया? तो ये म्यांमार में हुआ था ऐसा। 1 फरवरी 2021 को किस देश ने अपने बासमती चावल के लिए जीआई टैग प्राप्त किया है? तो पाकिस्तान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, 1 फरवरी 2021 को आरबीआई ने पर्याप्त पूंजी न होने के कारण किस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? तो महाराष्ट्र स्थित शिवम सहकारी बैंक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 फरवरी 2021 को पैराबैंगनी किरणों यूवी रेंज से सैनिटाइज की जाने वाली भारत की पहली मेट्रो सेवा कौन बनी है? तो लखनऊ मेट्रो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 फरवरी 2021 को जारी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 में लोगों को न्याय दिलाने में प्रथम स्थान पर कौन रहा है? तो ये रहा है महाराष्ट्र और अंतिम स्थान पर रहा है इसमें उत्तर प्रदेश। 1 फरवरी 2021 को Syed Mushtaq Ali T twenty trophy किसने जीती? तो ये जीती है तमिलनाडु ने और बड़ौदा टीम को 7 विकेट से हराकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 2 फरवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व वेटलैंड्स दिवस मनाया गया। 2 फरवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन की शुरुआत की है? तो ये किसने की है? पंजाब ने। 2 फरवरी 2021 को ऑक्सफोर्ड ने किस शब्द को किस वर्ष 2020 का Hindi word of the year घोषित किया है? तो आत्मनिर्भरता। 2 फरवरी 2021 को किस देश ने मिस्र में आयोजित हैंडबॉल विश्व चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो डेनमार्क ने। 2 फरवरी 2021 को पहली एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप में सबसे ज़्यादा पदक किसने जीते हैं? तो भारत ने जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 2 फरवरी 2021 को पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने किस प्रजाति के लिए राष्ट्रीय एक्शन प्लान जारी किया है? तो मरनी टर्टल। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, 2 फरवरी 2021 को किस भारतीय मूल की महिला को नासा का कार्यवाहक प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो भव्या लाल को। 3 फरवरी 2021 को कोरोना से मुक्त होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बना है? तो ये बना है अंडमान निकोबार। 3 फरवरी 2021 को भारत का पहला अपंग क्लिनिक कहाँ लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया है चंडीगढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, 3 फरवरी 2021 को जारी ग्लोबल डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो ये रहा है नॉर्वे और भारत का स्थान इसमें 53 नंबर का है। 3 फरवरी 2021 को किसे अलर्ट बीइंग आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ए आर रहमान जी को किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 3 फरवरी 2021 को किस मंत्रालय ने आसियान इंडिया हैकथॉन 2021 का शुभारंभ किया है? तो ये किया है शिक्षा मंत्रालय ने। 3 फरवरी 2021 को किसने innovation sandbox web portal launch किया है? तो ये किया है बीएसई ने। और आपको कमेंट बॉक्स में बीएसई का फुल फॉर्म हमें बताना है। 4 फरवरी 2021 को अभिवादन नामक एक संगीत कार्यक्रम का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये पुणे में किया जाएगा। 4 फरवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने ईवीएस यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर कोई पंजीकरण रोड टैक्स न लेने की घोषणा की है? तो ये किसने की है? तेलंगाना ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 4 फरवरी 2021 को मानव बंधुत्व जायद पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो एंटोनियो गुटरेस तथा लतीफ़ा इब्न जियातेन को। 4 फरवरी 2021 को उड़ान तारा नामक किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम कहाँ शुरू हुआ है? तो ये हुआ है धौलपुर जिले में, जो कि राजस्थान में है। 5 फरवरी 2021 को 5 लाख टीकाकरण को पूरा करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो ये बना है उत्तर प्रदेश। 5 फरवरी 2021 को सरकार ने कब तक ब्रॉडगेज मार्गों के 100% विद्युतीकरण का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो 2023 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 5 फरवरी 2021 को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस एयरफोर्स स्टेशन पर एरो इंडिया का उद्घाटन किया है? तो येलहंका बेंगलोर के अंदर। 5 फरवरी 2021 को भारत का पहला एम्प्यूटी क्लिनिक किस शहर में शुरू किया गया है? तो ये चंडीगढ़ में। 5 फरवरी 2021 को भारत की सबसे कम उम्र की महिला पायलट कौन बनी है? तो ये बनी है आयशा अजीज़, जो कि कश्मीर से हैं। 5 फरवरी 2021 को विश्व की सबसे लंबी swing ride Bollywood sky flyer कहाँ खुली है? तो ये दुबई में खुली है। 5 फरवरी 2021 को किस कंपनी ने पहला कार्बन न्यूट्रल ऑयल प्राप्त किया है? तो ये रिलायंस ने किया है। 5 फरवरी 2021 को प्रकाशित पार्लियामेंट्री मैसेंजर इन राजस्थान नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखी है के एन भंडारी ने। 6 फरवरी 2021 को ई कैबिनेट को लागू करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो ये बना है हिमाचल प्रदेश। 6 फरवरी 2021 को किस देश की सरकार ने दुनिया का पहला ऊर्जा द्वीप बनाने की घोषणा की है? तो ये किसने की है? डेनमार्क ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 6 फरवरी 2021 को ऊर्जा, अक्षय ऊर्जा के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो बहरीन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है 6 फरवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने 500 ईवी चार्जिंग पॉइंट स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये दिल्ली ने। 7 फरवरी 2021 को भारत का पहला thunder storm research test bed कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये ओडिशा के अंदर स्थापित किया जाएगा। 7 फरवरी 2021 को किस देश ने राष्ट्रवादी समूह है प्राउड बॉयज़ को आतंकवादी समूह घोषित किया है? तो ये कनाडा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 7 फरवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने या किस राज्य ने प्रज्ञान भारती और भाषा गौरव नामक दो योजनाएं शुरू की हैं? तो ये असम ने। 8 फरवरी 2021 को अपने सौवें टेस्ट में दोहरा शतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो ये बने हैं जो रूट। 8 फरवरी 2021 को आईसीसी ने किसे अपना वैश्विक भागीदार घोषित किया है? तो बायजूस को। 8 फरवरी 2021 को केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने किस नदी पर लखवाड़ बिजली परियोजना के निर्माण को मंजूरी दी है? तो यमुना नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 8 फरवरी 2021 को संयुक्त राष्ट्र जलवायु राजदूत के रूप में किसे फिर से नियुक्त किया गया है? तो माइकल ब्लूमबर्ग को। 8 फरवरी 2021 को घोषणानुसार श्री विल्ली पुथूर मेगा मलाई किस राज्य का पांचवा टाइगर रिजर्व बनने जा रहा है? तो ये तमिलनाडु का।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 8 फरवरी का कि 8 फरवरी दो 2021 को घोषणा के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा आपके दक्षिण कोरिया में। 8 फरवरी 2021 को राष्ट्रीय बागवानी मेला 2021 कहाँ शुरू हुआ था? तो ये हुआ था बेंगलुरु। देखिए बागवानी से बेंगलुरु, ठीक है, बैसे बागवानी बैसे बेंगलुरु। 8 फरवरी 2021 को जनरल थिमैया मेमोरियल संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है कर्नाटक के अंदर। 9 फरवरी 2021 को किसने अपने कैरियर में तीसरी बार एलन बॉर्डर मेडल जीता है? तो स्टीव स्मिथ ने। और स्टीव स्मिथ किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये हैं ऑस्ट्रेलिया के। 9 फरवरी 2021 को देश ने सोयूज टू वाहक रॉकेट का उपयोग करके दुनिया भर में 40 उपग्रह लॉन्च करने का फैसला किया है। तो किस देश ने किया है? रूस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 9 फरवरी 2021 को चौवालीसवां अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म महोत्सव कहाँ संपन्न हुआ है? तो ये हुआ है बांग्लादेश के अंदर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 9 फरवरी 2021 को वॉर ऑन ड्रग्स अभियान किस राज्य ने शुरू किया है? तो ये किया है मणिपुर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है 9 फरवरी 2021 को किस देश ने विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2021 की मेजबानी की? तो ये की है भारत ने। 10 फरवरी 2021 को किस फिल्म को पचासवें रोटरडैम अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का टाइगर पुरस्कार मिला है? तो पेबल्स। 10 फरवरी 2021 को भारत ने किस देश को पारगमन यातायात की सुविधा प्रदान की है? तो ये किसकी, किसको की है? नेपाल को। 10 फरवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व दलहन दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है 10 फरवरी 2021 को भारत ने लालंदर शतूट बांध के निर्माण के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो अफगानिस्तान के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 10 फरवरी 2021 को एचएएल ने भारत में दो महत्वपूर्ण क्षेत्र में सहयोग के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो रोल्स रॉयस के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 10 फरवरी 2021 को जारी सूचना के अनुसार कौन सा देश सबसे बड़े अपतटीय फार्म का निर्माण करेगी? तो ये करेगी दक्षिण कोरिया। 10 से 12 फरवरी 2021 को आयोजित 20वां विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2021 का थीम क्या था? तो ये था रीडिफाइनिंग आर कॉमन फ्यूचर. क्या था? Redefining our common future. 11 फरवरी 2021 को किस दिवस के रूप में मनाया गया? तो विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया गया। 11 फरवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व यूनानी दिवस मनाया गया। 11 फरवरी 2021 को विश्व के सबसे पुराने पशु जीवाश्म की खोज कहां पर की गई है? तो ये मध्य प्रदेश में की गई है। 11 फरवरी 2021 को घोषणा के अनुसार यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स की प्रथम महिला सीईओ कौन होंगी? तो ये होंगी Suzanne Clark ji. Next question है यहाँ पर 11 फरवरी 2021 को World wildlife photographer of the year 2021 पुरस्कार किसने जीता है? तो ये जीता है रॉबर्ट इरविन ने। 11 फरवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने ज्ञान मिशन शुरू किया है? तो ये किया है केरल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 12 फरवरी 2021 को किस राज्य की कैबिनेट ने रिवॉर्ड परियोजना को मंजूरी दी है? तो ओडिशा। 12 फरवरी 2021 को भारत का पहला सीएनजी ट्रैक्टर किसने लॉन्च किया है? तो नितिन गडकरी जी ने। 13 फरवरी 2021 को किस दिवस के रूप में मनाया गया? तो विश्व रेडियो दिवस एवं भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया गया। 13 फरवरी 2021 को किस स्पेस एजेंसी ने पहली बार निजी क्षेत्र के लिए उपग्रह परीक्षण केंद्र खोला है? तो ये खोला है इसरो ने, और इसरो का फुल फॉर्म आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। 13 फरवरी 2021 को किस देश की सेना ने बाबर क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो ये पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 13 फरवरी 2021 को 93 नंबर का जो ऑस्कर पुरस्कार था उसके लिए किस भारतीय फिल्म को चयनित किया गया है? तो बिट्टू को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 14 फरवरी 2021 को मध्य प्रदेश सरकार ने किस जिले में डकैत संग्रहालय बनाने का निर्णय लिया है? तो भिंड, जो कि मध्य प्रदेश में है। 14 फरवरी 2021 को वॉल्वो कार्स इंडिया ने किसे अपना प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है? तो ज्योति मल्होत्रा जी को। 14 फरवरी 2021 को किसकी पुण्यतिथि भारत में समर्पण दिवस के रूप में मनाई गई है? तो दीनदयाल उपाध्याय जी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 14 फरवरी 2021 को कौन भारतीय महिला ऑक्सफोर्ड के छात्र संघ की प्रमुख बनी है? तो रश्मि सामंत। 14 फरवरी 2021 के सूचनानुसार चर्चित भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ बन रहा है? तो ये बन रहा है पटना में। और 15 फरवरी 2021 को इसरो किस कंपनी के साथ मिलकर भारत का स्वदेशी मैपिंग पोर्टल और भूस्थानिक सेवाओं को विकसित करेगा? तो मैप माई इंडिया। 15 फरवरी 2021 से तीन दिवसीय प्रसिद्ध मांडू महोत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो ये हुआ है मध्य प्रदेश के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 15 फरवरी 2021 को खादी के उत्पादन में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई? तो 29% की। 15 फरवरी 2021 को राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव 2021 का आयोजन कहाँ होने जा रहा है? तो ये पश्चिम बंगाल में। 15 फरवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने गरीबों को मुफ्त पाँच रुपए में भोजन उपलब्ध कराने के लिए माँ योजना शुरू की है? तो ये किसने की है? पश्चिम बंगाल ने की है। ध्यान रखिएगा, माँ योजना। 15 फरवरी 2021 को किस देश ने कार्गो स्पेसक्राफ्ट प्रोग्रेस 77 को लॉन्च किया है? तो रूस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 16 फरवरी 2021 को आईपीएल टीम किंग्स 11 पंजाब ने अपना नाम बदलकर क्या रख लिया है? तो पंजाब किंग्स रख लिया है। 16 फरवरी 2021 को भारतीय क्रिकेट टीम के किस पूर्व क्रिकेटर बल्लेबाज ने सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है? तो नमन ओझा जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 16 फरवरी 2021 को कहाँ पहला फागुन उत्सव मनाया गया? तो ये बांग्लादेश में मनाया गया।
16 फरवरी 2021 को किस देश की धाविका बीट्राइस और ये है चेपकोएच ने 5 किलोमीटर रोड रेस को 14 मिनट 43 सेकंड में पूरा करके विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो ये है केन्या। कहाँ की है ये? केन्या की है। 16 फरवरी 2021 को किस देश की टीम टी ट्वेंटी क्रिकेट में 100 अंतर्राष्ट्रीय मैच जीतने वाली पहली टीम बन गई है? तो ये बन गई है पाकिस्तान। 16 फरवरी 2021 को किसने ई छावनी पोर्टल लॉन्च किया है? तो राजनाथ सिंह जी ने। 17 फरवरी 2021 को कौन कश्मीर की पहली महिला पावर लिफ्टर बनी है? तो ये बनी है साइमा उबैद जी। 17 फरवरी 2021 को कहाँ कंचोथ त्यौहार मनाया गया है? तो ये मनाया गया है जम्मू कश्मीर में। 17 फरवरी 2021 को किसने अभ्यारण्य लाइफ टाइम सर्विस अवार्ड 2020 जीता है? तो थियोडोर भास्करन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 17 फरवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने मिड डे मील वर्कर के वेतन में बढ़ोतरी की है? तो झारखंड सरकार ने। 17 फरवरी 2021 को किस राज्य के ओलंपियन मनीष रावत ने 35 किलोमीटर रेस वॉक में स्वर्ण पदक जीता है? तो ये उत्तराखंड के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 17 फरवरी 2021 को मानव अधिकार परिषद की सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं अजय मल्होत्रा जी। 18 फरवरी 2021 को राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव का ग्यारहवां संस्करण किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है? तो ये कहाँ किया जा रहा है? पश्चिम बंगाल के अंदर। 18 फरवरी 2021 को कमलास वे नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखी है डैन मोरेन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 18 फरवरी 2021 को कोच्चि वाटर मेट्रो के पहले रूट का उद्घाटन किसने किया है? तो पिनराई विजयन ने किया है। 18 फरवरी 2021 को किसने instant messaging platform Sandesh launch किया है? तो एनआईसी ने। 18 फरवरी 2021 को किसे Skoch chief minister of the year award से सम्मानित किया गया है? तो वाई एस जगनमोहन रेड्डी जी को। 19 फरवरी 2021 को किस राज्य में अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव 2021 का आयोजन किया गया? तो हरियाणा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 19 फरवरी 2021 को किस देश ने टेराफुगिया ट्रांजिशन द्वारा उड़ने वाली हाइब्रिड कार को मंजूरी दी है? तो ये किसने दी है? अमेरिका ने। 19 फरवरी 2021 को उत्तर प्रदेश का पहला ट्रांसजेंडर सार्वजनिक शौचालय कहाँ बनाया गया है? तो ये बनाया गया है वाराणसी के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 19 फरवरी 2021 को Dada Saheb Phalke international film festival 2021 में मोस्ट वर्सटाइल एक्टर किसे चुना गया है? तो के के मेनन जी को चुना गया है। 19 फरवरी 2021 को 3 करोड़ से अधिक कोविड 19 परीक्षणों को पूरा करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो ये बना है उत्तर प्रदेश। 20 फरवरी 2021 को किस राज्य के चिकित्सक डॉक्टर थंगजाम धबली सिंह को ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन से सम्मानित किया गया है? तो ये मणिपुर। 20 फरवरी 2021 को किस देश की सुप्रीम कोर्ट ने अमरवशा नाम का अनुवाद सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है? तो बांग्लादेश की सरकार ने या बांग्लादेश की सुप्रीम कोर्ट ने।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पर 20 फरवरी 2021 को 2020 tree city of the world किसे चुना गया है? तो हैदराबाद को चुना गया है। 20 फरवरी 2021 को आईपीएल 2021 के सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? तो क्रिस मॉरिस बने हैं, जो कि साउथ अफ्रीका के हैं और 16.25 करोड़ रुपए में इनकी बोली लगी है। 20 फरवरी 2021 को एसईआरबी महिला उत्कृष्टता पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो अंतरा बनर्जी, सानू गांधी और यहाँ पर शोभना कपूर जी को। 20 फरवरी 2021 को 82 नंबर की राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप में एकल खिताब किसने जीता है? तो मनिका बत्रा जी ने जीता है। 20 फरवरी 2021 को 26वें हुनर हाट, ये ध्यान रखिएगा, ये हुनर हाट से क्वेश्चन जरूर आता है, तो 26वें हुनर हाट, हाट का उद्घाटन जो है वो कहाँ पर किया गया? तो नई दिल्ली में किया गया। 20 फरवरी 2021 को डीआरडीओ ने Helina Dhruvastra anti tank guided missile का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ पर किया? तो ये किया गया है राजस्थान में। 21 फरवरी 2021 को किस देश के ओलंपिक मंत्री सीको हाशिमोतो को टोक्यो 2020 ओलंपिक समिति का अध्यक्ष चुना गया है? तो जापान के। 21 फरवरी 2021 को नासा का अंतरिक्ष यान किस ग्रह के जेजेरो क्रेटर पर सफलतापूर्वक लैंड हुआ है? तो मंगल। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 21 फरवरी 2021 को भारत का पहला स्टेथोस्कोप स्टरलाइजर किस कंपनी द्वारा विकसित किया गया? तो एक्स ई सी एच यानी कि शेष। 21 फरवरी 2021 को किसने अपना चौथा ग्रैंड स्लैम खिताब जीता है? तो नाओमी ओसाका ने। 22 फरवरी 2021 को किस दिवस के रूप में मनाया गया? तो विश्व चिंतन दिवस के रूप में मनाया गया। 22 फरवरी 2021 को की गई घोषणा के अनुसार दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेजबानी कौन करेगा? तो ये कर्नाटक करेगा। 22 फरवरी 2021 को कोविड 19 को रोकने के लिए उत्तर प्रदेश के किस जिले को स्कॉच गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो अयोध्या को। 22 फरवरी 2021 को किस राज्य ने जल्द ही सिंगापुर को बुद्धा चावल का निर्यात करने का निर्णय लिया है? तो उत्तर प्रदेश ने। 22 फरवरी 2021 को की गई घोषणा के अनुसार मध्य प्रदेश के होशंगाबाद का नाम बदलकर क्या किया जाएगा? तो नर्मदापुरम किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 22 फरवरी 2021 को किस देश ने हिमालयी गुलाबी नमक का जीआई पंजीकरण करने का निर्णय लिया है? तो ये किसने लिया है? पाकिस्तान ने लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 22 फरवरी 2021 को लोक कला उत्सव का उत्सवम 2021 कहाँ शुरू हुआ है? तो ये केरल में शुरू हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 22 फरवरी 2021 को अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये लक्षद्वीप में किया गया है। 22 फरवरी 2021 को पूर्वी भारत के पहले कौशल विश्वविद्यालय की नींव कहाँ रखी गई है? तो असम में रखी गई है। 24 फरवरी 2021 को किस दिवस के रूप में मनाया गया है? तो केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस। 23 फरवरी 2021 को कौन सा देश भारत का शीर्ष व्यापार भागीदार बन गया है? तो ये चाइना बन गया है, चीन बन गया है। 23 फरवरी 2021 को किस जिले को प्रधानमंत्री किसान राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो अनंतपुरम को। 23 फरवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने बड़े होटलों को उद्योग का दर्जा देने का फैसला किया है? तो केरल ने।
23 फरवरी 2021 को किस देश ने टीकाकरण प्रमाण पत्र वाले लोगों के लिए ग्रीन पास जारी की है? तो इसराइल ने। 23 फरवरी 2021 को महिलाओं को मालिकाना हक देने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो उत्तराखंड बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 23 फरवरी 2021 को मिशन इंद्रधनुष 3.0 का शुभारंभ किसने किया है? तो डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह ने किया है। 23 फरवरी 2021 को डीआरडीओ ने दो V L S R S A M के सफल परीक्षण कहाँ किए हैं? तो ओडिशा में। 24 फरवरी 2021 को किस देश के सर्वोच्च न्यायालय ने भंग किए गए संसद को बहाल किया है? तो नेपाल ने। 24 फरवरी 2021 को किस बैंक ने Namma Chennai smart card launch किया है? तो आईसीआईसीआई बैंक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर 24 फरवरी 2021 को किस देश की जैस्मिन हैरिसन अटलांटिक महासागर को अकेले पार करने वाली सबसे कम उम्र की महिला बनी है? तो यूके की है, यूनाइटेड किंगडम की है। 24 फरवरी 2021 को एसआर पावर लिमिटेड किस राज्य में 90 मेगावाट का सौर संयंत्र स्थापित करेगी? तो ये मध्य प्रदेश में करेगी। 24 फरवरी 2021 को मैरीटाइम इंडिया समिट के दूसरे संस्करण की मेजबानी किसने की? तो नरेंद्र मोदी जी ने की। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 25 फरवरी 2021 को मुफ्त कोरोना वायरस टीके प्राप्त करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? तो घाना बना है और दूसरा देश यहाँ आइवरी कोस्ट बना है। 25 फरवरी 2021 को बिडेन प्रशासन द्वारा अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार रोधी चैंपियंस पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो अंजलि भारद्वाज को चुना गया है। 25 फरवरी 2021 को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने प्रौद्योगिकी नवाचार हब का उद्घाटन किया है? तो हिमाचल प्रदेश के। और 25 फरवरी 2021 को किस देश के प्रधानमंत्री ने अकेलेपन के लिए मंत्री की नियुक्ति की है? तो जापान के। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 25 फरवरी 2021 को किस राज्य में फूल प्रसंस्करण केंद्र की स्थापना की जाएगी? तो कर्नाटक के अंदर। 25 फरवरी 2021 को आईसीओएलडी संगोष्ठी का उद्घाटन किसने किया है? तो गजेंद्र सिंह गजेंद्र सिंह शेखावत जी ने। 25 फरवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने सभी गांवों में मिशन लाल लकीर को मंजूरी दी है? तो पंजाब। 26 फरवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने महासमृद्धि महिला सशक्तिकरण योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो महाराष्ट्र सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 26 फरवरी 2021 को कार्बन वॉच लॉन्च करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बना है? तो ये बना है चंडीगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 26 फरवरी का कि सबसे 26 फरवरी 2021 को पीएम किसान योजना को सबसे तेज लागू करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो ये बना है उत्तर प्रदेश। 26 फरवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने ई परिवहन व्यवस्था का शुभारंभ किया? तो हिमाचल प्रदेश। और 26 फरवरी 2021 को कौन सा देश जून 2021 तक एफएटीएफ ग्रे लिस्ट में रहेगा? तो ये रहेगा पाकिस्तान। 27 फरवरी 2021 को किस दिवस के रूप में मनाया गया? तो वर्ल्ड एनजीओ दिवस के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 27 फरवरी 2021 को किस देश में सामूहिक टीकाकरण अभियान शुरू किया गया? तो दक्षिण कोरिया में। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 27 फरवरी 2021 को किस राज्य में अटुकल पोंगाला उत्सव जो है आयोजित किया गया है? तो ये केरल में किया गया है। 27 फरवरी 2021 को किस देश ने अपना पारंपरिक लालटेन महोत्सव मनाया है? तो लालटेन महोत्सव ध्यान रखिएगा, कहाँ का है लालटेन महोत्सव? चाइना का है।
27 फरवरी 2021 को फिर किस राज्य सरकार ने लौटने वाले प्रवासियों के लिए मुफ्त आरटीपीसीआर परीक्षण की घोषणा की है? तो ये की है केरल सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 27 फरवरी 2021 को कहाँ पर स्टूडेंट हेल्थ कार्ड जारी किया गया है? तो स्टूडेंट हेल्थ कार्ड कहाँ पर जारी किया है? जम्मू कश्मीर में। 27 फरवरी 2021 को किस देश की सुपर मॉडल नतालिया वोडियानोवा को यूएन गुडविल एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो ये रशिया की हैं। 28 फरवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया गया। 28 फरवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने हुक्का बार पर रोक लगाने की घोषणा की है? तो ये की है झारखंड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 28 फरवरी 2021 को किस राज्य सरकार ने संविदा कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति आयु में तीन वर्ष की कटौती की है? तो ये की है मध्य प्रदेश ने। 28 फरवरी 2021 को भारतीय पुरुष स्की टीम ने मिस्र के काहिरा में शॉटगन वर्ल्ड कप में कौन सा पदक जीता है? तो कांस्य पदक जीता है। 28 फरवरी 2021 को कर्नाटक के किस जिले में खिलौना निर्माण क्लस्टर की आधारशिला रखी गई है? तो कोप्पल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 28 फरवरी 2021 को साहित्य अकादमी फेलोशिप के लिए किसे चुना गया है? तो वेलचेरू राव को चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 28 फरवरी 2021 को इसरो ने अमजोनिया फर्स्ट उपग्रह का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ से किया है? तो ये किया है आंध्र प्रदेश से। 28 फरवरी 2021 को पुलिस में महिला स्क्वाड को शामिल करने वाला चौथा राज्य कौन बना है? तो ये बना है उत्तराखंड। 1 मार्च 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो शून्य भेदभाव दिवस। 1 मार्च 2021 को किसने वैश्विक ऊर्जा और पर्यावरण नेतृत्व पुरस्कार प्राप्त किया है? तो ये प्राप्त किया है नरेंद्र मोदी जी ने। 1 मार्च 2021 को किस बैंक ने पीएम केयर्स फंड में 11 करोड़ का दान दिया है? तो ये किसने दिया है? एसबीआई ने दिया है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 1 मार्च 2021 को यूक्रेन कुश्ती में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो विनेश फोगाट ने। 1 मार्च 2021 को की गई घोषणा के अनुसार हीरो इंडियन विमेन लीग 2020-21 की मेजबानी कौन करेगा? तो ओडिशा करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, 1 मार्च 2021 को पश्चिमी नौसेना कमान का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है आर हरि कुमार जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर, 1 मार्च 2021 को G twenty central bank governors की बैठक में किसने भाग लिया है? तो निर्मला सीतारमण जी ने। 1 मार्च 2021 को डीआरडीओ ने कहाँ से उपग्रह सिंधु नेत्रा को लॉन्च किया? तो ये किया है आंध्र प्रदेश से। 1 मार्च 2021 को किस देश ने अंतरिक्ष उपग्रह आर्टिका एम लॉन्च किया है? तो ये रूस ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा हमारा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो 1 मार्च को 2021 को कौन सा जन औषधि दिवस शुरू हुआ है? तो ये हुआ है तीसरा। 2 मार्च 2021 को ब्रिटेन के दो क्रूज जहाज़ों को भारत के किस राज्य में खंडित किया गया है? तो गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, 2 मार्च 2021 को अंतर्राष्ट्रीय योग उत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो ये हुआ है ऋषिकेश के अंदर। 2 मार्च 2021 को चर्चा में रहे because India comes first नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो राम माधव जी ने लिखी है। हाल ही में पूर्वी नौसेना कमान का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो अजेंद्र बहादुर सिंह जी को।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 2 मार्च 2021 को मोन मेडिकल कॉलेज की आधारशिला कहाँ रखी गई है? तो ये नागालैंड में रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 2 मार्च 2021 को सुगम्य भारत ऐप किसने लॉन्च किया है? तो ये थावरचंद गहलोत जी ने लॉन्च किया है। 3 मार्च 2021 को 2020 में अंतर्राष्ट्रीय पेटेंट का सबसे बड़ा आवेदक देश कौन बना है? तो ये चाइना बना है। 3 मार्च 2021 को जारी हुरुन की ग्लोबल रिच लिस्ट 2021 में कौन टॉप पर है? तो एलोन मस्क हैं। भारत के मुकेश अंबानी इसमें आठवें स्थान पर हैं। 3 मार्च 2021 को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के चैंपियंस और दिग्गज समिति का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो मैरी कॉम को चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 3 मार्च 2021 को युगांडा अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट किसने जीता है? तो वरुण कपूर तथा मालविका बंसोड जी ने जीता है। 4 मार्च 2021 को किस विषय के साथ राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया गया है? तो ये सड़क सुरक्षा के साथ मनाया गया है। 4 मार्च 2021 को रेल मंत्री ने कब तक संपूर्ण रेल नेटवर्क के विद्युतीकरण की घोषणा की है? तो 2023 तक। 4 मार्च 2021 को जारी नगरपालिका प्रदर्शन सूचकांक 2020 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो इंदौर शीर्ष पर यहाँ रहा है। 4 मार्च 2021 को जारी ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो बेंगलुरु शीर्ष पर रहा है। 5 मार्च 2021 को कोवैक्सीन को अधिकृत करने वाला अफ्रीका का पहला देश कौन बना है? तो जिम्बाब्वे। 5 मार्च 2021 को एक ओवर में छह छक्के लगाने वाले तीसरे बल्लेबाज कौन बने हैं? तो किरोन पोलार्ड बने हैं, जो कि जिन्होंने कि श्रीलंका के विरुद्ध ये कारनामा किया है। 5 मार्च 2021 को Khelo India winter national games के दूसरे संस्करण में शीर्ष स्थान पर कौन रहा है? तो जम्मू कश्मीर रहा है। 5 मार्च 2021 को किस राज्य ने कृषि जनगणना आयोजित करने की घोषणा की है? तो गुजरात ने। 5 मार्च 2021 को दुनिया का पहला प्लेटिपस अभ्यारण्य कहाँ स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है? तो ये ऑस्ट्रेलिया के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 5 मार्च 2021 को संयुक्त राष्ट्र ने किस वर्ष को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स घोषित किया है? तो 2023 को। 6 मार्च 2021 को किस राज्य ने मो छटुआ और ई कालिका मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो ओडिशा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 6 मार्च 2021 को वर्ष 2020 के बिहारी पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? ये बिहारी पुरस्कार बहुत इंपॉर्टेंट है और ये हर बार एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछा जाता है, तो ध्यान रखिएगा। इस बार जो है 6 मार्च 2021 को किसे दिया गया है? मोहन कृष्ण बोहरा जी को। और कौन सी पुस्तक के लिए दिया गया है? तो तस्लीमा, संघर्ष और साहित्य हेतु, ठीक है। 6 मार्च 2021 को संसद टीवी के सीईओ के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो रवि कपूर को। 7 मार्च 2021 को आईसीसी द्वारा जारी टेस्ट रैंकिंग में भारतीय टीम कौन से स्थान पर रही है? तो प्रथम स्थान पर रही है और दूसरे स्थान पर न्यूजीलैंड रही है। 7 मार्च 2021 को किस देश ने पहले ट्रांसजेंडर न्यूज रीडर को नियुक्त किया है? तो ये बांग्लादेश ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सात मार्च का ही कि सात मार्च 2021 को पहला व्हाइट वाटर राफ्टिंग फेस्टिवल कहाँ आयोजित किया गया? तो जम्मू कश्मीर में। सात मार्च 2021 को जीआई महोत्सव का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो मसूरी में। 8 मार्च 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। 8 मार्च 2021 को भारत और किस देश के बीच मैत्री सेतु का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी द्वारा किया गया? तो बांग्लादेश। 8 मार्च 2021 को गुड़ महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? तो लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 8 मार्च 2021 को भारत का पहला वन चिकित्सा केंद्र कहाँ पर खुला है? तो रानीखेत उत्तराखंड में खुला है और इसके ऊपर कंप्लीट हमारा एक वीडियो है, उसे भी आप जरूर देख लीजिएगा। जीके की पाठशाला की हमारी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां पर इसका आपको सेपरेट वीडियो मिल जाएगा। इसके ऊपर हमने पूरी डिटेल से आपको हर एक चीज बताई है। अगला देखिएगा यहाँ पर 8 मार्च 2021 को किस राज्य की विधानसभा में धर्मांतरण विरोधी विधेयक पारित किया गया है? तो ये मध्य प्रदेश में किया गया है। 8 मार्च 2021 को भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क कहां पर खुला है? तो ये तेलंगाना के गचीबोवली पुलिस स्टेशन पर खुला है। 8 मार्च 2021 को किसके द्वारा महिलाओं को बढ़ावा देने के लिए women will web platform launch किया गया है? तो गूगल। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 9 मार्च 2021 को जेंडर बजट अवधारणा के साथ आने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो ये बना है आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 9 मार्च 2021 को अक्षय पत्र ऑल विमेन आर्ट प्रदर्शनी का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो ये नई दिल्ली में किया गया है। 9 मार्च 2021 को जॉन लपोर्टा ने किस देश के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है? तो बार्सिलोना के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 9 मार्च 2021 को किस देश के राष्ट्रपति ने अफ्रीकी नेतृत्व पुरस्कार जीता है? तो नाइजर। 9 मार्च 2021 को बजरंग पूनिया ने रोम में आयोजित Matteo Pellicone world ranking series में कौन सा यहां पर पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। 9 मार्च 2021 को सीपीसीबी के आंकड़ों के अनुसार सर्वाधिक दूषित स्थल कहाँ है? तो ये ओडिशा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 10 मार्च 2021 को किस राज्य सरकार ने सुपर 75 छात्रवृत्ति योजना की शुरुआत की है? तो जम्मू कश्मीर ने। 10 मार्च 2021 को international federation of film awards FIAF पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये अमिताभ बच्चन जी को दिया गया है। 10 मार्च 2021 को जारी आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में कौन सा देश यहां पर शीर्ष पर रहा है? तो सिंगापुर। 10 मार्च 2021 को किस देश ने अंतरिक्ष में पहला सैन्य अभ्यास शुरू किया है? तो फ्रांस ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि 10 मार्च 2021 को BBC Indian sports women of the year पुरस्कार किसे दिया गया है? तो कोनेरू हम्पी को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 10 मार्च 2021 को किस राज्य सरकार ने आयुष्मान भारत योजना के स्वर्ण कार्ड बनाने का अभियान शुरू किया है? तो ये किसने किया है? उत्तर प्रदेश की सरकार ने किया है। 10 मार्च 2021 को भारत और किस देश के बीच उत्तराखंड के रानीखेत में डस्ट लिक सेकेंड अभ्यास आयोजित किया गया? तो उज्बेकिस्तान में। 11 मार्च 2021 को living well with kidney disease विषय के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व किडनी दिवस यहां पर मनाया गया है।
11 मार्च 2021 को हैरत उत्सव कहाँ मनाया गया? तो जम्मू कश्मीर में। 11 मार्च 2021 को भारत का मुख्य सांख्यिकीविद किसे नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर जीपी सामंत जी को किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 11 मार्च 2021 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे बैटन ऑफ ऑनर से सम्मानित किया है? तो ये किया है किरण बेदी को। यहाँ 11 मार्च 2021 को इसरो ने किसके साथ मिलकर संयुक्त पृथ्वी अवलोकन मिशन रडार निसार विकसित किया है? तो नासा के साथ मिलकर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 11 मार्च को किस राज्य सरकार ने आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाने के लिए 25 करोड़ रुपए स्वीकृत किए हैं? तो तेलंगाना। 12 मार्च 2021 को किस देश में दुनिया का सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर फुगाकू उपयोग के लिए तैयार है? तो ये जापान में। 12 मार्च 2021 को वेस्टइंडीज टेस्ट टीम का नया कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? तो क्रैग ब्रेथवेट को। बाईस, बारह मार्च 2021 को महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 10,000 रन पूरे करने वाली भारत की पहली खिलाड़ी कौन बनी है? तो मिताली राज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि 12 मार्च 2021 को प्रादेशिक सेना में कैप्टन के रूप में पदोन्नत होने वाले केंद्रीय मंत्री कौन है? तो ये हैं अनुराग ठाकुर जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 12 मार्च 2021 को किस राज्य सरकार ने आईबीएम के साथ एसटीईएम फॉर गर्ल्स कार्यक्रम शुरू करने के लिए समझौता किया है? तो ये उत्तराखंड ने। 12 मार्च 2021 को टेस्ट क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाले अफगानिस्तान के पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो हशमतुल्लाह शाहिदी बने हैं। 12 मार्च 2021 को दांडी मार्च की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो 91 नंबर की। 13 मार्च 2021 को भारत के पहले विश्व कौशल केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? भुवनेश्वर में। 13 मार्च 2021 को मध्य अमेरिका का पहला देश कौन बना है जिसे मलेरिया मुक्त घोषित किया गया है? तो अल सल्वाडोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 13 मार्च 2021 को किसने पेरेंटहुड का समर्थन करने के लिए व्हील्स ऑफ लव नामक कार्यक्रम लॉन्च किया है? तो टाटा मोटर्स ने। 14 मार्च 2021 को किस राज्य में अर्जुन सहायक परियोजना शुरू हुई है? तो उत्तर प्रदेश में। 14 मार्च 2021 को भारत का पहला केंद्रीयकृत एसी रेलवे टर्मिनल कहाँ बना है? तो ये बना है हैदराबाद के अंदर। 14 मार्च 2021 को किस राज्य में रसीन बांध और चिलीमल बांध का उद्घाटन किया गया है? तो उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 14 मार्च 2021 को केंद्र सरकार ने बीमा क्षेत्र में विदेशी निवेश को कितने प्रतिशत तक बढ़ाने की अनुमति दी है? तो चौहत्तर प्रतिशत तक। 14 मार्च 2021 को कौन सा शहर भारत की ईवी राजधानी बन गया? तो दिल्ली। 14 मार्च 2021 को मनरेगा के तहत रोजगार देने के मामले में कौन सा राज्य यहाँ पर शीर्ष पर पहुंचा है? तो छत्तीसगढ़। 15 मार्च 2021 को किस बैंक ने महिलाओं के लिए विकास आशा ऋण योजना शुरू की है? तो कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 15 मार्च 2021।
को टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 3000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो विराट कोहली जी बन गए हैं। 15 मार्च 2021 को किस स्मॉल फाइनेंस बैंक ने महिलाओं के लिए गरिमा बचत खाता शुरू किया है? तो उज्जीवन स्माइल फाइनेंस बैंक ने। 15 मार्च 2021 को कितने राज्यों ने सफलतापूर्वक एक देश एक राशन कार्ड योजना को लागू किया है? तो 17 देशों ने। 15 मार्च 2021 को की गई घोषणा के अनुसार पहली जीनोम मैपिंग परियोजना कहाँ शुरू की गई? तो यहाँ पर ये कहाँ शुरू होगी? हिंद महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 16 मार्च 2021 को किस दिवस के रूप में मनाया गया? तो राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस के रूप में। 16 मार्च 2021 को कहाँ चिनार दिवस मनाया गया है? तो जम्मू कश्मीर में। 16 मार्च 2021 को टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले भारतीय बॉलर कौन बने हैं? तो यजुवेंद्र चहल बने हैं। 16 मार्च 2021 को किस राज्य के हाईकोर्ट ने ट्रांसजेंडर को एनसीसी में प्रवेश की मंजूरी दी है? तो केरल ने। 16 मार्च 2021 को आई रिपोर्ट के अनुसार विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में कौन सा देश यहाँ पर शीर्ष पर है? तो चाइना। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ कि 16 मार्च 2021 को कौन सा देश यूएई को पीछे छोड़कर भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता बन गया है? तो अमेरिका यहाँ पर बन गया है। 16 मार्च 2021 को जम्मू कश्मीर के किस जिला प्रशासन ने ई सुविधा के नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन विकसित किया है? तो ये रामबन ने। 17 मार्च 2021 को टाइम के फ्रंट कवर पर स्थान प्राप्त करने वाले पहले ट्रांसजेंडर व्यक्ति कौन बने हैं? तो इलियट पेज बने हैं। 17 मार्च 2021 को ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला तलवारबाज कौन बनी है? तो भवानी देवी जी बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 17 मार्च 2021 को सिपरी द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत के हथियार आयात में कितने प्रतिशत की कमी आई है? तो 33 प्रतिशत की कमी आई है। 17 मार्च 2021 को विश्व वायु गुणवत्ता 2020 की 20 की रिपोर्ट के अनुसार विश्व में सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सी बनी है? तो नई दिल्ली। 17 मार्च 2021 को जारी रिपोर्ट के अनुसार एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2021 की मेजबानी कौन करेगा? तो भारत करेगा। 17 मार्च 2021 को सीबक थॉर्न वृक्षारोपण कार्यक्रम कहाँ शुरू हुआ है? तो हिमाचल प्रदेश में शुरू हुआ है। 18 मार्च 2021 को ऑस्कर के लिए नामांकित होने वाले पहले मुस्लिम अभिनेता कौन बने हैं? तो रिज अहमद बने हैं। 18 मार्च 2021 को आईएसएसएफ शूटिंग विश्व कप 2021 की शुरुआत कहाँ हुई है? तो ये दिल्ली में हुई है। 18 मार्च 2021 को इंटरनेशनल वुमेन ऑफ करेज 2021 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो कौशल्या शंकर जी को। 18 मार्च 2021 को किसने जम्मू कश्मीर के राजभवन में आवाम की बात कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो मनोज सिन्हा जी ने की है। 19 मार्च 2021 को मिशन ग्रामोदय का शुभारंभ कहाँ से किया गया? तो मध्य प्रदेश से किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 19 मार्च 2021 को अफ्रीका के सबसे ऊँचे पर्वत किलीमंजारो पर चढ़ाई करने वाला विश्व का सबसे कम उम्र का युवा कौन बना है? तो विराट चंद्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 19 मार्च 2021 को international day of action for rivers का विषय क्या था? तो राइट्स ऑफ रिवर्स था। 19 मार्च 2021 को अमर एकुशी पुस्तक मेला 2021 का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? तो ये ढाका में हुआ है। 19 मार्च 2021 को किस देश ने संशोधित आईएसए फ्रेमवर्क समझौते के तहत अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इटली ने। 19 मार्च 2021 को हीरो मोटर्स कंपनी ने कहां अपना वैश्विक मुख्यालय स्थापित किया है? तो लंदन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 20 मार्च 2021 को पहली उच्च स्तरीय अमेरिका चीन बैठक कहाँ शुरू हुई है? तो अलास्का में। 20 मार्च 2021 को आई रिपोर्ट के अनुसार भारत का वन क्षेत्र बढ़कर कितने प्रतिशत हुआ है? तो 24.56 प्रतिशत हुआ है। 20 मार्च 2021 को जारी विश्व खुशहाली रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे खुशहाल देश कौन बना है? तो फिनलैंड बना है और भारत का स्थान इसमें 139 नंबर का है। 20 मार्च 2021 को ग्यारहवीं हॉकी महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप किसने जीती है? तो ये जीती है हरियाणा ने। और अगला क्वेश्चन है हमारा कि 20 मार्च 2021 को ऑल इंडिया बैडमिंटन टूर्नामेंट के क्वार्टर फाइनल में पहुँचने वाले सबसे युवा भारतीय कौन बने हैं? तो प्रणय हारे बने हैं। 21 मार्च 2021 को कौन वन धन विकास योजना के लिए मॉडल राज्य बनकर उभरा है? तो मणिपुर उभरा है। 21 मार्च 2021 को किसने वॉइस चैट्स 2.0 फीचर लॉन्च किया है? तो टेलीग्राम ने। 21 मार्च 2021 को किस देश ने इच्छा मृत्यु को वैध बनाने वाला कानून जो है पारित किया है? तो ये किसने किया है? स्पेन ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर 21 मार्च 2021 को अंतर्राष्ट्रीय shooting sports federation world cup में भारत की यशस्विनी देसवाल ने कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। 22 मार्च 2021 को लक्ष्मी प्रिया महापात्र का निधन हुआ है। वे कौन थी? तो ओडिसी नृत्यांगना थी। 21 मार्च 2021 को विश्व जल दिवस के अवसर पर जल शक्ति अभियान कैच the rain किसने शुरू किया है? तो नरेंद्र मोदी जी ने शुरू किया है। 21 मार्च 2021 को जारी ग्लोबल होम प्राइस इंडेक्स में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो 56 नंबर पर रहा है। 22 मार्च 2021 को किस राज्य ने 109वां स्थापना दिवस मनाया है? तो बिहार ने। 22 मार्च 2021 को इथेनॉल नीति रखने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो ये बना है बिहार। 22 मार्च 2021 को भारत के पैरा एथलीट सिंहराज ने दो, 2021 पैरा निशानेबाजी विश्व कप में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। 22 मार्च 2021 को किस देश के ली जिया ने ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप जीती है? तो ये जीती है मलेशिया। 22 मार्च 2021 को किस राज्य सरकार ने देखो अपना प्रदेश अभियान शुरू किया है? तो ये किसने किया है? अरुणाचल प्रदेश ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 23 मार्च 2021 को मनाए गए विश्व मौसम विज्ञान दिवस का विषय क्या है? तो महासागर, हमारी जलवायु और मौसम।
23 मार्च 2021 को 67 नंबर का राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार के तहत सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो कंगना रनौत जी को। 23 मार्च 2021 को दो दिवसीय नंदिनी नदी महोत्सव का समापन कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है मैंगलोर के अंदर। 23 मार्च 2021 को किस राज्य ने पशुओं के लिए भारत का पहला एंबुलेंस नेटवर्क शुरू करने का निर्णय लिया है? तो ये आंध्र प्रदेश ने लिया है। और 23 मार्च 2021 को वर्ष 2020 का गांधी शांति पुरस्कार, ध्यान रखिएगा बहुत सारे एग्जाम्स में आप चेक कर सकते हैं, चाहे आप एनटीपीसी का देख लीजिए, चाहे आप पुराने रेलवे ग्रुप डी के पेपर देख लीजिए, गांधी शांति पुरस्कार से आपको प्रश्न जो है 100% किसी ना किसी एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। और आगे आने वाले आपके एनटीपीसी के सीबीटी 2 के लिए और आने वाले रेलवे ग्रुप डी एग्जाम के लिए ये गांधी शांति पुरस्कार जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो देखिए, तो 23 मार्च 2021 को वर्ष 2020 का गांधी शांति पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो शेख मुजीबुर रहमान को। ठीक है, आप चेक कर सकते हैं, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। 23 मार्च 2021 को किस देश में स्थित संगे ज्वालामुखी फटा है? तो ये इक्वाडोर में। 24 मार्च 2021 को आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में कौन सी भारतीय महिला खिलाड़ी पहले स्थान पर रही है? तो शेफाली वर्मा जी। 24 मार्च 2021 को केन बेतवा लिंक परियोजना के लिए उत्तर प्रदेश ने किस राज्य के साथ समझौता किया है? तो मध्य प्रदेश के साथ। 24 मार्च 2021 को रूस ने कितने देशों के लिए स्पेस में 38 सैटेलाइट लॉन्च किए हैं? तो 18 देशों के लिए। 24 मार्च 2021 को एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम के तहत किस राज्य को दिल्ली के साथ जोड़ा गया है? तो सिक्किम को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 25 मार्च 2021 को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मेरा मास्क मेरी सुरक्षा अभियान शुरू किया है? तो मध्य प्रदेश। 25 मार्च 2021 को किस राज्य सरकार ने केला महोत्सव, ध्यान रखिएगा केला महोत्सव आयोजित किया है? तो ये किसने किया है? कुशीनगर, उत्तर प्रदेश। ठीक है, केला से कैसे कुशीनगर और कैसे केला। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 25 मार्च 2021 को चर्चा में रहे दुनिया की पहली शिप टनल परियोजना कहाँ बन रही है? तो ये नॉर्वे में बन रही है। 25 मार्च 2021 को आईएसएसएफ विश्व कप में चिंकी यादव ने कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 25 मार्च 2021 को जारी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो 40वें स्थान पर रहा है। 25 मार्च 2021 को भारतीय तटरक्षक जहाज वज्र को कहाँ कमीशन किया गया है? तो ये चेन्नई में। 25 मार्च 2021 को बेवर्ली क्लीरी का निधन हुआ है, वे कौन थी? तो वो कौन थी? एक लेखक थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अपने, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है, यहाँ देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन कि 25 मार्च 2021 को चित्रा नायक को किस कंपनी का स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया है? तो इन्फोसिस का। और इन्फोसिस काफ़ी बड़ी कंपनी है और सीईओ जो है पूछ लिए जाते हैं यहाँ पर, और देखिए निदेशक पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो इन्फोसिस के निदेशक आपसे पूछे जाएंगे तो कौन है? चित्रा नायक जी हैं।
26 मार्च 2021 को नवीनीकरण ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने किस शहर में ग्राम उजाला योजना शुरू की है? तो ग्राम उजाला वाराणसी। 26 मार्च 2021 को की गई घोषणा के अनुसार एएफसी महिला एशिया कप 2022 की मेजबानी कौन करेगा? तो ये भारत करेगा। 26 मार्च 2021 को छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो खजुराहो, मध्य प्रदेश के अंदर किया गया है। 26 मार्च 2021 को डब्ल्यू डब्ल्यू आर ने किस भारतीय रेसलर को हॉल ऑफ फेम में शामिल किया है? तो the great Khali, the great Khali को। नेक्स्ट है यहाँ पर 26 मार्च 2021 को किसे यहाँ पर महाराष्ट्र भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो आशा भोसले जी को। 26 मार्च 2021 को किसने खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में योगासन को शामिल किया है? तो किरेन रिजिजू। और यहाँ पर अगला है 26 मार्च 2021 को आईसीसी महिला विश्व कप 2022 का आधिकारिक गीत किसने घोषित किया है? तो गर्ल गैंग जो है ये घोषित किया है। अगला है यहाँ पर 27 मार्च 2021 को किस दिवस के रूप में मनाया गया? अर्थ आवर डे के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 27 मार्च 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व रंगमंचन दिवस भी जो है इस दिन मनाया गया। और 27 मार्च 2021 को 28वें हुनर हाट का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो गोवा के अंदर किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 27 मार्च 2021 को पर्वतारोही रोहताश खिलेरी एवं अनु यादव ने किस सबसे ऊंची चोटी पर 24 घंटे रुकने का रिकॉर्ड बनाया है? तो किलिमंजारो। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 27 मार्च 2021 को किस देश ने शाहीन फर्स्ट ए मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो पाकिस्तान ने। 27 मार्च 2021 को टीबी मुक्त भारत के प्रयास के तहत आदिवासी टीबी पहल की शुरुआत किसने की है? तो डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह जी ने। 28 मार्च 2021 को शहीद अशफाक उल्ला खां पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो गोरखपुर में किया गया है। 28 मार्च 2021 को की गई घोषणा के अनुसार residential hockey centre of excellence कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये लखनऊ में स्थापित किया जाएगा। 29 मार्च 2021 को यहाँ पर नेट हेल्थ का सातवां शिखर सम्मेलन किसने संबोधित किया? तो यहाँ डॉक्टर हर्षवर्धन ने। 29 मार्च 2021 को नासा ने किस ग्रह की बर्फीले रेत के टीलों की तस्वीर साझा की है? तो मंगल के। 29 मार्च 2021 को बांग्लादेश के ढाका और पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी को आपस में जोड़ने के लिए कौन सी ट्रेन की घोषणा हुई है? तो मिताली एक्सप्रेस। 29 मार्च 2021 को किस देश के माउंट मोरापी, मेरापी है ये, मेरापी ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है? तो इंडोनेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 29 मार्च 2021 को शूटिंग वर्ल्ड कप में बिहार की श्रेयसी सिंह ने वुमेन ट्रैप टीम इवेंट में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। 30 मार्च 2021 को किस देश के ज्वालामुखी में 900 वर्षों के बाद विस्फोट हुआ है? तो आइसलैंड। 30 मार्च 2021 को फिल्म फेयर अवार्ड्स 2021 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड दिया गया है? तो इरफान खान को। और 30 मार्च 2021 को फिल्म फेयर अवार्ड्स में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया? तो थप्पड़ को। और 30 मार्च 2021 को यूएस ने किस देश के साथ सभी व्यापारिक संबंधों को निलंबित किया है? तो ये म्यांमार के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 30 मार्च 2021 को स्कोप की नई चेयरपर्सन कौन बनी? तो सोमा मंडल जी। और 30 मार्च 2021 को स्वेज नहर में कौन से जहाज़ के फंसने के कारण यातायात अवरुद्ध हो गया? तो एवर गिवन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अपने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 31 मार्च 2021 को कौन सा दिवस यहाँ पर मनाया गया? तो international transgender day of visibility. 31 March 2021 को Anandam the centre for happiness का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो आईआईएम जम्मू में। 31 मार्च 2021 को किस देश के सशस्त्र बल प्रमुखों ने अचानक इस्तीफा दिया है? तो ब्राजील के। 31 मार्च 2021 को महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो खजुराहो मध्य प्रदेश में किया गया है। 31 मार्च 2021 को आईएसएसएफ शूटिंग विश्व कप 2021 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो भारत यहाँ पर शीर्ष पर रहा है। 31 मार्च 2021 को कहाँ ग्रामीण महिलाओं के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू हुआ है? तो जम्मू और कश्मीर में। 31 मार्च 2021 को किसने चेकआउट विद क्रिप्टो की गई क्रिप्टो की जो नई सुविधा है की घोषणा की है? तो ये पेपल ने की है। और 31 मार्च 2021 को 2020 का जो सरस्वती सम्मान है वो किसे मिला है? इससे भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आपको हर बार देखने को मिलता है सरस्वती सम्मान से भी। तो देखिए सरस्वती जो सम्मान है वो किसे मिला है? डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले। और कौन सी पुस्तक के लिए? सनातन के लिए इन्हें ये दिया गया है, ध्यान रखिएगा। अगला है 31 मार्च 2021 से केंद्र सरकार ने स्क्रैप सर्टिफिकेट जमा करने पर नए वाहन की खरीद पर कर में कितने प्रतिशत की रियायत दी है? तो कितने प्रतिशत की रियायत दी है? 25 प्रतिशत की रियायत दी है। तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1 अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये मनाया गया उत्कल दिवस। 1 अप्रैल 2021 को किस राज्य सरकार ने बसों में महिलाओं के लिए मुफ्त यात्रा की घोषणा की है? तो पंजाब सरकार ने। 1 अप्रैल 2021 को जारी आईसीसी ओडीआई रैंकिंग में कौन सा खिलाड़ी शीर्ष पर रहा है? तो विराट कोहली। 1 अप्रैल 2021 को तीन दिवसीय आयुर्वेद पर्व का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है भुवनेश्वर में। और 1 अप्रैल 2021 को दो हरित ऊर्जा कुशल शहर बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो ये बना है बिहार। 1 अप्रैल 2021 को उत्तर प्रदेश सरकार ने किस वर्ष तक यूपी के हर गरीब के पास घर होने की घोषणा की है? तो 2022 तक। 1 अप्रैल 2021 को अपने सभी निवासियों को स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो राजस्थान। 2 अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 2 अप्रैल 2021 को किस राज्य में होने वाली राष्ट्रीय जूनियर हॉकी चैंपियनशिप को स्थगित किया गया है? तो झारखंड में। 2 अप्रैल 2021 को किस बैंक ने संपर्क रहित रुपे कार्ड लॉन्च करने की घोषणा की है? तो यूनियन बैंक ने। 2 अप्रैल 2021 को की गई घोषणा के अनुसार जम्मू कश्मीर में कौन सी झील संरक्षित आर्द्र भूमि घोषित की जाएगी? तो डल झील। और 2 अप्रैल 2021 को किस राज्य सरकार ने राज्य में प्रवेश से पहले निगेटिव आरटीपीसीआर टेस्ट को अनिवार्य किया है? तो उत्तराखंड सरकार ने। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 2 अप्रैल 2021 को की गई घोषणा के अनुसार भारतीय सेना किस देश में शांतिर अग्रसेना 2021 सैन्य अभ्यास में भाग लेगी? तो ये हो जाएगा उत्तर हमारा बांग्लादेश। तीन अप्रैल 2021 को किस देश ने जानवरों के लिए दुनिया का पहला कोविड 19 टीका विकसित किया है? तो ये किया है रशिया, यानी कि रूस ने। तीन अप्रैल 2021 को किस बैंक ने जापान बैंक के साथ एक बिलियन डॉलर का ऋण समझौता किया है? तो ये एसबीआई ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन अप्रैल 2021 को जारी डब्ल्यूईएफ के जेंडर गैप सूचकांक 2021 में कौन सा देश यहाँ पर शीर्ष पर है? तो आइसलैंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, तीन अप्रैल 2021 को की गई घोषणा के अनुसार भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा तेलंगाना के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो 4 अप्रैल का नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि 4 अप्रैल 2021 को कौन सा रेलवे जोन भारत का पहला पूर्ण विद्युतीकृत भारतीय रेलवे जोन बन गया है और पश्चिम मध्य रेलवे ये बन गया है। रेलवे की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न। 4 अप्रैल 2021 को आईसीआईसीआई बैंक ने फास्टैग्स जारी करने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो फोनपे के साथ। और 4 अप्रैल 2021 को अनिया मिथुन ने दक्षिण एशियाई वुशु चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। 4 अप्रैल 2021 को किसने लगातार दूसरी बार मियामी ओपन टेनिस चैंपियनशिप जीती है? तो ये एशले बार्टी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 4 अप्रैल 2021 को किस थीम के साथ अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस मनाया गया? तो दृढ़ता, साझेदारी और प्रगति के। 4 अप्रैल 2021 को किस राज्य के राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन को कलिंग रत्न पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो आंध्र प्रदेश। 5 अप्रैल 2021 को किस राज्य सरकार ने अंबोली को जैव विविधता विरासत स्थल के रूप में नामित किया है? तो महाराष्ट्र सरकार ने। 5 अप्रैल 2021 को सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो मल्लिका श्रीनिवासन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 5 अप्रैल 2021 को संयुक्त राष्ट्र द्वारा किस दिवस के रूप में घोषित किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस के रूप में। 5 अप्रैल 2021 को अटल इनोवेशन मिशन एआईएम के नए मिशन निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर चिंतन वैष्णव को। 5 अप्रैल 2021 को मियामी ओपन टेनिस प्रतियोगिता 2021 का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो पोलैंड के ह्यूबर्ट हरकाज ने। 5 अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय समुद्री दिवस। 5 अप्रैल 2021 को कोविड 19 डिजिटल यात्रा पास को स्वीकार करने वाला पहला देश कौन बना है? तो ये बना है सिंगापुर। और 5 अप्रैल 2021 को फ्रांस और क्वाड देशों भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान के बीच बंगाल की खाड़ी में किस बहुपक्षीय समुद्री अभ्यास का आयोजन किया गया है? तो ला पेरोस में। 6 अप्रैल 2021 को किसकी सूचना अनुसार वर्ष 2023 की विश्व मुक्केबाजी प्रतियोगिता कहाँ आयोजित की गई, की जाएगी? तो ये की जाएगी ताशकंद, जो कि उज्बेकिस्तान में है। 6 अप्रैल 2021 को बीसीसीआई भ्रष्टाचार निरोधक इकाई के नए प्रमुख किसे चुना गया है? तो शब्बीर हुसैन शेखामंद खंडवाला जी को। 7 अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 7 अप्रैल 2021 को रेलवे को वर्ष 2020-21 में स्क्रैप की बिक्री से कितनी राशि प्राप्त हुई है? तो चार हज़ार पाँच सौ तिहत्तर हज़ार करोड़। सात अप्रैल 2021 को टोक्यो ओलंपिक 2021 से हटने वाला पहला देश कौन बन गया है? तो उत्तर कोरिया बन गया है।
8 अप्रैल 2021 को शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने देश में राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने में मदद देने के लिए किस नाम से पहल का शुभारंभ किया है? तो सार्थक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 8 अप्रैल 2021 को पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा पुस्तक ओडिशा इतिहास का हिंदी संस्करण जारी किया गया। इसके लेखक कौन है? तो उत्कल केसरी डॉक्टर हरे कृष्णा मेहताब, और इसका जो हिंदी अनुवाद है वो है शंकरलाल पुरोहित जी ने किया है। 8 अप्रैल 2021 को सर्वोच्च न्यायालय ने किस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पोर्टल को लॉन्च किया है? तो सुपेस को। 9 अप्रैल 2021 को केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने विश्व का पहला माइक्रोसेंसर आधारित विस्फोटक का पता लगाने में सहायक किस उपकरण की शुरुआत की? तो ETD nano sniffer. Next question देखिएगा यहाँ पर कि 9 अप्रैल 2021 को किस देश के महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के पति प्रिंस फिलिप का निन्यानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो ब्रिटेन की जो है ये एलिजाबेथ हैं। और 9 अप्रैल 2021 को महाकवि सूरदास की तपस्थली महमदपुर गांव का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? परासौली कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 9 अप्रैल 2021 को किस नगर निगम का एक सौ 150 करोड़ रुपए का green municipal bond BSE exchange पर लिस्ट हुआ है? तो ये गाजियाबाद का। 9 अप्रैल 2021 को किन सैन्य अधिकारी ने एकल साइकिलिंग में Guinness book of world records में अपना नाम दर्ज कराया? तो ये भरत पन्नू जी ने। 9 अप्रैल 2021 को किन दो आईपीएल टीमों के मैच के साथ आईपीएल का चौदहवां सीजन शुरू हुआ? तो मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर बेंगलोर। 10 अप्रैल 2021 को उत्तराखंड सरकार ने बद्रीनाथ और केदारनाथ सहित कितने मंदिरों को राज्य नियंत्रण से मुक्त कर दिया है? तो इक्यावन मंदिरों को। 10 अप्रैल 2021 को दिल्ली विश्वविद्यालय में संस्कृत विभाग के प्रोफेसर डॉक्टर ऋषिराज पाठक को उनके काव्य संग्रह है अधोन्मेष के लिए किस पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? तो साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार। 11 से 14 अप्रैल 2021 तक कोविड मरीजों की बढ़ती संख्या पर नियंत्रण के लिए देश भर में किस उत्सव का आयोजन किया गया? तो टीका उत्सव का। नेक्स्ट क्वेश्चन है 11 अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व पार्किंसन दिवस यहाँ पर मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर 11 अप्रैल 2021 को नागर विमानन मंत्रालय ने किस देश के साथ एयर बबल समझौते को अंतिम रूप दे दिया है? तो श्रीलंका ने। 11 अप्रैल 2021 को 42 साल बाद पूर्वी कैरिबियन आइलैंड पर स्थित किस ज्वालामुखी में अचानक से विस्फोट हुआ है? तो लॉ सॉफ्रियर में। 12 अप्रैल 2021 को भारतीय केंद्रीय औषधीय महानियंत्रक के रूप, रूप में बने किस वैक्सीन को आपातकालीन उपयोग की अनुमति दी है? तो स्पुतनिक वी, और ये कहाँ बनी है? रूस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 12 अप्रैल 2021 को बांग्लादेश में भारतीय परिषद द्वारा विकसित संस्कृत सिखाने वाले किस ऐप का शुभारंभ हुआ है? तो लिटिल गुरु का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 12 अप्रैल 2021 को 74 नंबर के बाफ्टा पुरस्कार में बेस्ट अभिनेता और बेस्ट अभिनेत्री के अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो एंथनी हॉपकिंस जो है the father के लिए और फ्रांसिस मैकडोरमंड जो है नोमेड लैंड के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 12 अप्रैल 2021 को यूएई की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री के रूप में किसे चुना गया है? तो नोरा अल मात्रोशी को।
तेरह अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो सियाचिन दिवस। तेरह अप्रैल 2021 को केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर का कौन सा जिला वर्ष 2020-21 के दौरान प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के सफल कार्यान्वयन में राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम स्थान जिसने प्राप्त किया है तो वो कौन है? उधमपुर जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, तेरह अप्रैल 2021 को जलियांवाला बाग नरसंहार की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो 102 नंबर की। तेरह अप्रैल 2021 को national anti doping agency NADA के महानिदेशक के रूप में किसे चुना गया है? तो सिद्धार्थ सिंह लोंगजाम को। तेरह से 16 अप्रैल 2021 के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आयोजित छठा रायसीना डायलॉग 2021 में मुख्य अतिथि कौन थे? तो रवांडा के राष्ट्रपति और डेनमार्क के प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 14 अप्रैल 2021 को छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा धावक दूती चंद को कौन सा पुरस्कार दिया गया? तो छत्तीसगढ़ वीरनी पुरस्कार। चौदह अप्रैल 2021 को राष्ट्र संविधान निर्माता बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की कौन सी जयंती मनाई गई? तो 130 नंबर की। 14 अप्रैल 2021 को पोषण के बारे में जनता में जागरूकता फैलाने के लिए स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने किस अभियान की शुरुआत की है? तो आहार क्रांति, और इसका आदर्श वाक्य क्या है? उत्तम आहार और उत्तम विचार। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर चौदह अप्रैल 2021 से असम में बर्ड काउंट ऑफ इंडिया यानी कि बीसीआई द्वारा पक्षियों के लिए किस गणना की शुरुआत हुई? तो बोहाग बिहू पक्षी गणना। चौदह अप्रैल 2021 को भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली को पछाड़कर किस पाकिस्तानी बल्लेबाज ने आईसीसी वनडे रैंकिंग में प्रथम स्थान हासिल किया है? तो वो है बाबर आजम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर 15 अप्रैल 2021 को किस दिवस के रूप में मनाया गया? तो विश्व कला दिवस के रूप में मनाया गया और हिमाचल दिवस के रूप में मनाया गया, जो कि पचासवां हिमाचल दिवस था। पंद्रह अप्रैल 2021 को किस प्रसिद्ध कवि को वर्ष 2020 का लोक नायक फाउंडेशन साहित्यिक पुरस्कार दिया गया है? तो कट्टी पदम राव को। 15 अप्रैल 2021 को जारी रिपोर्ट के अनुसार टीका उत्सव के तहत कितने लोगों को टीके लगाए गए? तो एक करोड़ अट्ठाईस लाख से अधिक लोगों को। 15 अप्रैल 2021 को बेंगलोर के वैज्ञानिकों ने सीवरों से उत्पादित जहरीले और ज्वलनशील हाइड्रोजन सल्फाइड गैस का पता लगाने के लिए किसका विकास किया है? तो इलेक्ट्रॉनिक नाक का विकास किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 15 अप्रैल 2021 को भारत और किस देश के अंतरिक्ष एजेंसियों ने देश के पहले मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान के सहयोग के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो फ्रांस। 15 अप्रैल 2021 को अमेरिका ने किस देश के साथ मिलकर हाइड्रोजन टास्क फोर्स शुरू करने की घोषणा की है? तो भारत के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 16 अप्रैल 2021 को शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने विश्व के पहले किफायती और टिकाऊ किस स्वच्छ उत्पादन श्रृंखला की शुरुआत की है? तो डुरोकिया श्रृंखला की। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 16 अप्रैल 2021 को ब्रिटेन के गृह मंत्रालय ने किस भगोड़े कारोबारी के प्रत्यर्पण को मंजूरी दी है? तो नीरव मोदी। 16 अप्रैल 2021 को कोविड संक्रमण में तेज बढ़ोतरी के कारण किस राज्य की सरकार ने आवश्यक सेवाएं अनुरक्षण अधिनियम एस्मा लागू किया है? तो छत्तीसगढ़ की सरकार ने।
16 अप्रैल 2021 को वियतनाम के विदेश मंत्री कौन बने? तो बुई थान सोन बने। 16 अप्रैल 2021 को किस देश ने अपने सभी नागरिकों को पाकिस्तान से वापस आ जाने को कहा है? तो फ्रांस से। 16 अप्रैल 2021 को स्पुतनिक वी को स्वीकृति देने वाला भारत विश्व का कौन सा देश बन गया है? तो ये बन गया है साठवां देश। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं तो 16 अप्रैल 2021 को एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में किस भारतीय पहलवान ने स्वर्ण पदक जीता है? तो विनेश फोगाट और अंशु मलिक ने। 16 अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व आवाज दिवस मनाया गया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 16 अप्रैल 2021 को दुनिया की दसवीं सबसे ऊंची चोटी माउंट अन्नपूर्णा की चोटी पर पहुंचने वाली भारत की प्रथम महिला कौन बनी है? तो प्रियंका मोहिते सतारा महाराष्ट्र की रहने वाली हैं। 17 अप्रैल 2021 को भारत ने महिला एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो सात स्वर्ण पदक जीते हैं। 18 अप्रैल 2021 को सरकार ने सभी राज्यों के जन स्वास्थ्य केंद्रों में कितने pressure swing absorption PSA oxygen संयंत्रों की स्थापना को मंजूरी दी है? तो एक सौ बासठ। अठारह अप्रैल 2021 को महान हिंदू दार्शनिक और चिंतक श्री रामानुजाचार्य की कौन सी जयंती मनाई गई? तो 1004 नंबर की। 18 अप्रैल 2021 को ताशकंद में एशियाई भारोत्तोलन प्रतियोगिता में मीराबाई चानू महिलाओं की उनचास किलोग्राम क्लीन एंड जर्क श्रेणी में कितने किलोग्राम वजन उठाकर विश्व रिकॉर्ड उन्होंने बनाया? तो 119 किलोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 18 अप्रैल 2021 को किस देश ने भारत में अपना पहला मेगा फूड पार्क शुरू किया है? तो इटली ने। 19 अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व लीवर दिवस। 19 अप्रैल 2021 को किसने मंगल ग्रह पर सफल उड़ान भरकर इतिहास रचा है? तो नासा के मार्स हेलीकॉप्टर ने। 19 अप्रैल 2021 को दीपक पुनिया ने कजाकिस्तान के अलमाटी में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक हासिल किया है? तो रजत पदक हासिल किया है, यानी कि सिल्वर मेडल यहां पर हासिल किया है। 19 अप्रैल 2021 को समुद्री पर्यावरण में प्लास्टिक कचरे के प्रवेश को रोकने के लिए किन देशों ने समझौता किया है? तो भारत और जर्मनी ने। 19 अप्रैल 2021 को कन्नड़ भाषा के किस महापुरुष का बेंगलुरु में 107 वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो यहाँ जी वेंकट सुबैया का। 20 अप्रैल 2021 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस अधिनियम को पूर्व तिथि से लागू करने की स्वीकृति प्रदान कर दी है? तो वित्त अधिनियम 2021। 20 अप्रैल 2021 को क्यूबा के राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो मिगेल डियाज केनेले। और 20 अप्रैल 2021 को जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 में 180 देशों के रैंकिंग में भारत किस स्थान पर है? तो 142 नंबर पर है और इसमें फर्स्ट नंबर है नॉर्वे का। 20 अप्रैल 2021 को झारखंड सरकार ने राज्य में कोविड 19 के प्रकोप को रोकने के उद्देश्य से 22 से 29 अप्रैल तक किस सप्ताह के रूप में मनाने की घोषणा की है? स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह है। 20 अप्रैल 2021 को WHO ने किस अफ्रीकी देश को ट्रैकोमा मुक्त घोषित किया है? तो गाम्बिया। 21 अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय लोक दिवस। 21 अप्रैल 2021 को सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने राज्य सरकारों और देश के निजी अस्पतालों के लिए अपनी कोविशील्ड वैक्सीन की कितनी कीमत तय की है? तो क्रमशः 400 और 600 रुपये प्रति खुराक।
21 अप्रैल 2021 को विवाहित महिलाओं की सौंदर्य प्रतियोगिता में मिसेज वर्ल्ड किसे चुना गया है? तो इसमें चुना गया है आयरलैंड की कैट स्नाइडर को। 21 अप्रैल 2021 को किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिकी सीनेट ने एसोसिएट अटॉर्नी जनरल के पद पर नियुक्त किया है? तो वनीता गुप्ता जी को। 22 अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व पृथ्वी दिवस। 22 अप्रैल 2021 को पहली ऑक्सीजन एक्सप्रेस कहाँ से कहाँ तक के लिए शुरू की गई? तो विशाखापत्तनम से यहाँ मुंबई तक। और 22 अप्रैल 2021 को रासायनिक हथियार निषेध संगठन OPCW ने बाहरी लेखा परीक्षक के रूप में किसे चुना है? तो जीसी मुर्मू को। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 22 अप्रैल 2021 को सूचना अनुसार अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के मंगलयान परसिवरेंस ने मंगल ग्रह के वायुमंडल में विद्यमान किस गैस से ऑक्सीजन बनाने में कामयाबी हासिल की है? तो कार्बन डाइऑक्साइड से। 22 अप्रैल 2021 को भारतीय महिला मुक्केबाजों ने पोलैंड के किल्से में चल रही युवा विश्व चैंपियनशिप में कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो सात। बाईस अप्रैल 2021 को आरबीआई ने आर्थिक संकट का सामना कर रहे किस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? तो भाग्योदय फ्रेंड्स बैंक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 22-23 अप्रैल 2021 को आयोजित जलवायु शिखर सम्मेलन 2021 का विषय क्या? तो वर्ष 2030 के लिए हमारी सामूहिक तेज दौड़। 22 अप्रैल 2021 को नैस्कॉम की पहली महिला चेयरपर्सन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो रेखा मेनन जी को। 23 अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व पुस्तक दिवस मनाया गया है। 23 अप्रैल 2021 को यूनेस्को द्वारा विश्व पुस्तक राजधानी 2021 किसे नामित किया गया है? तो ये त्बिलिसी जॉर्जिया की है और इसकी राजधानी क्या है? जॉर्जिया की ये राजधानी है तिब्लिसी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 23 अप्रैल 2021 की सूचना के अनुसार प्रधानमंत्री मोदी किस योजना के तहत ग्रामीण लोगों को ई प्रॉपर्टी कार्ड वितरित करेंगे? तो ये किसके तहत करेंगे? स्वामित्व योजना के तहत ई प्रॉपर्टी कार्ड जो है वितरित किए जाएंगे। 23 अप्रैल 2021 को किस भारतीय पर्वतारोही ने नेपाल के टेक्निकल माउंटेन लोबुचे, जो कि 6109 मीटर का है, को लगातार 24 घंटे चढ़ाई करके फतेह किया है? तो वो कौन है? अनीता कुंडू। और ये कहाँ की रहने वाली है? हिसार, हरियाणा की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 24 अप्रैल 2021 को भारत स्वीडन जलवायु पहल में कौन सा देश यहाँ शामिल हो गया है? तो अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है 24 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 24 अप्रैल 2021 को ए आर रहमान ने स्वतंत्र भारतीय संगीतकारों को सशक्त बनाने के लिए किस प्लेटफॉर्म की शुरुआत की है? तो मज्जा की। 25 अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो मलेरिया दिवस मनाया गया। 25 अप्रैल 2021 को उन्नीसवां द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास वरुण 2021 किन देशों के बीच अरब सागर में शुरू हुआ है? तो भारत और फ्रांस के बीच। 25 अप्रैल 2021 को अंतर्राष्ट्रीय पर्वतारोही एवं हिसार की अनीता कुंडू को किस पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो तेनजिंग नॉर्गे नेशनल अवार्ड के लिए। 25 अप्रैल 2021 को बनारस घराने के मशहूर किस शास्त्रीय गायक का निधन हो गया है? तो पंडित राजन मिश्र का। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 25 अप्रैल 2021 को 93 नंबर का जो ऑस्कर अवार्ड था 2021 के तहत सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे दिया गया? तो नोमैड लैंड को।
25 अप्रैल 2021 के 93 नंबर के ऑस्कर अवार्ड 2021 के तहत सर्वश्रेष्ठ अभिनेता और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसे दिया गया? तो एंथोनी हॉपकिंस जो है the father के लिए, ये पुरुष हो गए, और यहाँ महिला जो है फ्रांसिस मैकडॉर्मंड हैं, जिन्हें कि नोमैडलैंड के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। और नोमैडलैंड क्या है? यहाँ पर ऑस्कर अवार्ड जीतने वाली मूवी है। 26 अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व बौद्धिक संपदा दिवस यहाँ पर मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 26 अप्रैल 2021 को बांग्लादेश में किस कट्टर इस्लामिक संगठन ने अपनी 249 सदस्यीय केंद्रीय समिति को भंग करने की घोषणा की है? तो हेफाजत ए इस्लाम। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर 26 अप्रैल 2021 को तीरंदाजी विश्व कप में किस भारतीय महिला टीम ने स्वर्ण पदक जीता है? तो रिकर्व, रिकवर टीम ने। अगला है यहाँ पर 26 अप्रैल 2021 को सुर्खियों में रहा किस देश की परियोजना डंटाक ने 60 साल पूरे किए हैं? तो ये कौन सा देश की है ये योजना? भूटान की। नेक्स्ट क्वेश्चन है 26 अप्रैल 2021 के सूचना अनुसार किस राज्य की एक झील में डॉल्फिन की आबादी दुगुनी हो गई है? तो ये ओडिशा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 27 अप्रैल 2021 को बारहवां बार्सिलोना ओपन खिताब किसने जीता है? तो राफेल नडाल ने। 27 अप्रैल 2021 को Bharat earth and movers limited का निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो अमित बनर्जी को। 27 अप्रैल 2021 को अमेरिका के निचले सदन में किस शहर को 51 नंबर का राज्य बनाने के लिए बिल पारित किया गया है? तो वॉशिंगटन डीसी में। 27 अप्रैल 2021 को किस कंपनी ने भारत को 135 करोड़ रुपए का वित्त पोषण प्रदान करने की घोषणा की है? तो गूगल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं तो 27 अप्रैल 2021 को किस बैंक ने एक इम्यून इंडिया डिपॉजिट स्कीम शुरू की है? तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने। 28 अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो श्रमिक स्मृति दिवस मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 28 अप्रैल 2021 को किस देश के पूर्व क्रिकेटर पैट कमिंस ने पीएम केयर्स फंड में पचास हजार डॉलर दान किए हैं? तो ऑस्ट्रेलिया के। 28 अप्रैल 2021 को किस कंपनी ने डिलीवरी स्टार्टअप डेली जॉय का अधिग्रहण किया है? तो लेंसकार्ट ने। 28 अप्रैल 2021 को किस देश की कैबिनेट ने सार्वजनिक स्थानों पर सभी प्रकार के फेस कवरिंग पर प्रतिबंध को मंजूरी दी है? तो ये किसने दी है? श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 28 अप्रैल 2021 को केंद्रीय पंचायती राज मंत्रालय द्वारा दिया जाने वाला ई पंचायत पुरस्कार 2021 किसने जीता है? तो ये उत्तर प्रदेश ने जीता है। 28 अप्रैल 2021 को आई रिपोर्ट के अनुसार 2020 में सबसे अधिक सैन्य खर्च करने वाला देश कौन बन गया है? तो ये बन गया है अमेरिका। 29 अप्रैल 2021 को पर्पज ऑफ डांस विषय के साथ विश्व स्तर पर कौन सा दिवस मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस मनाया गया। और ये कब मनाया गया है? 29 अप्रैल को मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 29 अप्रैल 2021 को किस राज्य में ऑक्सीजन ऑन व्हील्स पहल शुरू की गई है? तो ये कहाँ की गई है? हरियाणा में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अपने, तो 29 अप्रैल 2021 को बीआरओ में कमांडर कमांडिंग ऑफिसर के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो वैशाली एस हिवासे।
29 अप्रैल 2021 को जारी चांडलर गुड गवर्नमेंट इंडेक्स 2021 में शीर्ष पर कौन सा देश है? तो शीर्ष पर फिनलैंड है और भारत का स्थान इसमें 49 नंबर का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 29 अप्रैल 2021 को किस देश ने robot prototype N E O zero one clear space debris launch किया है? तो चाइना ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 29 अप्रैल 2021 को वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड 2021 पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो कृति करंथ यहाँ पर बनी है। 30 अप्रैल 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो आयुष्मान भारत दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 30 अप्रैल 2021 को किन दो देशों के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास खंजर संपन्न हुआ है? तो भारत और किर्गिस्तान बिश्केक में, और राजधानी है इसकी किर्गिस्तान की राजधानी है बिश्केक। और 30 अप्रैल 2021 को किस देश ने दो हज़ार उनचास तक कोयला उत्पादन को बंद करने की घोषणा की है? तो पोलैंड ने। 30 अप्रैल 2021 को दुनिया का सबसे लंबा 516 मीटर लंबा जो है पैदल यात्री सस्पेंशन पुल और अरोका जो है कहाँ शुरू किया गया है? तो ये किया गया है पुर्तगाल में। 30 अप्रैल 2021 को किस राज्य सरकार ने बाल गृह में आने वाले सभी अनाथ बच्चों के उत्थान के लिए हरिहर नीति को मंजूरी दी है? तो ये किसने दी है? हरियाणा की राज्य सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस इस दिन मनाया गया। 1 मई 2021 को किस राज्य ने अपना इकसठवां स्थापना दिवस मनाया? तो महाराष्ट्र और गुजरात ने। 1 मई 2021 को जापान सरकार ने किस भारतीय शिक्षिका को ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन से सम्मानित किया है? तो श्यामला गणेश ने। 1 मई 2021 को पंडित देवव्रत चौधरी उर्फ देबू चौधरी का निधन हो गया है और वे कौन थे? तो वो एक सितार वादक थे। 1 मई 2021 को भारत सिंगल क्रिस्टल ब्लेड प्रौद्योगिकी को विकसित करने वाला विश्व का कौन सा देश बन गया है? तो ये पांचवा देश बन गया है। 2 मई 2021 को पश्चिम बंगाल में सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस ने लगातार कितनी बार सत्ता बरकरार रखी है? तो तीसरी बार। हालांकि मुख्यमंत्री ममता बनर्जी नंदीग्राम सीट से भाजपा के शुभेंदु अधिकारी से हार गईं। अब 2 मई 2021 को पश्चिम बंगाल विधानसभा के दो सौ चौरानवे सीटों के सीटों में जो तृणमूल कांग्रेस ने कितनी सीटों के साथ जीत हासिल की है? तो 213 और भाजपा की इसमें 77 सीटें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो 2 मई 2021 को असम विधानसभा के 126 सीटों में भाजपा ने कितनी सीटें हासिल की है? तो 75 और कांग्रेस ने 50। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 2 मई 2021 को केरल विधानसभा के 140 सीटों में एडीएफ ने कितनी सीटें हासिल की हैं? तो 97 और यूडीएफ ने कितनी की हैं? 41। 2 मई 2021 को पुडुचेरी विधानसभा के 30 सीटों में भाजपा ने कितनी सीटें हासिल की हैं? तो 16 और कांग्रेस ने यहाँ पर 8। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 2 मई 2021 को तमिलनाडु विधानसभा के 243 सीटों में डीएमके ने कितनी सीटें हासिल की हैं? तो 157 और एआईडीएमके ने 75। 3 मई 2021 को नाइजर के तहोआ क्षेत्र में सेना के गश्ती दल पर हमले के कारण कितने सैनिकों की यहाँ पर मृत्यु हो गई? तो यहाँ 16 सैनिकों की मृत्यु हो गई।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 3 मई 2021 को भारत के सूचना, भारत के 68 नंबर के ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो अर्जुन कल्याण बने हैं। ये सूचना वाला नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो 3 मई 2021 को सूचना से जन कल्याण विषय के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस। 3 मई 2021 के सूचनानुसार रूस ने जानवरों के लिए किस नाम से कोरोना वायरस का पहला टीका विकसित किया है? तो कार्निवैक कोव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 3 मई 2021 को आयुष मंत्रालय ने किस पॉली हर्बल औषधि की उपलब्धता बढ़ाने के लिए कदम उठाए हैं? तो आयुष 64। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि 3 मई 2021 को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के बिलीव इन स्पोर्ट्स अभियान के लिए किसे एथलीट एम्बेसडर के रूप में चुना गया है? तो पीवी सिंधु भारत से और मिशेल ली कनाडा को। 4 मई 2021 को देश के पहले ड्राइव इन वैक्सीनेशन सेंटर की शुरुआत कहाँ की गई है? तो ये की गई है मुंबई में। और 4 मई 2021 को विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब किसने जीता है? तो मार्क सेल्बी इंग्लैंड ने और शॉन मर्फी इंग्लैंड को पराजित करके। 4 मई 2021 को माइक्रोसॉफ्ट माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक बिल गेट्स और उनकी पत्नी मेलिंडा गेट्स ने अपनी शादी के कितने साल बाद तलाक लेने का निर्णय लिया है? तो 27 साल के बाद। 4 मई 2021 को भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो रमन मीनाक्षी सुंदरम को। 5 मई 2021 को किस विषय के साथ विश्व हाथ स्वच्छता दिवस मनाया गया? सेकंड्स सेव लाइव्स यानी कि क्लियर your hands के रूप में मनाया गया। 5 मई 2021 को श्रम और रोजगार मंत्रालय ने सामाजिक सुरक्षा संहिता 2020 के किस उपबंध को अधिसूचित कर दिया गया है? तो उपबंध नंबर 142। अगला है यहाँ पर 5 मई 2021 को अफगानिस्तान के लोगार प्रांत में हुए आतंकवादी हमले में कितने लोगों की मौत हो गई? तो 21 लोगों की मौत हो गई। 5 मई 2021 के अनुसार मेघालय के पश्चिम खासी हिल्स जिले के पास लगभग कितने साल पुराने सौरोपॉड डायनासोर के जीवाश्म मिले हैं? तो 10 करोड़ साल। 5 मई 2021 को ट्विटर ने कौन सा नया फीचर लॉन्च किया है? तो स्पेसेस। 6 मई 2021 को बाईसवां लॉरियल वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड्स 2021 के तहत स्पोर्ट्समैन ऑफ the year तथा sports women of the year का अवार्ड किसे दिया गया है? तो क्रमशः राफेल नडाल और नाओमी ओसाका को। 7 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व एथलेटिक दिवस मनाया गया। 7 मई 2021 को सीमा सड़क संगठन बीआरओ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो 61 नंबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 7 मई 2021 को बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता अनुपम खेर को किस शॉर्ट फिल्म के लिए New York City International Film Festival में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? तो हैप्पी बर्थडे के लिए।
8 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व प्रवासी पक्षी दिवस। 8 मई 2021 को डीआरडीओ ने कोरोना संक्रमितों के लिए किस औषधि को विकसित किया है? तो टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज को। 8 मई 2021 को किस योग गुरु का निधन हो गया? तो स्वामी अध्यात्मानंद का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो 8 मई 2021 को विद्यार्थियों और अभिभावकों का मानसिक तनाव दूर करने के लिए सीबीएसई ने किस ऐप को शुरू किया है? तो Dost for life. Next question है, 8 मई 2021 को अमेरिका ने विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक टेड्रोस अधानोम गेब्रेयासिस से विश्व स्वास्थ्य सभा की वार्षिक बैठक में किसे पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित करने का यहाँ पर आग्रह किया है? तो ताइवान। 8 मई 2021 को कोविड वैक्सीन आपूर्ति के लिए ग्लोबल टेंडर जारी करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो ये बना है उत्तर प्रदेश। 8 मई 2021 को विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने किस चाइनीज कंपनी के वैक्सीन को इमरजेंसी में इस्तेमाल की अनुमति दी है? तो सिनोफार्म को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर, 8 मई 2021 को नेपाल की किस पर्वतारोही ने माउंट एवरेस्ट की चोटी पर 25वीं बार चढ़ने वाली दुनिया की पहली पर्वतारोही बन गई है? तो कामी रीता शेरपा। 9 मई 2021 को किसकी जयंती मनाई गई? तो गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर की। 9 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो world mother's day. Next question देखिएगा, 9 मई 2021 को चीन से अंतरिक्ष में भेजा गया कौन सा रॉकेट अनियंत्रित होकर हिंद महासागर में गिर गया? तो यह है लॉन्ग मार्च फाइव बी। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि 9 मई 2021 को मैड्रिड ओपन टेनिस में महिला सिंगल्स का खिताब किसने जीता है? तो एशले बार्टी ने जीता है और ये कहाँ की हैं? ऑस्ट्रेलिया की हैं। 9 मई 2021 को पत्रकार शकूर राथेर की पहली किताब life in the clock tower valley को किसने प्रकाशित किया? तो स्पीकिंग टाइगर ने। 9 मई 2021 को लेबर पार्टी के किस नेता को दूसरी बार लंदन के मेयर के रूप में चुना गया है? तो सादिक खान को। और 10 मई 2021 को भारत के किस पड़ोसी देश के प्रधानमंत्री ने सदन में विश्वास मत खो दिया है? तो नेपाल के हैं और प्रधानमंत्री का नाम है के पी शर्मा ओली। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, 10 मई 2021 को केंद्र शासित प्रदेश ने हर घर जल का लक्ष्य निर्धारित समय से काफी पहले हासिल कर लिया है? तो पुदुचेरी। 10 मई 2021 को हिंदुस्तान यूनिलीवर ने किसे कार्यकारी निदेशक फूड एंड रिफ्रेशमेंट नियुक्त किया है? तो श्री नंदन सुंदरम को। और 10 मई 2021 को आरबीआई का नया कार्यकारी निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर नियुक्त किया गया है किसे? जॉस जे कट्टूर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर, 11 मई 2021 को महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने किस योजना के तहत म्यूकोर्मिकोसिस के रोगियों का मुफ्त इलाज करने की बात कही है? तो महात्मा फूले जन आरोग्य योजना के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, 11 मई 2021 को ट्विटर ने कोरोना के महामारी से निपटने के लिए भारत को कितने डॉलर का सहायता राशि के रूप में दान दिया है? तो 110 करोड़। 11 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस।
11 मई 2021 को किसे वर्ष 2021 का विश्व खाद्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह थिलस्टेड को। 11 मई 2021 को पंद्रहवां शेख जायद पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर ताहिरा कुतुबुद्दीन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 12 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो ये मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस। 12 मई 2021 को सरकार ने कोविड के बाद म्यूकोर्मिकोसिस की जटिलता से निपटने के लिए किस दवा की उपलब्धता बढ़ाई है? तो एम्फोटेरिसिन बी की। 12 मई 2021 को किस देश ने बूचड़खानों के लिए पशुओं के निर्यात पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो इंग्लैंड ने। 12 मई 2021 को किस देश ने मेट्रो सेवा का परीक्षण, पहला परीक्षण यहाँ पर किया है? तो बांग्लादेश के ढाका में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 12 मई 2021 को 2020-21 का जो इंग्लिश प्रीमियर लीग है वो किसने जीता है? तो वो जीता है मैनचेस्टर सिटी ने और मैनचेस्टर यूनाइटेड को हराकर। 13 मई 2021 को केंद्र सरकार ने किससे परामर्श से सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड जारी करने का निर्णय लिया है? तो भारतीय रिजर्व बैंक। 13 मई 2021 को बीसीसीआई ने किसे भारतीय सीनियर महिला क्रिकेट टीम का मुख्य कोच यहाँ पर नियुक्त किया है? तो किसे किया है? रमेश पोवार जी को। 13 मई 2021 के सूचना के अनुसार किस देश की टीम आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर बरकरार है? तो भारतीय टीम है। 14 मई 2021 को इंदु जैन का निधन हो गया। वह कौन थी? वो टाइम्स समूह की अध्यक्ष थी। ध्यान रखिएगा, किसकी अध्यक्ष थी? टाइम्स समूह की। 14 मई 2021 को एलन मस्क की कंपनी टेस्ला ने किस आभासी मुद्रा में भुगतान लेने से मना कर दिया है? तो बिटकॉइन में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 14 मई 2021 को मणिपुर सरकार ने ताजी सब्जी के होम डिलीवरी के लिए किस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? तो मोमा मार्केट। 15 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस। 15 मई 2021 को निर्वासित तिब्बत सरकार के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं? तो पेम्पा सेरिंग यहाँ पर बन गए हैं। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 15 मई 2021 को पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने किस शहर को पंजाब राज्य का तेईसवां जिला बनाने की घोषणा की है? तो मलेरकोटला को। 15 मई 2021 को भारतीय मूल की किस महिला को व्हाइट हाउस का वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो नीरा टंडन जी को। 15 मई 2021 को किस राज्य की पुलिस ने कोविड मरीजों की आवश्यक सामग्री की आपूर्ति के लिए मिशन हौसला शुरू किया है? तो ये किसने किया है? उत्तराखंड की सरकार ने। 16 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व कृषि पर्यटन दिवस मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 16 मई 2021 को गुजरात के तट पर किस चक्रवर्ती तूफान ने बड़े पैमाने पर तबाही मचाई है? तो ताउते ने। और नामकरण किसके द्वारा किया गया है? म्यांमार के द्वारा किया गया है।
16 मई 2021 को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया है? तो ये मनाया गया है सिक्किम का। और 16 मई 2021 को किसने European Tour veteran British Masters golf खिताब जीतकर नया इतिहास बना दिया है? तो रिचर्ड ब्लैंड ने। और ये कहाँ के हैं? इंग्लैंड के हैं। 16 मई 2021 को किस देश ने सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर सिमोर्ग जो है लॉन्च किया है? तो ये किसने किया है? ईरान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 17 मई 2021 को किस विषय के साथ विश्व उच्च रक्तचाप दिवस मनाया गया है? तो यहाँ विश्व रक्तचाप दिवस जो मनाया गया है, अपने रक्तचाप को मापें, इसे नियंत्रित करें, लंबे समय तक जीवित रहें, इस वजह से इस थीम के साथ, इस विषय के साथ इसे मनाया गया है। 17 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो विश्व दूरसंचार दिवस मनाया गया है। 17 मई 2021 को मिस यूनिवर्स 2020 का खिताब किसने जीता है? तो एंड्रिया मेजा ने जीता है और ये मैक्सिको की हैं। 17 मई 2021 को दसवां इटालियन ओपन का खिताब विश्व के नंबर एक खिलाड़ी नोवाक जोकोविच को हराकर किसने जीता है? तो ये राफेल नडाल ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 17 मई 2021 के अनुसार कोविड महामारी के बावजूद महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के तहत कितने लाख कामगारों को काम दिया गया? एक करोड़ पिचासी लाख को। 17 मई 2021 को केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक को किस पुरस्कार से नवाजा गया? तो अंतर्राष्ट्रीय अजेय स्वर्ण पदक। 17 मई 2021 को केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने किस योजना के तहत वृद्धजनों के लिए कॉल सेंटर शुरू किए हैं? तो एल्डर लाइन योजना के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, 17 मई 2021 को वन्यजीव फोटोग्राफी के बिग फाइव में भारत के किस पशु का नाम शामिल किया गया है? तो राष्ट्रीय पशु एशियाई बाघ का। 17 मई 2021 को राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण नालसा का एग्जीक्यूटिव चेयरमैन किसे नामित किया गया है? तो उदय उमेश ललित को। 17 मई 2021 को बिहार सरकार ने होम आइसोलेटेड कोविड 19 रोगियों की निगरानी और ट्रैकिंग के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? तो हिट कोविड ऐप को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, 17 मई 2021 को किस महिला टीम ने चेल्सी को शिकस्त देकर पहली बार महिला चैंपियंस लीग का खिताब जीत लिया है? तो बार्सिलोना महिला। 17 मई 2021 को जनजातीय स्कूलों के डिजिटल कायाकल्प पर भारत ने किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो किसके साथ किए हैं? माइक्रोसॉफ्ट के साथ किए हैं। 18 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 18 मई 2021 को किस राज्य की कैबिनेट ने राज्य में विधान परिषद के गठन को मंजूरी दे दी है? तो पश्चिमी बंगाल ने, और वर्तमान में इनकी संख्या कितनी है? छः। 18 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व एड्स वैक्सीन दिवस मनाया गया है। और आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि विश्व एड्स दिवस जो है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। 18 मई 2021 को केंद्र ने किस थेरेपी को कारगर नहीं पाए जाने के कारण कोविड उपचार प्रोटोकॉल से हटा दिया है? तो किसको? यहाँ पर प्लाज्मा थेरेपी को।
अगला क्वेश्चन देखिए, 18 मई 2021 को एटीपी की जारी टे-, टेनिस टैंकिंग, रैंकिंग में पहले स्थान पर कौन बने हुए हैं? तो टेनिस की रैंकिंग में जो है नोवाक जोकोविच जो है, और ये कई बार क्वेश्चन आता है कि अभी एनटीपीसी में भी ये क्वेश्चन पूछा गया कि नोवाक जोकोविच जो है वो किस देश के खिलाड़ी हैं, तो सर्बिया के खिलाड़ी हैं। 18 मई 2021 को बीसीसीआई ने भारतीय महिला क्रिकेट टीम का बल्लेबाजी कोच किसे नियुक्त किया है? तो शिव सुंदर दास को। 18 मई 2021 को जारी ब्लूमबर्ग इंडेक्स के अनुसार दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो जेफ बेजोस और दूसरे हैं बर्नार्ड अर्नोल्ट। 19 मई 2021 को किसे 2020 मिलेनियम टेक्नोलॉजी प्राइज से सम्मानित किया गया है? तो शंकर बाला सुब्रमण्यम को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 19 मई 2021 के अनुसार महाराष्ट्र सरकार म्यूको, म्यूकोर्मिकोसिस से पीड़ित मरीजों को इलाज किस योजना के तहत करेगी? तो महात्मा ज्योतिराव फुले। 19 मई 2021 को यूनेस्को द्वारा किन छह भारतीय स्थलों को विश्व धरोहर की संभावित सूची में शामिल किया गया है? तो वाराणसी का गंगा घाट हो गया और कांचीपुरम के मंदिर हो गए, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व हो गया और हीरे बेंकल का महापाषाण स्थल हो गया, मराठा सैन्य वास्तुकला हो गई और जबलपुर का भेड़ा घाट और लम्हेटा घाट। 20 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, 20 मई को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व मधुमक्खी दिवस भी मनाया गया। 20 मई 2021 के अनुसार ऑक्सीजन पुनर्चक्र प्रणाली ओआरएस किसने तैयार की? तो भारतीय नौसेना ने। 20 मई 2021 के अनुसार आयकर विभाग कब से नया ई फाइलिंग पोर्टल जारी करेगा? तो 7 जून से। Income tax dot G O V dot in. 20 मई 2021 को किस राज्य सरकार ने अस्पताल में बेड की ऑनलाइन बुकिंग के लिए अमृत वाहिनी ऐप लॉन्च किया है? तो झारखंड की सरकार ने। 20 मई 2021 को अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की एथलीट्स समिति का सदस्य किसे नियुक्त किया गया है? तो श्रीजेश पराटू को यहाँ पर नियुक्त किया गया है। 20 मई 2021 को एशिया के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो गौतम अडानी और प्रथम कौन है? मुकेश अंबानी। 21 मई 2021 को भारतीय सेना का पहला किस विश्व बंधक विश्व ये है विध्वंसक, ठीक है, विध्वंसक जहाज को 41 सालों बाद सेवामुक्त किया गया? तो आईएनएस राजपूत को। 21 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये मनाया गया आतंकवाद विरोधी दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, 21 मई 2021 को कोविड 19 से लड़ाई के लिए स्वदेशी समाधान और नवोन्मेष उत्पादों के सहयोग के लिए केंद्र ने किस पहल की शुरुआत की? तो Nidhi for Covid 2.0, Nidhi for Covid 2.0। 21 मई 2021 को गाजा में इजराइल और फिलिस्तीन के बीच युद्ध विराम की समाप्ति की मध्यस्थता किस देश ने की? तो मिस्र ने की, कतर ने की और संयुक्त राष्ट्र ने की। 21 मई 2021 को आयरलैंड के किस अनुभवी तेज गेंदबाज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो बॉयड रैनकिन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 21 मई 2021 को खेल के विकास में योगदान के लिए एटिने ग्लिचिच अवार्ड से किसे नवाजा गया? तो हॉकी इंडिया को। 21 मई 2021 के समयानुसार फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप सितंबर अक्टूबर 2022 में कहाँ होगा? तो भारत में होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ 21 मई 2021 को केन्या की संसद ने किसे सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस बनने का फैसला किया है? तो जज मार्था कूम। 22 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो जैव विविधता दिवस मनाया गया। 22 मई 2021 को किस राज्य सरकार ने ऑक्सीजन आत्मनिर्भरता योजना शुरू की? तो ये महाराष्ट्र की सरकार ने की। 22 मई 2021 को अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने उत्तर कोरिया के लिए किसे विशेष दूत नियुक्त किया है? तो सुंग किम को। 23 मई 2021 को कांगो के किस ज्वालामुखी में 19 वर्षों के बाद विस्फोट हुआ है? तो नायरा गोंगो में ये विस्फोट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है 23 मई 2021 को कोविड 19 के कारण श्रीलंका में होने वाले एशियाई कप 2021 को स्थगित कर दिया गया है। अब इसका आयोजन कब किया जाएगा? तो अब इसका आयोजन 2023 में किया जाएगा। 23 मई 2021 को किस राज्य सरकार ने धोखे से वैवाहिक धर्मांतरण पर सजा वाले कानून को मंजूरी दी है? तो ये गुजरात सरकार ने। 24 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रमंडल दिवस मनाया गया। 24 मई 2021 को भारत और इसराइल ने कृषि सहयोग के लिए कितने वर्ष के कार्यक्रम संबंधी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो तीन वर्ष के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 24 मई 2021 को किस कंपनी ने अपने कर्मचारियों और उनके परिवार के लिए सोशल सिक्योरिटी स्कीम की घोषणा की है? तो टाटा स्टील ने। 24 मई 2021 को किस टेनिस खिलाड़ी को टारगेट ओलंपिक पोडियम योजना के साथ जोड़ा गया है? तो अंकिता या अंकित रैना को। अगला है 24 मई 2021 के समय अनुसार पंजाब के मोहाली हॉकी स्टेडियम का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? तो पद्मश्री बलबीर सिंह सीनियर के नाम पर। 24 मई 2021 को किस डिजिटल कंपनी ने भारत में पहली बार Covid vaccination cashback programme launch किया है? तो भारत पे ने। अगला क्वेश्चन यहाँ देखिएगा कि 24 मई 2021 को फोर्ब्स के अनुसार जेफ बेजोस को पीछे छोड़ कौन दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं? तो बर्नार्ड एर्नॉल्ट जो है फ्रांस के। 24 मई 2021 को किस राज्य सरकार द्वारा घर पर कोविड मरीजों के इलाज के लिए संजीवनी परियोजना की शुरुआत की गई? तो हरियाणा। 24 25 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व थायराइड दिवस। 25 मई 2021 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 2021 में मालदीव के किस शहर में भारत का नया, नया महावाणिज्य दूतावास खोलने को मंजूरी दी है? तो एडू। 25 मई 2021 को खेल मंत्रालय ने देश के सात राज्यों में कितने खेलो इंडिया केंद्र खोलने को यहाँ पर मंजूरी दे दी है? तो एक नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 25 मई 2021 को अंतर्राष्ट्रीय डबलिन साहित्य पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो वेलेरिना लुसेली को। 25 मई 2021 को एनडीआरएफ एकेडमी नागपुर ने वरिष्ठ प्रशासनिक ग्रेड में किस पद के सृजन की मंजूरी दे दी है? तो निदेशक पद की। 25 मई 2021 को हिमाचल प्रदेश सरकार ने लैंड सीलिंग एक्ट से किस जमीन को बाहर कर दिया गया है? तो चाय के बागानों को। 25 मई 2021 को उत्तर रेलवे ने किस खिलाड़ी पर हत्या के आरोप लगने के कारण निलंबन का आदेश जारी किया है? तो पहलवान सुशील कुमार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 26 मई 2021 को पश्चिम बंगाल, उड़ीसा सहित अन्य राज्यों में भारी तबाही मचाने वाले यास तूफान का नामकरण किसने किया है? तो ओमान ने। 26 मई 2021 को कोरोना टीका लगवाने वाले दुनिया के पहले पुरुष का निधन हो गया है। उनका नाम क्या था? William Shakespeare. नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 26 मई 2021 को किस भारतीय वेटलिफ्टर ने वर्ल्ड जूनियर वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप में तिहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में रजत पदक जीता था? तो यहाँ पर अचिंता शूली ने। 26 मई 2021 को यूएई ने किस बॉलीवुड अभिनेता को गोल्ड वीजा से सम्मानित किया है? तो संजय दत्त को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 27 मई 2021 को भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ए आई सी टी ई ने इंजीनियरिंग की पढ़ाई नए शैक्षणिक सत्र से हिंदी सहित कितनी भारतीय भाषाओं में पढ़ाने की मंजूरी दे दी है? तो आठ। 28 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? मासिक धर्म स्वच्छता दिवस। ध्यान रखिएगा 28 मई को मनाया गया है। 28 मई 2021 को किसने चौथी बार सीरिया के राष्ट्रपति पद का चुनाव जीता है? तो बशर अल अहमद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 28 मई 2021 को किस देश के राष्ट्रपति ने उन्नीस सौ चौरानवे में रवांडा में हुए नरसंहार में अपनी भूमिका के लिए माफी मांगी है? तो फ्रांस के राष्ट्रपति एमानुअल मैक्रो ने जो है इसके लिए माफी मांगी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 28 मई 2021 को Bharat Ratna professor C N R Rao को अक्षय ऊर्जा स्रोतों और अक्षय भंडारण के क्षेत्र में अनुसंधान के लिए किस पुरस्कार से नवाजा गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड 2020। 28 मई 2021 को 19वें लॉस एंजलिस भारतीय फिल्म महोत्सव में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म के ऑडियंस अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो निर्देशक अजीत पाल सिंह की film fire in the mountains को। 28 मई 2021 को भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई करने वाला दूसरा सबसे बड़ा देश कौन बन गया है? तो ये बन गया है अमेरिका। और पहला कौन बना है यहाँ पर? श्रीलंका बना है। पहला यहाँ श्रीलंका नहीं है, पहला यहाँ सिंगापुर है, ठीक है। तो यहाँ श्रीलंका मैंने बोल दिया था, तो उसके लिए आपसे माफ़ी चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 29 मई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस ये मनाया गया है। 29 मई 2021 को असम सरकार ने कोविड के कारण माता-पिता खोने वाले बच्चों के कल्याण के लिए किस योजना की घोषणा की है? तो मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना। 29 मई 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोविड के कारण अपने अभिभावक खो चुके बच्चों के लिए किस योजना की घोषणा की है? तो पीएम केयर्स बाल योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 29 मई 2021 को राष्ट्रीय जांच एजेंसी के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है कुलदीप सिंह को, जो कि महानिदेशक हैं सीआरपीएफ के। और अगला क्वेश्चन है हमारा कि 30 मई 2021 को किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया? तो ये किसने मनाया है? तो ये मनाया है गोवा ने। 30 मई 2021 को किस देश में कोरोना वायरस के भारतीय और ब्रिटिश रूप के मिले जुले रूप का पता चला है? तो वियतनाम। और 30 मई 2021 को बिहार सरकार ने बाल सहायता योजना के तहत कोरोना की वजह से अनाथ बच्चों के लिए कितने रुपए की आर्थिक सहायता का ऐलान किया है? तो पंद्रह सौ रुपये मासिक और 18 वर्ष तक ये जो है दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 30 मई 2021 को माली के अंतरिम राष्ट्रपति किसे घोषित किया गया है? तो कर्नल असीमी गोइता को। 31 मई 2021 को कमिट टू क्विट विषय के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व तंबाकू निषेध दिवस। 31 मई 2021 को किस अमेरिकी अभिनेता का विमान दुर्घटना में निधन हो गया? जो लारा का। और 31 मई 2021 को किस राज्य सरकार ने सतत सात विश्वविद्यालयों को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का दर्जा देने को जो है सैद्धांतिक मंजूरी दे दी है? तो यह है गुजरात। 31 मई 2021 को तंबाकू नियंत्रण में प्रयासों के लिए WHO द्वारा WHO महानिदेशक विशेष पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन को। 31 मई 2021 को माउंट एवरेस्ट को फतेह करने वाले अमेरिका के सबसे उम्रदराज व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो आर्थर मुइर बन गए हैं। 31 मई 2021 को माउंट एवरेस्ट पर सबसे तेज चढ़ाई करने वाली पहली जो महिला पर्वतारोही हैं वो कौन बन गई हैं? तो सांग यिन होंग जो है ये हांगकांग की हैं, ये बन गई हैं। 31 मई 2021 को केरल के किस छात्र को असाधारण छात्र श्रेणी में यूएई का गोल्डन वीज़ा दिया गया है? तो इनका नाम क्या है? तस्नीम असलम इनका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 31 मई 2021 को बेलग्रेड ओपन का खिताब किसने जीता है? तो नोवाक जोकोविच ने। और नोवाक जोकोविच कहाँ के हैं? सर्बिया के खिलाड़ी हैं। एक जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व दुग्ध दिवस मनाया गया। एक जून 2021 को टीसीएस ने अपना पहला यूरोपीय नवाचार केंद्र कहां पर खोला है? तो एम्स्टर्डम नीदरलैंड्स में खोला है। एक जून 2021 को उर्दू को आसानी से समझने के लिए रेख्ता फाउंडेशन ने किस शब्दकोश की रचना की है? तो रेख्ता शब्दकोश की यहाँ पर रचना की है। एक जून 2021 को सूचना के अनुसार विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार कोरोना वायरस के विभिन्न वेरिएंट्स को वैज्ञानिक नाम से जाना जाने वाले नाम को अब किस शब्दों के आधार पर रखा जाएगा? तो ग्रीक शब्दों के आधार पर रखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अपने कि 2 जून 2021 को WHO ने भारत में सबसे पहले पाए गए कोरोना वायरस के दो variant B one six one seven one तथा B one six one seven two को क्या नाम दिया है? तो क्रमशः कप्पा और क्या नाम दिया गया है इसमें? कप्पा और डेल्टा इसे नाम दिया गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 2 जून 2021 में विश्व स्वास्थ्य सभा ने 30 जनवरी को किस दिवस के रूप में मान्यता देने का निर्णय लिया है? तो विश्व एनटीडी दिवस के रूप में। 2 जून 2021 को किस देश ने रूस के साथ ओपन स्काई संधि में पुनः शामिल होने का फैसला किया है? तो अमेरिका ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 2 जून 2021 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने शहरी विकास के लिए किस देश के साथ सहयोग ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो जापान के साथ। 2 जून 2021 के अनुसार भारतीय संविधान सभा के अंतिम जीवित किस सदस्य का निधन हो गया? तो टी एस कल्याणन गोंडेर का। 2 जून 2021 को इकतीसवां एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2021 पदक तालिका में भारत का स्थान कौन सा रहा? तो चौथा रहा और प्रथम स्थान पर कौन रहा है? इसमें कजाकिस्तान रहा है। 3 जून 2021 को माउंट एवरेस्ट फतेह करने वाले पहले एशियाई नेत्रहीन कौन बने हैं? तो चीन के जांग होंग बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, 3 जून 2021 के अनुसार भारत का स्वदेशी तापमान डेटा लॉन्गर एमबी टैग को किसने विकसित किया है? तो आईआईटी रोपड़ ने। 3 जून 2021 को भारतीय नौसेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? तो वाइस एडमिरल रवनीत सिंह बने हैं। 3 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व साइकिल दिवस मनाया गया। 4 जून 2021 के अनुसार सीएसआईआर ने पानी को कीटाणु रहित करने के लिए किस नाम के नई तकनीक की शुरुआत की है? तो ये है स्वास्तिक। 4 जून 2021 को इसराइल के राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इसाक हरगोज बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 4 जून 2021 को जारी आईसीसी महिला टी ट्वेंटी रैंकिंग में कौन यहाँ पर शीर्ष पर रही हैं? तो शेफाली वर्मा जी। और 4 जून 2021 को international business book of the year award 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो नितिन राकेश और जेरी विंड को। 4 जून 2021 को व्हाट्सएप ने किसको भारत का शिकायत अधिकारी नियुक्त किया है? तो परेश बी लाल को। 4 जून 2021 को आरबीआई ने वित्त वर्ष 2021-22 में जीडीपी की विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो 9.5 परसेंट का। 4 जून 2021 को केंद्र सरकार ने टीईटी पास करने के बाद उसके प्रमाण पत्र की वैधता सात साल से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो आजीवन इसे कर दिया है। 4 जून 2021 को फोर्ब्स द्वारा जारी सर्वाधिक कमाई करने वाले 100 शीर्ष खिलाड़ियों की सूची में विराट कोहली कौन से स्थान पर है? तो 59 नंबर पर हैं। 4 जून 2021 को किस देश की सरकार ने ट्विटर पर अनिश्चित काल के लिए पाबंदी लगा दी है? तो नाइजीरिया। 4 जून 2021 को 3 ट्रिलियन रुपए की मार्केट कैप हासिल करने वाली तीसरी भारतीय IT firm company कौन बन गई है? तो विप्रो बन गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 4 जून 2021 को इंडस बेस्ड फ़ूड पार्क का उद्घाटन कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहाँ किया है? तो ये छत्तीसगढ़ में किया है। 4 जून 2021 को Nature TTL photographer of the year 2021 award किसने जीता है? तो थॉमस विजयन ने जीता है। कहाँ के हैं? कनाडा के हैं। 5 जून 2021 को किस विषय के साथ विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया? तो बेहतर पर्यावरण के लिए जैव ईंधन को बढ़ावा देना। 5 जून 2021 को राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने कोविड 19 से प्रभावित बच्चों के लिए किस ऑनलाइन ट्रैकिंग पोर्टल को लॉन्च किया है? तो बाल स्वराज को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 5 जून 2021 को नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ट्रिब्यूनल के महापंजीयक किसे नियुक्त किया गया है? तो ए एस जे विद्या प्रकाश को। 6 जून 2021 को विश्व बैंक का शैक्षिक सलाहकार किस भारतीय को बनाया गया है? तो रंजीत सिंह दिसाले, जो कि महाराष्ट्र के हैं। सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए वीडियो को छोड़कर मत जाइएगा, पूरा वीडियो जरूर देख लीजिएगा। 6 जून 2021 को राजस्थान सरकार ने आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के मेधावी विद्यार्थियों के लिए किस योजना की शुरुआत की है? तो मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना।
6 जून 2021 को असम के कोकराझार जिले में स्थित किस पार्क को राज्य का छठा राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया है? तो यहाँ पर इस पार्क का जो नाम है वो रायमोना पार्क है। 6 जून 2021 को अनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020-21 की राष्ट्रीय रैंकिंग में हिमाचल प्रदेश ने कौन सा स्थान हासिल किया है? तो तीसरा और प्रथम स्थान पर रहा है इसमें मध्य प्रदेश। 7 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया गया। और 7 जून 2021 को फेसबुक ने भारत में शिकायत अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो स्फूर्ति प्रिया को। 7 जून 2021 को इसरो ने तीन प्रकार के वेंटिलेटर विकसित किए हैं। इसरो ने इनका नामकरण किस नाम से किया है? प्राण वायु और स्वस्थ। और 7 जून 2021 को किस राज्य सरकार ने जहां वोट वहां वैक्सीनेशन अभियान की शुरुआत की है? तो दिल्ली सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 7 जून 2021 के अनुसार नीति आयोग ने किन दो बैंकों के निजीकरण की सिफारिश की है? तो सेंट्रल बैंक एवं इंडियन ओवरसीज बैंक की। 7 जून 2021 को भारतीय नौसेना ने स्वदेश में निर्मित किन तीन उन्नत हल्के हेलीकॉप्टर को अपने बड़े बेड़े में शामिल किया है? तो ये हैं A L H M K three. सात जून 2021 के अनुसार Times 50 most desirable women 2020 की लिस्ट में सबसे ऊपर किसे रखा गया है? तो रिया चक्रवर्ती को रखा गया है। 8 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व ब्रेन ट्यूमर दिवस तथा विश्व महासागर दिवस मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 8 जून 2021 को English football association F A ने एक सौ अट्ठावन साल के इतिहास में पहली महिला प्रमुख के रूप में किसे चुना है? तो डेबी हैविट को चुना है। 8 जून 2021 को नीति आयोग ने पीरामल फाउंडेशन के सहयोग से 112 जिलों में किस अभियान को शुरू किया है? तो सुरक्षित हम सुरक्षित तुम अभियान को। 8 जून 2021 को सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म राष्ट्रीय पुरस्कार किसे मिला है? तो अरुणाचल प्रदेश की वाटर ब्यूरियल को ये पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 9 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो विश्व प्रत्यायन दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 9 जून 2021 को इंटरपोल ने लापता व्यक्तियों की पहचान करने के लिए किस नाम से एक नया वैश्विक डेटाबेस लॉन्च किया है? तो ये है आई फैमिलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 9 जून 2021 को क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग ने देश में क्रिकेट कोचिंग के उद्देश्य से किस नाम से वेबसाइट को लॉन्च किया है? तो यहाँ पर क्रिकुरु। 9 जून 2021 को अल साल्वाडोर ने किस करेंसी को देश की वैध मुद्रा बनाने के बिल को मंजूरी दी है? तो क्रिप्टो करेंसी यानी कि बिटकॉइन को। 9 जून 2021 के अनुसार देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सेवा क्लस्टर कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो गुजरात के मैरीटाइम बोर्ड गिफ्ट सिटी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हमारे। तो 9 जून 2021 को असम के सातवें राष्ट्रीय उद्यान किसे घोषित किया गया है? तो देहिंग पटकाई।
9 जून 2021 के अनुसार कार्सेरा की ग्लोबल स्किल रिपोर्ट 2021 में भारत को कौन सा रैंक मिला है? तो 67 नंबर का। 10 जून 2021 के सूचना के अनुसार प्रदूषित हवा को शुद्ध करने के लिए स्मॉग टावर लगाने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये बन गया है दिल्ली। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 10 जून 2021 को ट्विटर के साथ गतिरोध के बाद नाइजीरिया सरकार का आधिकारिक हैंडल अब किस प्लेटफॉर्म पर है? तो कू पर है। 10 जून 2021 को जिम्बाब्वे के किस लेखक को पेन प्रिंटर पुरस्कार 2021 दिया गया है? तो ये तिस्सी डांगा रेम बग्गा को ये पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 10 जून 2021 को भारत थाईलैंड समन्वित गश्ती अभ्यास का इकतीसवां जो संस्करण हुआ वो किस सागर में शुरू हुआ है? तो वो हुआ है अंडमान सागर में। 10 जून 2021 को फ्रेंच ओपन का मिश्रित युगल खिताब किसने जीता है? डिजायर क्रॉसिक और जो सेलिस सबरी ब्रिटेन ने। 11 जून 2021 को किस जाने माने न्यूरोलॉजिस्ट का निधन हो गया? तो डॉक्टर अशोक पनगड़िया का। 11 जून 2021 को जाने माने किस अर्थशास्त्री और पर्यावरणविद का निधन हो गया? तो प्रोफेसर राधा मोहन जी का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 11 जून 2021 को भारत की किस स्टार पहलवान ने पोलैंड ओपन में तिरपन किलोग्राम में स्वर्ण पदक हासिल किया है? तो विनेश फोगाट ने। और 11 जून 2021 के अनुसार भारत के जैविक कृषि उत्पादों के निर्यात में 2020-21 में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो इक्यावन प्रतिशत की। 11 जून 2021 को ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2021 में शीर्ष स्थान पर किसे रखा गया है? तो ऑकलैंड न्यूजीलैंड को। और 11 जून 2021 को UK Asian film festival UKAFF 2021 के तेईसवें संस्करण में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसने जीता है? तो भारतीय अभिनेत्री तिलोत्तमा शोम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 11 जून 2021 को फेरारी ने अपनी कंपनी का नया सीईओ किसे नियुक्त किया है? तो ये बेनेडेटो विग्ना को। 11 जून 2021 के सूचना अनुसार किस देश की नेवी अपना पहला पूरी तरह से स्टील्थ तकनीक से लैस जहाज बना रहा है? तो ये रूस बना रहा है। और 12 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो विश्व बाल श्रम निषेध दिवस जो है मनाया गया है। 12 जून 2021 को भारतीय मूल की किस अभिनेत्री पत्रकार को अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग के लिए पुलित्जर पुरस्कार से नवाजा गया है? तो मेघा राजगोपालन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 12 जून 2021 को फोर्ब्स द्वारा विश्व के सर्वश्रेष्ठ बैंकों की सूची 2021 में किसे नामित किया गया है? तो डीबीएस बैंक को। और 13 जून 2021 को इजराइल के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ग्रहण की है? तो ये की है नफ्ताली बेनेट ने। 13 जून 2021 को वर्ष के दूसरे ग्रैंड स्लैम फ्रेंच ओपन का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो नोवाक जोकोविच, जो कि सर्बिया के हैं। 13 जून 2021 को किस पूर्व भारतीय ऑलराउंडर खिलाड़ी को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है? तो वीनू मांकड़ को किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ 14 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो विश्व रक्तदाता दिवस मनाया गया है। 14 जून 2021 को पुणे की किस कंपनी ने संक्रमण रोधी थ्री प्रिंटेड मास्क तैयार किया है? तो Thinser technologies India private limited ने।
14 जून 2021 को किस केंद्र शासित प्रदेश को स्वच्छ भारत मिशन के पहले चरण के तहत खुले में शौच से मुक्त घोषित किया गया है? तो लद्दाख को। 14 जून 2021 को कन्नड़ फ़िल्म के किस अभिनेता का बाइक से गिर जाने के कारण निधन हो गया? तो संचारी विजय का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 14 जून 2021 को भारत के प्रमुख शॉर्ट वीडियो ऐप मोज से जुड़ने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो ऋषभ पंत। 14 जून 2021 को अंकटाडा का महासचिव, अंकटाड है ये, अंकटाड का महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो रेबेका ग्रिन्सपेन को, जो कि कोस्टारिका से हैं। 15 जून 2021 को दुनिया का पहला मास्क मुक्त देश कौन बन गया है? तो इसराइल बन गया है। और 15 जून 2021 को किस दिवस के रूप में मनाया गया? विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस के रूप में मनाया गया। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कि 16 जून 2021 को आईसीसी द्वारा जारी पुरुष टेस्ट बल्लेबाजी रैंकिंग में पहले नंबर पर कौन है? तो स्टीव स्मिथ हैं, जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं। और 16 जून 2021 को ई स्पोर्ट्स प्रीमियर लीग के ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो अभिनेता टाइगर श्रॉफ को। 16 जून 2021 के अनुसार दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा कहाँ मिला है? तो अफ्रीकी देश बोत्सवाना में ये मिला है। 17 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व मरुस्थलीयकरण और सूखा रोकथाम दिवस जो है मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, 17 जून 2021 को पंजाब एकता पार्टी ने किस पार्टी के साथ विलय की घोषणा की है? तो कांग्रेस के साथ। 17 जून 2021 को भारतीय मूल के किस व्यक्ति को माइक्रोसॉफ्ट का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो सत्य नडेला को। और 17 जून 2021 को चीन ने लॉन्ग मार्च टू एफ के जरिए किस मानवयुक्त अंतरिक्ष यान का प्रक्षेपण किया है? तो शेनझोउ 12 के जरिए। 17 जून 2021 को दुनिया के सबसे ऊंचे शिखर माउंट एवरेस्ट पर फतेह करने वाले कश्मीर के पहले नागरिक कौन बन गए हैं? तो महफूज इलाही। कुलग्राम जिला है इनका और ये कहाँ से हैं? जम्मू कश्मीर से हैं। 18 जून 2021 को भारतीय युद्धपोत जो है त्रिकंड जो है अदन की खाड़ी में किस नौसैनिक अभ्यास में पहली बार हिस्सा लिया है? तो इस त्रिकंड ने किसमें? इन ईयू नेफोर में। 18 जून 2021 को जाम्बिया के प्रथम राष्ट्रपति और संस्थापक का निधन हो गया। उनका नाम क्या था? तो केनेथ कोंडा नाम था। 18 जून 2021 को वैश्विक शांति सूचकांक 2021 में भारत कौन से स्थान पर है? तो भारत है 135 नंबर पर। 18 जून 2021 को किस भारतीय समकालीन कलाकार को नॉर्वे आर्टेस मुंडी पुरस्कार से नवाजा गया है? तो प्रभाकर पाचपुते को। 18 जून 2021 को फ्लाइंग सिख के नाम से मशहूर किस महान धावक का कोविड के कारण निधन हो गया? तो वो थे मिल्खा सिंह और इनके ऊपर एक बहुत ही ज़बरदस्त मूवी भी बनी हुई है। 19 जून 2021 के सूचनानुसार पर्यावरण क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए भारत और किस देश ने समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो भूटान ने। 20 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व शरणार्थी दिवस मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 20 जून 2021 को ओडिशा सरकार ने अनाथ बच्चों के लिए वित्तीय सहयोग के लिए किस योजना की घोषणा की है? तो आशीर्वाद योजना की। 21 जून 2021 को किस विषय के साथ अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया है? तो योग फॉर वेल बीइंग। अगला है यहाँ पर 21 जून 2021 को प्रधानमंत्री स्टीफन लॉफेन के खिलाफ अविश्वास मत पारित किया गया, तो वे किस देश के प्रधानमंत्री हैं? तो वे हैं स्वीडन के। 21 जून 2021 को अमेरिका में किस समुद्री तूफान ने भारी तबाही मचाई? तो क्लाउडेट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए 21 जून 2021 को फ्रेंच ग्रैंड प्रिक्स का खिताब किसने जीता है? तो रेड बुल के मैक्स वेरस्टेपन ने। 21 जून 2021 को जम्मू कश्मीर की किस महिला को भारतीय वायुसेना में महिला फाइटर बनने का गौरव प्राप्त हुआ है? तो माव्या सूदन को। 22 जून 2021 को टोक्यो ओलंपिक के लिए भारतीय पुरुष हॉकी टीम का कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? तो मनप्रीत सिंह को। 22 जून 2021 से उत्तर प्रदेश के नोएडा में स्थापित शूटिंग रेंज को अब किस प्रख्यात निशानेबाज के नाम से जाना जाएगा? तो चंद्रो तोमर के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हमारे। तो यहाँ देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 22 जून 2021 को अरुणाचल प्रदेश की किस महिला को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की कोच समिति का सदस्य नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर तडांग मीनू को। 22 जून 2021 को यूरोपीय पुरस्कार आविष्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो सुमिता मित्रा जी को। 22 जून 2021 के सूचना अनुसार ओलंपिक में हिस्सा लेने वाले पहले ट्रांस एथलीट कौन होंगे? तो weight lifter Laurel Hubbard. Next question है 22 जून 2021 को कौन सा राज्य मगरमच्छों की तीनों प्रजातियों वाला भारत का एकमात्र राज्य बन गया है? तो ये बन गया है उड़ीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 23 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया गया। और 23 जून 2021 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने संविधान के अनुच्छेद 224 के उपबंध फर्स्ट के तहत प्रदत्त अधिकारों का इस्तेमाल करते हुए बॉम्बे तथा केरल उच्च न्यायालय में कितने अतिरिक्त उच्च न्याय, कितने अतिरिक्त न्यायाधीश यहाँ पर नियुक्त किए हैं? तो मुंबई में चार किए हैं और केरल में एक किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 23 जून 2021 का पहला आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2021 का खिताब किस देश ने हासिल किया है? तो ये हासिल किया है न्यूजीलैंड ने। और न्यूजीलैंड ने ये खिताब किसको हराकर हासिल किया है, ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। 23 जून 2021 को जमैका की किस महिला धाविका ने 100 मीटर विश्व रिकॉर्ड धारक फ्लोरेंस ग्रिफिथ जॉयनर के बाद अब तक की दूसरी सबसे तेज महिला धावक बन गई हैं? तो शैली एन फ्रेजर प्राइस। 24 जून 2021 को दिल्ली खेल विश्वविद्यालय का पहला कुलपति किसे नियुक्त किया गया है? तो कर्णम मल्लेश्वरी जी को नियुक्त किया गया है। 24 जून 2021 को गुजरात के लोथल में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिषद के विकास के लिए किन दो मंत्रालयों ने एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो बंदरगाह पत्तन मंत्रालय जो है, संस्कृति मंत्रालय जो है।
और 24 जून 2021 को टोक्यो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों के लिए भारत का आधिकारिक गीत लक्ष्य तेरा सामने है को किसने गाया है? तो मोहित चौहान ने। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके एनटीपीसी सीबीटी टू के लिए भी और रेलवे के ग्रुप डी के लिए भी। लिख के ले जाइएगा, क्वेश्चन ये जरूर आपको किसी ना किसी पेपर में देखने को मिलेगा। 24 जून 2021 को जीनोम सीक्वेंसिंग सुविधा विकसित करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये बन गया है राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है 24 जून 2021 को कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को किस पुरस्कार से नवाजा गया है? तो रोल ऑफ एक्सीलेंस पुरस्कार से। 25 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? नाविक दिवस एवं विटिलिगो दिवस। 25 जून 2021 को 3 करोड़ से अधिक लोगों का टीकाकरण करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये बन गया है महाराष्ट्र। 25 जून 2021 को किन दो नगरों, किन दो शहरों को संयुक्त रूप से स्मार्ट सिटी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो यह है मध्य प्रदेश का इंदौर और गुजरात के सूरत को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 25 जून 2021 को डीआरडीओ ने ओडिशा के बालासोर के चांदीपुर में एक एकीकृत परीक्षण रेंज से किस सबसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो निर्भय का। 26 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय नशा विरोधी दिवस मनाया गया। 27 जून 2021 के अनुसार विदेशी कामगारों के लिए दुनिया का सबसे महंगा शहर किसे घोषित किया गया है? तो अशगाबात, जो कि तुर्कमेनिस्तान की, अंदर आता है। 27 जून 2021 को रेबीज से मुक्त होने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो गोवा। 27 जून 2021 को स्वीडन के किस प्रधानमंत्री ने विश्वास मत हासिल करने में विफल रहने के कारण त्यागपत्र दे दिया? तो इस ये है स्टीफन लोपवेन। 27 जून 2021 को भारतीय तीरंदाज अतुल दास और दीपिका कुमारी ने पेरिस तीरंदाजी विश्व कप चरण तीन में मिश्रित युगम स्पर्धा में कौन सा पदक जीतकर इतिहास रच दिया है? तो ये स्वर्ण पदक उन्होंने जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 28 जून 2021 के अनुसार विश्व के सर्वश्रेष्ठ 100 मेडिकल कॉलेजों में भारत के कितने मेडिकल कॉलेजों को यहाँ पर शामिल किया गया है? तो भारत के 6 मेडिकल कॉलेजों को यहाँ पर शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 28 जून 2021 को डीआरडीओ ने नई पीढ़ी की किस बैलिस्टिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो अग्नि टू का। और 29 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो सांख्यिकी दिवस। और 29 जून 2021 को उच्चतम न्यायालय ने सभी राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों को कब तक one nation one ration card योजना लागू करने का निर्देश दिया है? तो 31 जुलाई तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 29 जून 2021 को किस देश ने यूरो कप के लगातार मैचों में पाँच गोल करने वाली पहली टीम होने का नया यूरो रिकॉर्ड बनाया है? तो ये स्पेन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है 29 जून 2021 को पटियाला में राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय एथलेटिक्स प्रतियोगिता में किसने गोला फेंक स्पर्धा का स्वर्ण पदक हासिल किया है? तो यह है तजिंदर पाल सिंह तूर। 29 जून 2021 को जापान का फुकुओका जो ग्रैंड पुरस्कार है उससे किसे सम्मानित किया गया है? तो पत्रकार पी साईनाथ को।
29 जून 2021 को किन दो देशों के बीच बाकू में संयुक्त सैन्य अभ्यास मुस्तफ़ा केमल अतातुर्क 2021 शुरू हुआ है? तो तुर्की और अजरबैजान के मध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 29 जून 2021 को राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के किस पूर्व अध्यक्ष को प्रोफेसर पीसी महालनोबिस राष्ट्रीय लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो डॉक्टर आर बी बर्मन को। 30 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस और अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस। 30 जून 2021 को आईएसएसएफ विश्व कप शूटिंग में किस भारतीय निशानेबाज ने स्वर्ण पदक जीता है? तो राही सरनोबत ने। 30 जून 2021 को क्रिकेट के सभी प्रारूपों में डेब्यू करने वाली सबसे युवा भारतीय खिलाड़ी कौन बन गई हैं? तो शेफाली वर्मा बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 30 जून 2021 के अनुसार कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी दिव्यांग अंतरिक्ष यात्री को नियुक्त करेगी? तो यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी। 30 जून 2021 के अनुसार डोप टेस्ट में फेल होने के कारण प्रतिबंध पाने वाली पहली महिला क्रिकेटर कौन बन गई है? तो अंशुला राव। और 1 जुलाई 2021 के अनुसार भारत का पहला स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत को किस वर्ष कमीशन किया जाएगा? तो 2022 में। 1 जुलाई 2021 के अनुसार आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 कहाँ आयोजित होगा? तो संयुक्त अरब अमीरात में ये आयोजित होगा। 1 जुलाई 2021 के अनुसार किस देश ने दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा जल विद्युत बांध बनाया है? तो चाइना ने। 1 जुलाई 2021 को किस जगह पर एशिया के सबसे लंबे national high speed test track का उद्घाटन किया गया है? तो इंदौर के पीथमपुर में। और 1 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो चिकित्सक दिवस और जीएसटी दिवस मनाया गया है। 1 जुलाई 2021 को किसने वायुसेना उप प्रमुख के रूप में कार्यभार संभाला है? तो एयर मार्शल विवेक राय चौधरी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 1 जुलाई 2021 को जारी वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचकांक 2020 में भारत जो है वो किस स्थान पर है? तो भारत है दसवें स्थान पर और इसमें फर्स्ट में है अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 1 जुलाई 2021 को सातवीं हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी जो है वो कहाँ पर संपन्न हुई है? तो फ्रांस में। 1 जुलाई 2021 को वर्ष 2020 का कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ओडिया कवि डॉक्टर राजेंद्र किशोर पांडा जी को। और 1 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। 1 जुलाई 2021 को डोनाल्ड एम्सफेल्ड का निधन हो गया। वे किस देश के पूर्व रक्षा सचिव थे? तो वो अमेरिका के थे। 1 जुलाई 2021 को सबसे कम उम्र के शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? ये ध्यान रखिएगा, ये भारतीय मूल के अमेरिकी अभिमन्यु मिश्रा हैं और ये कितने उम्र के हैं? मात्र 12 साल के हैं। 2 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो विश्व खेल पत्रकार दिवस मनाया गया है। दो, दो जुलाई 2021 को जारी ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स 2021 में भारत किस स्थान पर है? तो 20वें स्थान पर और पहले स्थान पर इसमें अमेरिका है। 2 जुलाई 2021 को एलआईसी अध्यक्ष की सेवानिवृत्ति आयु कितना वर्ष तक बढ़ाई गई है? तो बासठ वर्ष तक। और 2 जुलाई 2021 को टोक्यो ओलंपिक 2020 के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला तैराक कौन बनी है? तो माना पटेल बनी है।
और 2 जुलाई 2021 को किसको राष्ट्रीय खेल महासंघ के रूप में सरकारी मान्यता मिली है? तो वाको इंडिया किक बॉक्सिंग फेडरेशन को। और 3 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 3 जुलाई 2021 को ओस्लो में डायमंड लीग एथलेटिक्स में पुरुषों की 400 मीटर बाधा दौड़ में किसने विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो नॉर्वे के कास्टन वारहोम ने। और 3 जुलाई 2021 को टोक्यो पैरालंपिक खेलों के लिए भारतीय दल का ध्वजवाहक किसे चुना गया है? तो मारियाप्पन थंगावेल, और ये कौन है? पैरा एथलीट हैं। 3 जुलाई 2021 को WHO ने किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया है? तो चाइना को। और 3 जुलाई 2021 को भारत का पहला रेबीज मुक्त राज्य कौन बना है? गोवा। और 4 जुलाई 2021 को जारी रिपोर्ट के अनुसार 2020-21 में कोयला उत्पादन में शीर्ष राज्य कौन है? तो वो है छत्तीसगढ़। नेक्स्ट है 4 जुलाई 2021 को सेना के सी वन थर्टी हरक्यूलिस परिवहन विमान के दुर्घटनाग्रस्त होने से 45 लोगों की मौत हो गई, तो कहां पर हुई है? फिलीपींस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 4 जुलाई 2021 को नए तियांगोंग अंतरिक्ष स्टेशन पर पहला स्पेस वास किससे पूरा किया, किसने पूरा किया? तो चीनी अंतरिक्ष यात्रियों ने। और 4 जुलाई 2021 को gold money Asian rapid online शतरंज का खिताब किसने जीता है? तो आर्मेनिया के लेवोन ओरोनियन ने। 4 जुलाई 2021 को F I D E chess dot com महिला स्पीड शतरंज चैंपियनशिप किसने जीता है? तो चीन के होउ यिफान ने। और उपविजेता कौन रही है? भारत की डी हारिका रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 4 जुलाई 2021 को फॉर्मूला वन ऑस्ट्रियन ग्रांप्री किसने जीता है? तो ये मैक्स वर्स्टेपन रेडबुल ने जीता है। 5 जुलाई 2021 को टोक्यो ओलंपिक के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल का ध्वजवाहक किसे चुना गया है? तो एमसी मैरी कॉम मुक्केबाजी से हैं और मनप्रीत सिंह जो कि हॉकी से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 5 जुलाई 2021 के टोक्यो ओलंपिक के सम्मान समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन होंगे? तो पहलवान बजरंग पूनिया जी होंगे। और 5 जुलाई 2021 को महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे अधिक रन बनाने वाली खिलाड़ी कौन बन गई हैं? तो मिताली राज बन गई हैं जो कि भारत की हैं। और यहाँ देखिए 5 जुलाई 2021 को की गई घोषणा के मुताबिक किस भारतीय शहर में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनेगा? तो जयपुर के राजस्थान में, मतलब राजस्थान के जयपुर में। 5 जुलाई 2021 को त्रिपुरा के नए लोकायुक्त कौन नियुक्त किए गए हैं? तो के एन भट्टाचार्य जी। और 6 जुलाई 2021 को किस देश ने बेहतर मौसम पूर्वानुमान हेतु एक नया उपग्रह F Y three E launch किया है? तो चाइना ने। 6 जुलाई 2021 को ब्रिक्स शिक्षा मंत्रियों की बैठक वर्चुअली किसके द्वारा आयोजित की गई? तो भारत के द्वारा ये आयोजित की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि 6 जुलाई 2021 को जलीय कृषि किसानों के लिए कौन सा ऑनलाइन पाठ्यक्रम मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है? तो कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? मत्स्य सेतु। ठीक है, अगला है यहाँ पर 6 जुलाई 2021 को सुपरमैन लीथल वेपन के निर्देशक का निधन हो गया है, उनका नाम क्या था? तो रिचर्ड डोनर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 6 जुलाई 2021 को एयर ट्रांसपोर्ट वर्ल्ड का airline of the year award किसने जीता है? तो कोरियन एयर ने जीता है। 6 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व जूनोज दिवस मनाया गया। 7 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व चॉकलेट दिवस मनाया गया 7 जुलाई को। 7 जुलाई 2021 को किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता वीरभद्र सिंह का शिमला में निधन हो गया? तो हिमाचल प्रदेश।
और 7 जुलाई 2021 को किस देश के राष्ट्रपति जोवेनेल मोइस की राजधानी पोर्ट ओ प्रिंस में घर पर हत्या कर दी गई? तो हैती। और 7 जुलाई 2021 के घोषणा के अनुसार महिला एशियाई कप 2022 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो मुंबई और पुणे में। 7 जुलाई 2021 को की गई घोषणा के अनुसार बावनवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आईएफएफआई कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये आयोजित किया जाएगा आपके गोवा में। 8 जुलाई 2021 को एसोचैम ने किसे जैम फाइव स्टार रेटिंग से सम्मानित किया है? तो हबीबगंज रेलवे स्टेशन की इमारत को। 8 जुलाई 2021 को प्रतिष्ठित हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो भारतीय अर्थशास्त्री कौशिक बसु जी को। 8 जुलाई 2021 को किस राज्य की विधानसभा ने विधान परिषद के गठन प्रस्ताव पारित किया है? तो पश्चिम बंगाल ने। और 8 जुलाई 2021 को भारतीय सेना के किस अभिनेत्री के नाम पर अपनी एक फायरिंग रेंज का नाम रखा है? तो विद्या बालन के। 8 जुलाई 2021 को भारत का पहला फास्टैग आधारित पार्किंग सुविधा किसे मिला है? तो नई दिल्ली कश्मीरी मेट्रो स्टेशन को, ठीक है, कश्मीरी गेट का जो मेट्रो स्टेशन है उसे। 8 जुलाई 2021 को बेलग्रेड में सर्बिया ओपन शतरंज का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है भारतीय ग्रैंड मास्टर निहाल सरीन ने। 9 जुलाई 2021 को प्राप्त जानकारी के अनुसार किस देश ने दुनिया का सबसे ऊंचा 21.16 मीटर रेत महल बनाया है? तो डेनमार्क ने। और 9 जुलाई 2021 को भारतीय नौसेना पोत आईएनएस तबर ने किस देश के नौसेना के साथ सैन्य अभ्यास किया है? तो इतालवी नौसेना ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, 9 जुलाई को अमेजन ने भारत के किस शहर में अपना पहला डिजिटल केंद्र स्थापित किया है? तो सूरत में। 10 जुलाई 2021 को वर्ष 2021 का स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी प्रतियोगिता किसने जीता है? तो जाइला अवांत गार्डे ने। और 10 जुलाई 2021 को national film archive of India ने किस फिल्म को अपने संग्रह में जोड़ा है? तो आमिर खान की पीके। आमिर खान नहीं है, आमिर खान होगा, ठीक है, आमिर खान की पीके। 10 जुलाई 2021 को किस राज्य द्वारा जनसंख्या नियंत्रण स्थिरीकरण और कल्याण विधेयक 2021 पेश किया गया? तो उत्तर प्रदेश। और 10 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस। 10 जुलाई 2021 को जी ट्वेंटी वित्त मंत्रियों और सेंट्रल बैंक गवर्नर्स की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो वेनिस में। और 10 जुलाई 2021 को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन द्वारा भारत में नए अमेरिकी राजदूत के रूप में किसे नामित किया गया? तो हैरिक एरिक गारसेटी को। किसे? एरिक गारसेटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 10 जुलाई 2021 को विंबलडन टेनिस 2021 में पुरुष तथा महिला एकल का खिताब किसने जीता है? 100% लिख के ले जाइए। विंबलडन से यहाँ पर आपके एनटीपीसी और रेलवे ग्रुप डी में 100% क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, इसीलिए याद रखिएगा कि विंबलडन जो टेनिस 2021 है इसमें पुरुष का खिताब किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने। और यहाँ पर विंबलडन 2021 का महिला एकल का खिताब किसने जीता है? एशले बार्टी ने जीता है। लिख लीजिएगा, गारंटी है जब आएगा एग्जाम में तो आप मुझे जरूर याद करेंगे। 11 जुलाई 2021 को भारत के पहले क्रिप्टोगैमिक गैर बीज वाले पौधे उद्यान का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो उत्तराखंड के देवबन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 12 जुलाई 2021 के अनुसार खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो हरियाणा में किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 12 जुलाई 2021 को किस देश ने 679 मेगावाट लोअर अरुण इलेक्ट्रिक हाइडल परियोजना के लिए भारत के साथ समझौता किया है? तो नेपाल ने। और 12 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस। और 12 जुलाई 2021 को किस देश के खिलाड़ी महमूदुल्लाह रियाद ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लिया है? तो ये लिया है बांग्लादेश के। और 12 जुलाई 2021 को सार्वजनिक उद्यम विभाग जो डीपीई को किस मंत्रालय में स्थानांतरित कर दिया गया है? तो वित्त मंत्रालय में। और 13 जुलाई 2021 को ब्रिक्स पर्यटन मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी ने की। 13 जुलाई 2021 को जारी सूचना अनुसार एनटीपीसी कहाँ में भारत का सबसे बड़ा सौर पार्क स्थापित करेगा? तो एनटीपीसी कहाँ करेगा? गुजरात के कच्छ के रण में करेगा। 13 जुलाई 2021 को भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसीआई के भीम यूपीआई क्यूआर आधारित भुगतान को अपनाने वाला पहला देश कौन बना है? तो ये बना है भूटान। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 13 जुलाई 2021 को किस राज्य सरकार ने इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी योजना लॉन्च की है? तो कर्नाटक। 13 जुलाई 2021 को किस राज्य की सरकार ने आस्था और संस्कृति के संरक्षण हेतु नया विभाग सृजित करने की घोषणा की है? तो असम। 13 जुलाई 2021 को बीकेएस साहित्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो एन एन पिल्लई जी को। 13 जुलाई 2021 को यूरो 2020 गोल्डन बूट किसने जीता है? तो यहाँ पुर्तगाल के कप्तान क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने जीता है। अब यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, 14 जुलाई 2021 के सूचना के मुताबिक भारत का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित होगा? तो ये होगा पटना में। 14 जुलाई 2021 को भारतीय नौसेना को अमेरिकी स्थित एरोस्पेस कंपनी से कौन सा पनडुब्बी रोधी युद्ध युद्धक विमान प्राप्त हुआ है? तो P eighty one. P eighty one है या पी एटी आई है ये शायद, है ना, तो ये आपको प्राप्त हुआ है इंडिया को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 14 जुलाई 2021 को इसराइल में दूतावास खोलने वाला पहला खाड़ी देश कौन बना है? तो संयुक्त अरब अमीरात बना है। 14 जुलाई 2021 को ओलंपिक में जिम्नास्टिक के जज चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? दीपक काबरा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है 14 जुलाई 2021 को ही घोषणा के मुताबिक किस देश को वर्ष 2023 के B W F Sudirman cup की मेजबानी मिली है? तो ये मिली है चाइना को। किसे मिली है? चाइना को मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 15 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व युवा कौशल दिवस मनाया गया। 15 जुलाई 2021 को टोक्यो ओलंपिक का चीयर सॉन्ग हिंदुस्तानी वे किसने लॉन्च किया? तो ए आर रहमान। और गायिका कौन थी इनकी? इनके साथ अनन्या बिरला। और देखिए 15 जुलाई 2021 को भारत के किस शहर में पहला ग्रेन एटीएम, ये ध्यान रखिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ग्रेन एटीएम कहाँ खुला है? तो हरियाणा के गुरुग्राम में। 16 जुलाई 2021 को मंडुआ डी है रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो बनारस जंक्शन रखा गया है। अगला क्वेश्चन है 16 जुलाई 2021 को किसने दुनिया के सबसे बड़े तैरते सौर पैनल फार्मों में एक का अनावरण किया गया? तो सिंगापुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 16 जुलाई 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां से रुद्राक्ष सम्मेलन का उद्घाटन किया? तो वाराणसी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है 17 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस। 17 जुलाई 2021 के अनुसार किस राज्य सरकार द्वारा वन ब्लॉक वन प्रोडक्ट योजना की शुरुआत की जाएगी? तो हरियाणा सरकार के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 17 जुलाई 2021 को औपचारिक रूप से कार्यवाही की लाइव स्ट्रीमिंग शुरू करने वाला भारत का पहला न्यायालय कौन बना है? तो गुजरात बना है। 17 जुलाई 2021 को असम के किस जिले ने राष्ट्रीय रजत स्कॉच पुरस्कार जीता है? तो कछार जिले ने। 17 जुलाई 2021 को संपन्न चौहत्तरवें कान फिल्म महोत्सव 2021 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार पाल्म डी और किसे दिया गया है? तो फिल्म टाइटन को दिया गया है। और 17 जुलाई 2021 को चौहत्तरवें कान फिल्म महोत्सव 2021 में सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र के लिए गोल्डन आई का पुरस्कार किसने जीता है? तो भारतीय निर्देशक पायल कपाड़िया की a night of knowing nothing को, ठीक है, यह अवार्ड दिया गया है। 18 जुलाई 2021 को one hand can feed other theme के साथ कौन सा दिवस मनाया गया है? तो नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया है। 18 जुलाई 2021 को सरकार ने पेंशन फंड प्रबंधन में एफडीआई की सीमा को उनचास प्रतिशत से बढ़ाकर कितना करने की अधिसूचना जारी की है? तो चौहत्तर प्रतिशत जारी करने की यहाँ पर अधिसूचना जारी करने की जो है यहाँ पेशकश की है। अगला है यहाँ पर 18 जुलाई 2021 को भारत के जयनगर से किस पड़ोसी देश के बीच रेलगाड़ी का सफल परीक्षण किया गया? तो नेपाल के कुर्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 18 जुलाई 2021 को किस वायरस के कारण चीन के पशु चिकित्सक की मौत हो गई? तो मंकी बी के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 18 जुलाई 2021 को मध्य प्रदेश ओलंपिक संघ का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो रमेश मेंदोला को चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 18 जुलाई 2021 को यूरोपीय संघ के कितने देशों ने कोविशील्ड को मान्यता देती है? तो 16 देशों ने। 18 जुलाई 2021 को ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता है? तो लुइस हैमिल्टन ने जीता है। और यहाँ 18 जुलाई 2021 को भारतीय ग्रैंड मास्टर विश्वनाथन आनंद ने किसे हराकर स्पार्कसेन ट्रॉफी जीत ली है? तो रूस के व्लादिमीर क्रैमनिक को हराकर। 18 जुलाई 2021 को सऊदी अरब ने महिलाओं को किस तीर्थ स्थान की बिना अभिभावक के यात्रा करने की मंजूरी दे दी है? तो हज यात्रा की। 19 जुलाई 2021 को किस राज्य ने मुख्यमंत्री किसान ऊर्जा मित्र योजना शुरू की है? किसान मुख्यमंत्री किसान ऊर्जा मित्र योजना राजस्थान ने शुरू की है, ध्यान रखिएगा। 19 जुलाई 2021 के अनुसार हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में चीन से लाए गए किस फल का फील्ड परीक्षण किया गया? मॉन्क फल का, ठीक है, ये मॉन्क फ्रूट आता है एक, इसका सफल परीक्षण जो है कर लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 20 जुलाई 2021 को पेरू के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो पेड्रो कास्टिलो बने हैं। और 20 जुलाई 2021 को फेडरल बैंक ने ग्राहकों के लिए किस artificial intelligence powered virtual assistant को लॉन्च किया है? तो ये किया है फेडी को। और 21 जुलाई 2021 को यूनेस्को ने मध्य प्रदेश के किन शहरों को ऐतिहासिक शहरी लैंडस्केप परियोजना के लिए चुना है? तो ग्वालियर और ओरछा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 21 जुलाई दो को हॉकी इंडिया ने खिलाड़ियों के लिए किस खिलाड़ी मंच का शुभारंभ किया है? तो हीरोज कनेक्ट का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ 21 जुलाई 2021 के सूचना अनुसार 2032 के ओलंपिक और पैरालंपिक खेलों की मेजबानी किसने जीत ली है? तो ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन शहर ने। और 21 जुलाई 2021 को किन दो देशों उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण के पंद्रहवें संस्करण का आयोजन जो है वो संपन्न हुआ है? तो भारत और नेपाल के बीच। 21 जुलाई 2021 को भारतीय जूनियर जेवलिन थ्रो टीम का कोच किसे नियुक्त किया गया है? तो गुरप्रीत कौर को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ 21 जुलाई 2021 को यूनेस्को ने किस शहर से उनकी प्रतिष्ठित विश्व धरोहर का दर्जा छीन लिया है? तो लिवरपूल इंग्लैंड का एक शहर है, उससे ये दर्जा छीन लिया गया है। 22 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व मस्तिष्क दिवस। और 22 जुलाई 2021 को उत्तर प्रदेश सरकार ने कोरोना से अनाथ हुए बच्चों के लिए किस योजना की शुरुआत की है? तो मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना की शुरुआत की है। 22 जुलाई 2021 को आरबीआई ने किस भुगतान तंत्र को नए कार्ड जारी करने पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये मास्टर कार्ड पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 21 से 22 जुलाई 2021 को किन दो देशों की नौसेनाओं ने पैसेज अभ्यास पैसेक्स में भाग लिया? तो भारतीय नौसेना और यूके की रॉयल नेवी ने। 23 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय प्रसारण दिवस। 23 जुलाई 2021 को कैडेट कुश्ती विश्व चैंपियनशिप 2021 का खिताब किसने जीता है? तो भारतीय पहलवान तनु ने। और 23 जुलाई 2021 को पहली बार देश से बाहर नीट स्नातक परीक्षा 2021 का केंद्र कहाँ खोला गया है? दुबई में। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 23 जुलाई 2021 को फाइजर और बायो एनटेक ने कहाँ में कोविड 19 वैक्सीन उत्पादन करने के लिए समझौता किया है? तो दक्षिण अफ्रीका। 24 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? आयकर दिवस। 24 जुलाई 2021 को टोक्यो ओलंपिक खेलों में भारत के लिए पहला पदक किसने जीता है? तो मीराबाई चानू ने रजत पदक जीता है। उनचास किलोग्राम की कैटेगरी थी 49 किलोग्राम वाली कैटेगरी में जीता है। और इन्होंने कुल जो वेट उठाया था वो उठाया था 202 किलोग्राम भार उठाकर ये जो है सिल्वर मेडल इन्होंने अपने नाम किया है। 24 जुलाई 2021 के अनुसार दुनिया का पहला थ्री प्रिंटेड ब्रिज कहाँ बना है? तो नीदरलैंड्स की राजधानी एम्स्टर्डम में ये बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 24 जुलाई 2021 को हरियाणा राज्य सरकार ने विकास कार्यों से जुड़ी कोई शिकायत या फिर कोई सुझाव देने के लिए किस पोर्टल की शुरुआत की है? तो ग्राम दर्शन पोर्टल की शुरुआत की है। 24 जुलाई 2021 को स्पेस एक्स और नासा ने कहां पर मिशन को लॉन्च करने के लिए एक अनुबंध किया है? तो बृहस्पति के चंद्रमा यूरोपा पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 24 जुलाई 2021 को किस राज्य सरकार ने शिक्षा के क्षेत्र में आपदा प्रबंधन को अनिवार्य विषय बनाने की घोषणा की है? तो ओडिशा सरकार ने। 24 जुलाई 2021 को वर्ष 2019 के लिए दिव्यांग स्पोर्ट्समैन ऑफ the year किसे चुना गया है? तो पैरा शटलर प्रमोद भगत को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 25 जुलाई 2021 को तेलंगाना के किस मंदिर को यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल के रूप में चिन्हित किया गया है? तो काकतीय रुद्रेश्वर रामप्पा मंदिर को। 25 जुलाई 2021 के समय अनुसार या सूचना अनुसार भारत में इथेलॉन, इथेनॉल जो है इसका सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन बन गया है? तो वो बन गया है उत्तर प्रदेश।
25 जुलाई 2021 के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर फार्म कहाँ बनाने की यहाँ पर योजना की गई है? तो ये कहाँ की गई है? इंडोनेशिया में। और 25 जुलाई 2021 को ब्रिटिश सरकार द्वारा अलेक्जेंडर डेलरिम्पल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो वाइस एडमिरल विनय बधवार जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज 26 जुलाई 2021 को कारगिल विजय दिवस की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? तो बाईसवीं। और 26 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो विश्व मैंग्रोव दिवस मनाया गया है। और 26 जुलाई 2021 को केंद्र ने खेलो इंडिया योजना के तहत एथलीटों के प्रशिक्षण के लिए कितने प्रशिक्षण संस्थानों को यहाँ पर मान्यता दे दी है? तो 236। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 26 जुलाई 2021 को हंगरी के बुडापेस्ट में आयोजित विश्व कैडेट चैंपियनशिप 2021 में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो प्रिया मलिक ने। और 26 जुलाई 2021 के अनुसार बांग्लादेश ने किस नाम से अपना खुद का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बनाने की घोषणा की है? तो कौन सा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यहाँ बांग्लादेश अपने नाम से बनाएगा? जोगा जोग, ठीक है, नाम है जोगा जोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 27 जुलाई 2021 को सीआरपीएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो 83 नंबर का। 27 जुलाई 2021 को यूनेस्को द्वारा हड़प्पा कालीन किस नगर को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया? तो गुजरात के धोलावीरा को। और अगला है 27 जुलाई 2021 को मध्य दक्षिण एशिया सम्मेलन 2021 की मेजबानी किसने की है? तो उज्बेकिस्तान। विदेश मंत्री हैं हमारे एस शंकर, जो है एस जयशंकर इसमें शामिल हुए थे। और 27 जुलाई 2021 को ड्रिंक फॉर्म टैप प्रोजेक्ट शुरू करने वाला भारत का पहला शहर कौन बन गया है? तो पुरी, जो कि ओडिशा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 27 जुलाई 2021 को किस देश के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन भारत की दो दिवसीय यात्रा पर रहे? तो अमेरिका के। और यहाँ पर 28 जुलाई 2021 को ओलंपिक में सबसे कम उम्र की स्वर्ण पदक विजेता कौन बन गई है? तो जापान की मोमिजी निशिया बन गई हैं, जो कि तेरह साल की हैं। 28 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाया गया। और 28 जुलाई 2021 को आनुवंशिक रूप से संशोधित गोल्डन राइस के उत्पादन के मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? तो फिलीपींस बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 28 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस। 28 जुलाई 2021 को 24 घंटे गुणवत्तापूर्ण पेयजल उपलब्ध कराने वाला गुणवत्तापूर्ण पेयजल उपलब्ध कराने वाला भारत का पहला शहर कौन बन गया है? तो पुरी बन गया है, जो कि ओडिशा में है। उनतीस जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया गया। और उनतीस जुलाई 2021 को किस राज्य की सरकार ने आयुर्वेद को बढ़ावा देने के लिए देवारण्य योजना बनाई है? तो ये मध्य प्रदेश की सरकार ने बनाई है। अगला क्वेश्चन है, देखिए उनतीस जुलाई 2021 को किस राज्य की सरकार ने मिशन निर्यातक बनो अभियान शुरू किया है? तो राजस्थान की सरकार ने। और तीस जुलाई 2021 को ब्राजील के किस लैंडस्केप गार्डन को यूनेस्को की विश्व धरोहर का दर्जा मिला है? तो सिटियो बुर्ले मार्क्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 30 जुलाई 2021 को अमेरिका ने कहाँ पर 18 साल बाद अपना युद्ध मिशन को समाप्त करने के लिए समझौता किया है? तो इराक में। और 30 जुलाई 2021 को किसने मिस इंडिया यूएसए 2021 का खिताब जीता है? तो मिशिगन की वैदेही डोंगरे ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 30 जुलाई 2021 को किस राज्य की विधानसभा ने अपना पहला खेल विश्वविद्यालय स्थापित करने हेतु एक विधेयक पारित किया है? तो बिहार की। यहाँ पर 31 जुलाई 2021 को ट्रांसजेंडर समुदाय को सरकारी नौकरियों में आरक्षण देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो कर्नाटक बना है। और 31 जुलाई 2021 को आरबीआई ने केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की सरकार को जम्मू कश्मीर बैंक में कितनी हिस्सेदारी की मंजूरी दी है? तो 8.23 प्रतिशत की। 31 जुलाई 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व रेंजर दिवस मनाया गया। एक अगस्त 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस और अंतर्राष्ट्रीय मित्रता दिवस मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 1 अगस्त 2021 को भारत रूस के मध्य किस अभ्यास का बारहवां संस्करण का आयोजन दक्षिणी रूस के वोल्गोग्राड क्षेत्र में शुरू हुआ? तो इंद्र 2021। 1 अगस्त 2021 को टोक्यो ओलंपिक में बैडमिंटन के महिला सिंगल्स में पीवी सिंधु ने कौन सा पदक जीता है? तो कांस्य पदक जीता है, ब्रॉन्ज मेडल जीता है। 1 अगस्त 2021 के अनुसार देश के किस राज्य में जीका वायरस का सबसे पहला मामला सामने आया है? तो महाराष्ट्र के अंदर आया है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो 1 अगस्त 2021 को किस अमेरिकी तैराक ने पाँच में स्वर्ण पदक जीतकर टोक्यो में सबसे सफल तैराक साबित हुए हैं? तो ये हुए हैं सेलेब ड्रेसेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2 अगस्त 2021 को जारी फॉर्च्यून ग्लोबल 500 में किसने कितने भारतीय कंपनियों ने जगह बनाई है? तो सात ने। और 2 अगस्त 2021 को भारतीय नौसेना के उप प्रमुख कौन बने हैं? तो एस एन घारमड़े जी अशोक कुमार की जगह पर। 3 अगस्त 2021 को खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने पैरालंपिक के लिए किस थीम सॉन्ग को लॉन्च किया है? तो कर दे कमाल तू। 4 अगस्त 2021 को नेपाल के किस पूर्व कप्तान ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो पारस खड़का। 3 अगस्त 2021 को हरियाणा सरकार ने 2024 तक बेरोजगारी को हटाने के लिए किस योजना की शुरुआत की है? हर हित स्टोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 3 अगस्त 2021 को दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी केटू के शिखर पर पहुंचने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के पर्वतारोही कौन बने हैं? तो शेहरोज काशिफ बने हैं और ये पाकिस्तानी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 3 अगस्त 2021 को कोविड 19 के खिलाफ 100% वैक्सीनेशन करने वाले भारत के पहले शहर का नाम बताइए, तो वो है भुवनेश्वर। और भुवनेश्वर कहाँ है? उड़ीसा के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 4 अगस्त 2021 को ग्रामीणों को स्वच्छ जल के बारे में जानकारी देने के लिए कहाँ पर पानी माह शुरू किया गया है? तो लद्दाख में। और 4 अगस्त को उड़ान योजना के अंतर्गत किन दो राजधानियों के बीच पहली सीधी विमान सेवा शुरू की गई है? तो इम्फाल और शिलोंग के बीच। 4 अगस्त को किस भारतीय महिला मुक्केबाज ने टोक्यो ओलंपिक में वेल्टरवेट 69 किलोग्राम श्रेणी में कांस्य पदक जीता है? तो लवलीना बोरगोहेन ने। आपको इनका नाम जरूर याद होगा। और 5 अगस्त 2021 को किस राज्य सरकार ने भारत का पहला भूकंप अलर्ट मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो मोबाइल ऐप लॉन्च किया किसने किया है भूकंप अलर्ट? उत्तराखंड की सरकार ने।
पाँच अगस्त को सरकार ने कोरोना से अनाथ होने वाले बच्चों के कितने रुपए के हेल्थ इंश्योरेंस का ऐलान किया है? तो पाँच लाख रुपए के। पाँच अगस्त को किस बैंक को डिजिटल बैंकिंग में नवाचार के लिए वैश्विक विजेता सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो डीबीएस बैंक को। पाँच अगस्त 2021 के अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस समारोह के लिए विशेष अतिथि के रूप में किसे आमंत्रित किया है? तो भारत के ओलंपिक दल को। पाँच अगस्त 2021 को ओडिशा के गोपालपुर के विरासत तट पर कॉल करने वाला पहला भारतीय नौसेना जहाज कौन बना है? तो आईएनएस खंजर बना है। और 5 अगस्त 2021 को टोक्यो ओलंपिक में सत्तावन किलोग्राम फ्री स्टाइल वर्ग में भारतीय पहलवान रवि कुमार दहिया ने कौन सा पदक जीता है? तो रजत पदक जीता है। और देखिए, आपको मैं एक चीज़ और कह देता हूँ, ओलंपिक से जितने भी क्वेश्चन यहाँ बनते हैं ना, वो सारे क्वेश्चन ज़रूर देख के जाइएगा। ये अगस्त वाला जो सेशन है, इसके अंदर ही ओलंपिक गेम्स हुए थे, तो इसीलिए अगस्त वाली जो current affairs मैं अभी पढ़ा रहा हूँ, इसे बहुत ध्यान से देख लीजिए, एक एक क्वेश्चन को नोट कर लीजिए, एग्जाम में पूछे जाएंगे ज़रूर आपके N T P C C B T two में भी और रेलवे ग्रुप डी में तो हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। चलिए चलते हैं अपने क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए, 5 अगस्त 2021 को किस राज्य सरकार को ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पहल के तहत चार स्कॉच पुरस्कार मिले हैं? तो पश्चिम बंगाल को। 6 अगस्त 2016 को कौन सा दिवस मनाया गया? हिरोशिमा दिवस। और 6 अगस्त 2021 को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया है। 6 अगस्त 2021 को भारत ने बांग्लादेश को उपहार में कितनी एम्बुलेंस दिए हैं? तो 30 एम्बुलेंस दिए हैं। 6 अगस्त 2021 को महिला हॉकी का गोल्ड पदक किसने जीता है? तो हॉलैंड ने अर्जेंटीना को हराकर ये पदक जीता है। और 6 अगस्त 2021 को भारतीय प्राणी सर्वेक्षण जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक कौन बनी है? धृति बनर्जी। और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, 7 अगस्त 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो राष्ट्रीय हथकरघा दिवस यहाँ पर मनाया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ, 7 अगस्त 2021 को तमिलनाडु में आयोजित भारत केसरी कुश्ती दंगल किसने जीता है? तो लाभांशु शर्मा ने। और ये लाभांशु शर्मा कहाँ से हैं? उत्तराखंड से हैं। 7 अगस्त 2021 को भारत का पहला हार्ट फेलियर बायोबैंक कहाँ शुरू किया गया है? तो केरल के, यहाँ पर केरल के ये S C T I M S T में यह शुरू किया गया है। और अगला है 7 अगस्त 2021 को टोक्यो ओलंपिक में पैंसठ किलोग्राम फ्री स्टाइल स्पर्धा में भारतीय पहलवान बजरंग पुनिया ने कौन सा पदक जीता है? तो कांस्य पदक जीता है, ब्रॉन्ज मेडल जीता है। 7 अगस्त 2021 को टोक्यो ओलंपिक में भाला फेंक स्पर्धा में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक हासिल किया है? तो स्वर्ण पदक हासिल किया है। सभी लोगों को याद होगा ये कि नीरज चोपड़ा जी ने जो है जेवलिन थ्रो के अंदर, देखिए जेवलिन थ्रो भी ध्यान रखिएगा क्योंकि एग्जाम में कई बार इंग्लिश में भी आ जाता है, वो हिंदी में भी जेवलिन थ्रो ही लिखा हुआ आ जाता है, तो इसलिए दोनों शब्द आपको ध्यान रहने चाहिए। अगला क्वेश्चन है यहाँ, 7 अगस्त 2021 को केंद्र सरकार ने किस सिंगल डोज कोविड 19 वैक्सीन को देश में आपातकालीन मंजूरी दे दी है? तो जॉनसन एंड जॉनसन को। 7 अगस्त 2021 को केंद्र सरकार ने किस संस्थान को ड्रोन के उपयोग की अनुमति दी है? राष्ट्रीय विज्ञान शिक्षा और अनुसंधान अनुसंधान संस्थान भुवनेश्वर को।
8 अगस्त 2021 को पूरे भारत में भारत छोड़ो आंदोलन या अगस्त क्रांति दिन की कौन सी वर्षगांठ यहाँ पर मनाई गई है? तो 79 नंबर की। 8 अगस्त 2021 को संपन्न टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो सात पदक जीते हैं, एक स्वर्ण जीता है, दो रजत जीते हैं और चार कांस्य पदक जीते हैं। 8 अगस्त 2021 को किन दो देशों के बीच नौसैनिक अभ्यास जायद तलवार 2021 अबू धाबी के तट पर आयोजित किया गया? तो भारत और यूएई के बीच। नेक्स्ट है यहाँ 8 अगस्त 2021 को वर्ष 2021-22 से राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो कर्नाटक बन गया है। 8 अगस्त को किस विमान सेवा कंपनी ने नीरज चोपड़ा को एक वर्ष की अवधि के लिए मुफ्त टिकट देने की घोषणा की है? तो इंडिगो ने। 9 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया गया था? तो नागासाकी दिवस और विश्व आदिवासी दिवस मनाया गया था। 9 अगस्त को चर्चित तूफान ल्यूपिट किस देश से संबंधित है? तो जापान से। 9 अगस्त को किस खेल से संबंधित पूर्व भारतीय खिलाड़ी गोपाल भेंगड़ा का पिछहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो हॉकी। 9 अगस्त को किस ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाज को तत्काल प्रभाव से अफगानिस्तान क्रिकेट टीम का गेंदबाजी कोच बनाया गया है? तो शॉन टेट को। और 9 अगस्त को टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले तीसरे गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो जेम्स एंडरसन बन गए हैं। और 9 अगस्त को बच्चों को स्वस्थ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराने के लिए यूनिसेफ इंडिया ने किसके साथ समझौता किया है? तो फेसबुक के साथ। और 9 अगस्त को 127वें संविधान संशोधन विधेयक को लोकसभा में पेश किया गया, इसमें किस बारे में प्रावधान है? तो राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा अन्य पिछड़ा वर्गों की अपनी सूची बनाने के अधिकार से इसमें वर्णन किया गया है। तो ध्यान रखिएगा एक सौ सत्तावन, एक सौ सत्ताईसवें संविधान संशोधन को यहाँ पर इसे लाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 10 अगस्त 2021 को कौन सा दिवस यहाँ मनाया गया? तो विश्व जैव ईंधन दिवस तथा विश्व शेर दिवस जो है 10 अगस्त को मनाया गया। 10 अगस्त 2021 को किस राज्य की सरकार ने IT क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए राजीव गांधी पुरस्कार की घोषणा की है? तो महाराष्ट्र की सरकार ने। 10 अगस्त को भारतीय कुश्ती महासंघ डब्ल्यूएफआई ने किस स्टार पहलवान को अस्थायी रूप से निलंबित कर दिया है? तो विनेश फोगाट जी को। 10 अगस्त को बीसीसीआई की जूनियर राष्ट्रीय चयन समिति के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो श्रीधरन शरत बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 10 अगस्त 2021 को भारतीय एथलेटिक्स महासंघ प्रतिवर्ष 7 अगस्त को किस दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो भाला फेंक के रूप में ये घोषणा की गई है कि भाला फेंक दिवस के रूप में 7 अगस्त को मनाया जाएगा, क्योंकि 7 अगस्त को नीरज चोपड़ा ने भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता है। 10 अगस्त को वायुसेना ने कहां पर दुनिया का सबसे ऊंचा mobile air traffic control tower का निर्माण किया है? तो लद्दाख के न्योमा में। और 11 अगस्त को शहरी क्षेत्र में वन संसाधन अधिकारों को मान्यता देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो छत्तीसगढ़ बन गया है। और 11 अगस्त को जारी हाउ से फ्रेश की वर्ष 2020 की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन बन गया है? तो चीन का होटन शहर बन गया है और दूसरा बन गया है गाजियाबाद उत्तर प्रदेश का। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 11 अगस्त को लंदन में राष्ट्रीय सचिवालय द्वारा जारी नए वैश्विक युवा विकास सूचकांक 2020 में भारत किस स्थान पर है? तो 122वें नंबर पर है। 11 अगस्त को उत्तर प्रदेश सरकार ने 1925 में हुए काकोरी कांड का नाम बदलकर क्या रखा है? तो काकोरी ट्रेन एक्शन रखा है। 11 अगस्त को किस बैंक ने आमिर खान और अभिनेत्री कियारा आडवाणी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ने। और 11 अगस्त को न्यूयॉर्क की लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन बनी है? तो कैथी होचुल बनी है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 11 अगस्त को वन धन योजना के तहत नागालैंड के कितने राष्ट्रीय पुरस्कार जीते हैं? तो नागालैंड ने कितने राष्ट्रीय पुरस्कार जीते हैं? तो सात पुरस्कार जीते हैं वन धन योजना के तहत। और 11 अगस्त को ही भारतीय पैरालंपिक समिति ने टोक्यो पैरालंपिक खेल 2020 के प्रसारण का अधिकार किसे प्रदान किया है? तो यूरो स्पोर्ट इंडिया को। और 12 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस यहाँ पर मनाया गया। अब आपको कमेंट बॉक्स में बनाना है, बताना है कि राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है। तो भारत का जो राष्ट्रीय युवा दिवस है वो कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय तो कब मनाया जाता है? बारह अगस्त को। बारह अगस्त को खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने कितने राष्ट्रीय युवा पुरस्कार प्रदान किए? तो 22। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 12 अगस्त को किस राज्य सरकार ने अगले वर्ष से राजा राजा चोलान की जयंती मनाए जाने की घोषणा की है? तो तमिलनाडु सरकार ने। 12 अगस्त को देश की पहली water city, water plus city है, वाटर प्लस सिटी होने का गौरव किसने हासिल किया है? तो इंदौर ने। 12 अगस्त को भारत के छत्तीसगढ़ से पहली बार निर्जलित महुआ के फूल की एक खेप किस देश को निर्यात की गई है? तो फ्रांस को। 12 अगस्त 2021 को इसरो ने G S L V F ten rocket से किस उपग्रह का प्रक्षेपण किया जो इंजन में खराबी के कारण असफल रहा? तो E O S zero three. Next question है, 12 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व हाथी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस। 13 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व अंगदान दिवस मनाया गया। 13 अगस्त को आरबीआई ने डिजिटल बैंकिंग धोखाधड़ी के खिलाफ जन जागरूकता अभियान के लिए किसे अनुबंधित किया है? तो नीरज चोपड़ा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 13 अगस्त 2021 को राष्ट्रीय औषधि मूल्य निर्धारण प्राधिकरण एनपीपीए का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो कमलेश कुमार पंत जी को। और 13 अगस्त 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के गांधीनगर में किस वाहन नीति का शुभारंभ किया है? तो वाहन स्क्रैप नीति का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 13 अगस्त 2021 को भारतीय नौसेना और रॉयल सऊदी नेवल फोर्स के बीच कौन सा तीन दिवसीय पहला द्विपक्षीय अभ्यास अल जुबैल तट पर शुरू हुआ है? तो अल मोहिद अल हिंदी। और 13 अगस्त 2021 को हिमाचल प्रदेश ने कृषि उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए सेब की पाँच किस्मों का निर्यात किस देश को किया है? तो बहरीन को। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 14 अगस्त 2021 को सिंगापुर में भारतीय नौसेना ने अमेरिकी नौसेना के नेतृत्व करने वाले किस बहुराष्ट्रीय अभ्यास में भाग लिया है? तो सी कैट के अंदर। 15 अगस्त 2021 को खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने किस व्यक्ति को राष्ट्रीय युवा पुरस्कार प्रदान किया? तो मोहम्मद आजम को।
और 15 अगस्त 2021 से सेना उपाध्यक्ष लेफ्टिनेंट जनरल चंडी प्रसाद मोहंती पाँच दिनों के लिए किस देश की यात्रा पर हैं? तो अमेरिका की। 15 अगस्त 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कौन से दो नारे दिए? छोटा किसान बने देश की शान, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, ये नारे दिए हैं। और अगला है क्वेश्चन, 15 अगस्त 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किन तीन योजनाओं की घोषणा की? राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन, प्रधानमंत्री गतिशक्ति योजना और सैनिक स्कूलों में लड़कियों की शिक्षा। 15 अगस्त 2021 को पीएम मोदी ने दो वर्ष के भीतर कितने वंदे भारत ट्रेनें शुरू करने की घोषणा की है? तो पिछहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 15 अगस्त 2021 को पीएम मोदी ने कब तक भारत को ऊर्जा स्वतंत्र बनाने का लक्ष्य रखा है? तो वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक। 15 अगस्त 2021 को भारत पिछहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस को चिन्हित करने के लिए किस महोत्सव के रूप में मना रहा है? तो आज़ादी का अमृत महोत्सव, आज़ादी का अमृत महोत्सव। 15 अगस्त 2021 को पिछहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर दिव्यांगजनों के लिए किस अभियान की शुरुआत की गई? तो ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम की। 15 अगस्त 2021 को पोलैंड में संपन्न विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप भारत ने कुल कितने पदक जीते? तो इसमें 15 पदक जीते, 8 स्वर्ण जीते हैं, 2 रजत जीते हैं और 5 कांस्य पदक जीते हैं। 16 अगस्त 2021 को एचसीएल ने फाउंडेशन के कारीगरों को सशक्त बनाने के लिए किस नाम से पोर्टल लॉन्च किया है? तो माई ई हार्ट। 16 अगस्त 2021 को डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने मवेशियों के देशी नस्लों के शुद्ध किस्मों के लिए किस नाम से भारत की पहली मवेशी जीनोम चिप जारी की है? तो इंडी गऊ, ठीक है, इंडी गऊ। 16 अगस्त 2021 को डब्ल्यू एच ओ ने किस नाम से एक नया सलाहकार समूह का गठन किया है? तो सागो। 16 अगस्त 2021 को सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन बन गया है? तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, जो कि असम में है। 16 अगस्त 2021 को भारत की पहली ड्रोन फॉरेंसिक प्रयोगशाला एवं अनुसंधान केंद्र कहाँ पर शुरू हुआ है? तो तिरुवनंत केरल में। और 16 अगस्त 2021 को किस केंद्र शासित राज्य ने, या केंद्र शासित राज्य नहीं होगा, केंद्र शासित प्रदेश यहाँ पर या राज्य आप कह सकते हो इसे, अपना कानूनी हस्तांतरण दिवस डे ज्यूर मनाया गया है? तो तिरुवनंतपुरम केरल ने। तो केरल क्या है? हमारा राज्य है, केंद्र शासित प्रदेश नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। 17 अगस्त 2021 को जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल ने परियोजनाओं की प्रगति की निगरानी के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो कौन सा ऐप लॉन्च किया है? प्रूफ। 18 अगस्त 2021 को उत्तराखंड महिला एवं बाल विकास की एम्बेसडर कौन बनी है? तो हॉकी स्टार वंदना कटारिया। 18 अगस्त से किन दो देशों के नौसेना के बीच फारस की खाड़ी में एक संयुक्त अभ्यास शुरू हुआ है? तो भारत और बहरीन। 18 अगस्त 2021 को यूरोप के फुटबॉलर लियोनेल मेसी 21 साल बाद बार्सिलोना छोड़ने के बाद किसमें शामिल हो गए हैं? तो पेरिस सेंट जर्मेन में। 18 अगस्त 2021 को स्मार्ट हेल्थ कार्ड जारी करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? तो ओडिशा बन गया है स्मार्ट हेल्थ कार्ड जारी करने वाला पहला राज्य। 18 अगस्त 2021 को किस वर्ष तक 6 लाख गांवों को इंटरनेट कनेक्टिविटी से जोड़ दिए जाने की घोषणा की गई है? तो 2024 तक।
18 अगस्त 2021 को किस राज्य सरकार ने राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना शुरू की है? तो छत्तीसगढ़ ने। और 18 अगस्त को किस राज्य सरकार ने 18वीं सदी के स्वतंत्रता सेनानी सांगोली रायन्ना की जयंती का आयोजन किया है? तो कर्नाटक। 18 अगस्त को किस राज्य सरकार ने अगले 10 वर्षों तक भारतीय हॉकी टीम को संरक्षण देने की घोषणा की है? तो ओडिशा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 18 अगस्त को किस राज्य सरकार ने किसानों के लिए ई फसल सर्वेक्षण पहल शुरू की है? तो महाराष्ट्र सरकार ने। 18 अगस्त को विश्व एथलेटिक्स you twenty championship कहाँ शुरू हुई है? तो केन्या के अंदर। और 19 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो विश्व मानवतावादी दिवस। 19 अगस्त को किस समाल स्मॉल, ये समाल नहीं होगा, ये स्मॉल होगा, ठीक है, ऐसे ऐसे लिख लीजिएगा। तो किस स्मॉल फाइनेंस बैंक ने मेगा ब्रांड अभियान बदलाव हमसे है शुरू किया है? तो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ने। और अभी थोड़ी देर पहले आपको इसके हमने ब्रांड एम्बेसडर भी बनाए थे, बताए थे, तो वो भी आप बताइएगा। अगला है यहाँ पर 19 अगस्त 2021 को यहाँ जायर अल बहार अभ्यास 2021 का दूसरा संस्करण भारत और किस देश के बीच आयोजित हुआ है? तो कतर। और 19 अगस्त को किस राज्य सरकार ने शब्द गोरखधंधा के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगाया? तो हरियाणा। 20 अगस्त 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो अक्षय ऊर्जा दिवस। और 20 अगस्त को उत्तर प्रदेश सरकार ने किस शहर का नाम बदलकर हरिगढ़ रखने का प्रस्ताव रखा है? तो हरिगढ़ किसका नाम रख देंगे यहाँ पर? अलीगढ़ का नाम बदलकर हरिगढ़ रखने का प्रस्ताव किया गया है। 20 अगस्त 2021 को किस राज्य सरकार ने कारीगरों और बुनकरों के लिए कारखंडर योजना का अनावरण किया है? तो जम्मू कश्मीर। 20 अगस्त 2021 को देश के पहले स्मॉग टावर का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो दिल्ली में। 20 अगस्त 2021 की रिपोर्ट के अनुसार क्रिप्टो अपनाने के मामले में दुनिया का दूसरा देश कौन सा है? तो भारत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा 21 अगस्त 2021 को उत्तर प्रदेश में किस विश्वविद्यालय का नाम बदला गया है? तो सहारनपुर विश्वविद्यालय का नाम बदला गया है। 22 अगस्त 2021 को एनटीपीसी ने कहाँ में, कहाँ पर सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पीवी प्रोजेक्ट जो है बनाया है? तो आंध्र प्रदेश में बनाया है। और 22 अगस्त को किस राज्य में पहला अल्कोहल म्यूजियम खुला है? तो अल्कोहल म्यूजियम कहाँ पर खुला है? गोवा के अंदर खुला है। 22 अगस्त को भारत के सबसे अधिक ऊंचाई वाले हर्बल गार्डन सेटअप का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया है उत्तराखंड में। और 22 अगस्त को जारी हरून ग्लोबल 500 की सबसे मूल्यवान कंपनियों की लिस्ट में किसे शीर्ष पर रखा गया है? तो एप्पल को। और 22 अगस्त को यू ट्वेंटी एथलेटिक्स चैंपियनशिप में अमित खत्री ने कौन सा पदक जीता है? तो रजत पदक जीता है। 22 अगस्त 2021 को किसने बच्चों पर केंद्रित क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स जारी किया है? तो यूनिसेफ ने। और 23 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो दास व्यापार और उनके उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 23 अगस्त को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने आजीविका सहायता योजना शुरू की है? तो मणिपुर के। 23 अगस्त को किसने ए ए फर्स्ट सक्षम चैटबॉट ऊर्जा लॉन्च किया है? तो बीपीसीएल ने। और 23 अगस्त को कौन सा घरेलू पेय ब्रांड पैरालंपिक खेलों का आधिकारिक भागीदार बना है? तो थम्स अप। 23 अगस्त को कहाँ में, कहाँ पर एक सड़क का नाम कल्याण सिंह के नाम पर रखने की घोषणा की गई है? तो अयोध्या में। 24 अगस्त को जारी सीएसई के पारदर्शिता इंडेक्स में किस राज्य के प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को पहला स्थान मिला है? तो ओडिशा के।
और 24 अगस्त को किसके द्वारा विकसित युक्त धारा पोर्टल, युक्त धारा पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो इसरो तथा ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। 24 अगस्त को किस आईआईटी ने पहला स्वदेशी मोटर चालित व्हीलचेयर नियोबोल्ट विकसित किया है? तो आईआईटी मद्रास ने। 24 अगस्त को दिल्ली सरकार ने आदर्श नगर स्थित राजकीय बाल विद्यालय का नाम किस ओलंपिक पदक विजेता के नाम पर रखा है? तो रवि कुमार दहिया के नाम पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 24 अगस्त 2021 को जारी सूचना के अनुसार विश्व आर्थिक मंच का सतत विकास प्रभाव शिखर सम्मेलन 2021 कहां पर होगा? तो जेनेवा स्विट्जरलैंड में होगा। 24 अगस्त को टोक्यो पैरालंपिक 2020 के उद्घाटन समारोह में भारत का ध्वजवाहक किसे बनाया गया है? तो टेकचंद को बनाया गया। 25 अगस्त 2021 को भारत सरकार ने अफगानिस्तान में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया? तो ऑपरेशन देवी शक्ति। 25 अगस्त 2021 को वांचुआ महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो असम के अंदर मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 25 अगस्त 2021 को जारी ईआईयू के सेफ सिटीज इंडेक्स 2021 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो कोपेनहेगन शीर्ष पर रहा है। 25 अगस्त 2021 को सहकारिता मंत्रालय के संयुक्त सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अभय कुमार सिंह जी को। 25 अगस्त 2021 के अनुसार दुनिया का सबसे ऊंचा और सबसे बड़ा ऑब्जर्वेशन व्हील जो है ये कहाँ पर खुलेगा? तो ये आपका खुलेगा दुबई के अंदर। कहाँ पर खुलेगा? ये दुबई के अंदर खुलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा कि 26 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 26 अगस्त 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? इंटरनेशनल डॉग डे मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है 26 अगस्त को पांचवा संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास काजिंद 21 भारत और किस देश के बीच आयोजित किया गया? तो कजाकिस्तान और भारत के बीच। 26 अगस्त 2021 को मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने के लिए कहां विशेष अदालत की स्थापना हुई थी? तो ये हुई थी दुबई के अंदर। 26 अगस्त को भारत ने किस देश को 40 जीवन रक्षक एम्बुलेंस उपहार में दी हैं? तो बांग्लादेश को। 26 अगस्त को किस मंत्रालय ने सुजलम अभियान शुरू किया है? तो जल शक्ति मंत्रालय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो 26 अगस्त को किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए मिशन वात्सल्य शुरू किया है? तो महाराष्ट्र की सरकार ने। 26 अगस्त को किस देश ने स्वदेशी रॉकेट सिस्टम फतेह फर्स्ट का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो पाकिस्तान ने। 26 अगस्त को किस कंपनी ने हॉरिजन वर्क रूम्स का नामक एक ऐप जो है वो लॉन्च किया है? तो फेसबुक ने। 27 अगस्त को ब्रिक्स के कृषि मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता किसने की है? तो नरेंद्र सिंह तोमर ने की है। और 27 अगस्त को दिल्ली सरकार ने देश का मेंटर्स कार्यक्रम के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो सोनू सूद को। और 27 अगस्त 2021 को किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय सैन्य तकनीकी फोरम आर्मी 2021 का आयोजन किया है? तो रूस ने। और 27 अगस्त को किस राज्य सरकार ने पहला हस्तशिल्प पार्क बनाने की घोषणा की है? तो उत्तर प्रदेश की सरकार ने। 28 अगस्त को मानसिक स्वास्थ्य हेल्पलाइन सुकून का उद्घाटन कहां पर किया गया है? ये किया गया है जम्मू कश्मीर के अंदर। और 28 अगस्त को बार्सिलोना ओपन शतरंज खिताब किसने जीता है? तो एसपी सेतुरमन ने। 28 अगस्त को नाबार्ड और नैब फाउंडेशन द्वारा शुरू की गई परियोजना माई पैड माई राइट कहाँ में ये शुरू किया गया? तो किल्ला गांव जो कि त्रिपुरा में है।
और 28 अगस्त को किस राज्य सरकार ने इलेक्ट्रिक वाहनों की नई नीति को मंजूरी दी है? तो ये दी है ओडिशा ने। और 28 अगस्त 2021 को कहाँ पर शहीद बुआ दत्ता के नाम पर एक स्कूल का नाम रखा गया है? तो ये रखा गया है जम्मू कश्मीर के अंदर। 29 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया। 29 अगस्त 2021 को 100 प्रतिशत वयस्क आबादी को वैक्सीन लगाने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो हिमाचल प्रदेश। 29 अगस्त 2021 को फिट इंडिया ऐप किसने लॉन्च किया है? तो अनुराग ठाकुर ने। और 29 अगस्त को टी ट्वेंटी क्रिकेट में सात विकेट लेने वाली पहली खिलाड़ी कौन बनी है? तो फ्रेडरिक ओवरडिक बनी है। उनतीस अगस्त को कहाँ पर विश्व का सबसे ऊँचा सिनेमाघर स्थापित किया गया है? तो लद्दाख में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 29 अगस्त को किस राज्य सरकार ने भारतीय कुश्ती को 2032 ओलंपिक तक गोद लिया है? तो उत्तर प्रदेश ने। 29 अगस्त को निषाद कुमार ने टोक्यो पैरालंपिक में हाई जंप में कौन सा पदक जीता है? तो रजत पदक जीता है। 29 अगस्त को संपन्न मालाबार 2021 संयुक्त सैन्य अभ्यास में किन देशों ने भाग लिया है? तो भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान ने इसमें भाग लिया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 30 अगस्त 2021 को किस देश ने अफगानिस्तान से अपने आखिरी सैनिक मेजर जनरल क्रिस डोनह्यू सहित सभी सैनिकों को वापसी कर 20 साल की सैन्य उपस्थिति समाप्त कर दी है? तो अमेरिका ने। और 31 अगस्त को भारतीय मुक्केबाज रोहित चमोली ने एशियाई जूनियर चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है, गोल्ड मेडल जीता है। इकतीस अगस्त को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने पुणे के सेना खेल संस्थान का नाम बदलकर क्या रखा है? तो नीरज चोपड़ा स्टेडियम रखा है। और 31 अगस्त को टोक्यो पैरालंपिक में भाला फेंक में भारत के सुमित अंतिल ने कौन सा पदक जीता है? तो उन्होंने भी यहाँ पर गोल्ड मेडल जीता है। इकतीस अगस्त 2021 को किस संस्था ने पेपरलेस समाधान के लिए आनंदा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो भारतीय जीवन बीमा निगम ने। 31 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अफ्रीकी मूल के लोगों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस है। 31 अगस्त को दुनिया की सबसे ऊँची सड़क का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो लद्दाख में। और ये कहाँ से? लेह से पैंगोंग झील तक ये जाती है सड़क। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 31 अगस्त को किस राज्य सरकार ने चिक्कमगलुरु में मसाला पार्क स्थापित करने की घोषणा की है? तो कर्नाटक की सरकार ने। 31 अगस्त को किस देश ने फाइजर के टीके से पहली मृत्यु की सूचना दी है? तो न्यूजीलैंड ने। 31 अगस्त को अवनी लेखारा को किस राज्य सरकार ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो राजस्थान ने। और आपको पता होना चाहिए कि जो अवनी लेखारा जी हैं ये राजस्थान के जयपुर से बिलोंग करती हैं। 31 अगस्त 2021 को किसके द्वारा विकसित ई गोपाला एप्लीकेशन का वेब संस्करण लॉन्च किया गया? तो राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड। 31 अगस्त को प्रो कबड्डी लीग में सबसे महँगे बिकने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो प्रदीप नरवाल। और 31 अगस्त को राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला दूसरा राज्य कौन बना है? तो ये बना है मध्य प्रदेश। और 1 सितंबर 2021 को किस राज्य की कैबिनेट ने बेरोजगार युवाओं के लिए मेरा काम मेरा मान योजना की घोषणा की है? तो पंजाब कैबिनेट ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, 1 सितंबर को जारी सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश एशिया का हथियारों का सबसे बड़ा आयातक बना है? तो भारत बना है। एक सितंबर 2021 को किस बैंक ने डल झील पर एक तैरता हुआ एटीएम खोला है? तो एसबीआई ने। एक सितंबर 2021 को सबरना रॉय ने टाइम्स एक्सीलेंस अवार्ड 2021 जीता है। वे कौन है? तो वो हैं एक लेखक। एक सितंबर 2021 को इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र के नए निदेशक कौन बने हैं? तो बी वेंकट रमन इसके नए निदेशक बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ कि 2 सितंबर 2021 को किस राज्य के राजीव गांधी ओरंग राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर ओरांग राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया है? तो असम के। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, 3 सितंबर को सबसे ज्यादा गोल करने वाले फुटबॉल खिलाड़ी कौन बने हैं? तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो बने हैं। और 3 सितंबर 2021 को इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला सीएमडी के रूप में कौन नियुक्त हुई हैं? तो वर्तिका शुक्ला जी। 3 सितंबर 2021 को किस स्पेस एजेंसी के मार्क्स रोवर ने वापसी के लिए पत्थर का पहला नमूना प्राप्त किया है? तो नासा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर 3 सितंबर 2021 को की गई घोषणा के अनुसार बारहवें डिफेंस एक्सपो 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो गांधीनगर गुजरात में किया जाएगा। और 3 सितंबर 2021 को दो पैरालंपिक मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट कौन बन गई हैं? तो अवनी लेखारा बन गई हैं। 3 सितंबर 2021 को टोक्यो पैरालंपिक में अवनी लेखारा ने किस स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है? तो 50 metre rifle pre position S H one में इन्होंने ये जीता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा यहाँ कि 4 सितंबर 2021 को किसने digital skilling programme spring board launch किया है? तो इन्फोसिस ने। 5 सितंबर 2021 को किस राज्य सरकार ने योद्धा बने अभियान शुरू किया है? तो केरल ने। 5 सितंबर 2021 को किनके जन्म दिवस पर देश भर में शिक्षक दिवस मनाया गया? तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन। और 5 सितंबर 2021 को किस मंत्रालय द्वारा वाई ब्रेक या योग ब्रेक ऐप लॉन्च किया गया? तो आयुष मंत्रालय के द्वारा, सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ 5 सितंबर 2021 को किस राज्य में कार्बी आंगलोंग समझौता हुआ है? तो असम। 5 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस। और 5 सितंबर को असम के किस वन्यजीव अभ्यारण्य के क्षेत्र को पर्यावरण के प्रति संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया गया है? तो दीपोर बील वन्यजीव अभ्यारण्य को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ 5 सितंबर 2021 को समुद्री सहयोग बढ़ाने हेतु भारत और अल्जीरिया के मध्य आयोजित पहले नौसैनिक अभ्यास में भारत के किस जहाज ने भाग लिया है? तो आईएनएस तबर ने। 5 सितंबर को किस राज्य में अब तक के पहले इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन की आधारशिला रखी गई है? तो ये रखी गई है मेघालय में। और 5 सितंबर को किस पेमेंट प्लेटफॉर्म में फॉलो पेमेंट डिस्टेंसिंग अभियान शुरू किया है? तो रुपए के अंदर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 5 सितंबर को किस कंपनी ने association for talent development ATD 2021 best award जीता है? तो पावर ग्रिड ने। 5 सितंबर को संपन्न टोक्यो पैरालंपिक 2020 के समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन थी? तो अवनी लेखारा थी। और 5 सितंबर को संपन्न टोक्यो पैरालंपिक खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो 19 पदक यहाँ पर भारत ने अपनी झोली में डाले। और 6 सितंबर 2021 को चीन, पाकिस्तान, थाईलैंड और कौन सा देश है जो मिलकर साझा भाग्य 2021 सैन्य अभियान जिन्होंने शुरू किया? तो ये अगला देश कौन सा है? मंगोलिया है। ठीक है, इन सभी को ध्यान रखिएगा।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, 6 सितंबर 2021 को लवलीना बोरगोहेन किस राज्य के समग्र शिक्षा अभियान की ब्रांड एम्बेसडर बनी है? तो असम की। और 6 सितंबर 2021 के घोषणा के अनुसार कहाँ के विलो क्रिकेट बैट को भौगोलिक संकेत जीआई टैग यहाँ पर दिया जाएगा? तो यहाँ पर कश्मीर का, कश्मीर विलो का बैट। जैसे आप अगर आपने क्रिकेट खेला हो कभी तो आपको अच्छे से पता होगा कि कश्मीर विलो जो है इंडिया में काफ़ी ज़्यादा जो है सेल आउट होता है, काफ़ी ज़्यादा ये बिकता है कश्मीर विलो का बैट। 7 सितंबर 2021 को किस देश की निर्माण फर्म ने फूलों की खुशबू वाला डामर बनाया है? तो पोलैंड ने। और डामर किस यूज आता है ये आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। 7 सितंबर को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने go to hills 2.0 outreach अभियान शुरू किया है? तो मणिपुर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, 7 सितंबर 2021 को किस देश ने स्वतंत्रता दिवस मनाया है? तो ब्राजील ने। और यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, 7 सितंबर को, 7 सितंबर को किस राज्य में भारत का पहला डुडोंग संरक्षण रिजर्व स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो तमिलनाडु के अंदर। 7 सितंबर को भारत का पहला जैव ईंट आधारित भवन कहां पर शुरू हुआ है? तो आईआईटी हैदराबाद में। और 7 सितंबर को बिटकॉइन को राष्ट्रीय मुद्रा बनाने वाला पहला देश कौन बना है? तो अल सल्वाडोर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, 8 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया गया। 8 सितंबर को किस राज्य ने वतन प्रेम योजना शुरू की है? ध्यान रखिएगा, वतन प्रेम योजना किससे संबंधित है ये भी पूछा जा सकता है, तो गुजरात से। 8 सितंबर को तालिबान ने अफगानिस्तान में किसे अपना नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया है? तो मुल्ला हसन अखुंद को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 8 सितंबर को किस राज्य सरकार ने रजनीश कुमार को अपना आर्थिक सलाहकार नियुक्त किया है? तो आंध्र प्रदेश। 8 सितंबर को 2 साल के बच्चों को कोरोना वैक्सीन लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? तो क्यूबा बन गया है। और 8 सितंबर को कछुआ संरक्षण में किस भारतीय जीव विज्ञानी ने ग्लोबल अवार्ड जीता है? तो शैलेंद्र सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, 8 सितंबर को टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो जसप्रीत बुमराह बन गए हैं। 8 सितंबर को किसे सातवां Yamin Hazarika women of substance award मिला है? तो नमिता गोखले को। 9 सितंबर को गत वर्ष 2021 के international young eco hero award से किसे सम्मानित किया गया? तो अयान शंकटा मुंबई को। और 9 सितंबर 2021 को भारतीय सेना किस भाग में आयोजित बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास जापाट 2021 में भाग लिया है? तो रूस के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, 9 सितंबर को किस राज्य सरकार ने पेड़ों को बचाने के लिए प्राण वायु देवता पेंशन योजना शुरू की है? तो ये की है हरियाणा ने। 9 सितंबर को किस शहर में भारत का सबसे ऊंचा वायु शोधक यंत्र लगा है? तो सबसे ऊंचा वायु शोधक यंत्र कहां पर लगा है ये यंत्र? चंडीगढ़ के अंदर। 9 सितंबर को मनाए गए हिमालय दिवस का थीम क्या है? तो हिमालय दिवस का थीम क्या है? हिमालय का योगदान हमारी जिम्मेदारियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, 9 सितंबर को सुब्रमण्यम भारती की पुण्यतिथि को तमिलनाडु में किस दिवस के रूप में घोषित किया गया है? तो महाकवि दिवस के रूप में। 9 सितंबर 2021 को विश्व का सबसे बड़ा कार्बन डाइऑक्साइड कैप्चरिंग प्लांट कहां पर शुरू हुआ है? तो ये हुआ है आइसलैंड के अंदर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 10 सितंबर 2021 को ड्रोन से वैक्सीन आपूर्ति का परीक्षण करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो तेलंगाना बना है। और 11 सितंबर को किस राज्य सरकार ने कोविड के प्रसार का आकलन करने के लिए सरोप्रवलेंस अध्ययन शुरू किया है? तो केरल ने। 11 सितंबर 2021 को देबो ज्योति मिश्रा ने किस देश में सर्वश्रेष्ठ संगीत निर्देशक का पुरस्कार जीता है? तो स्पेन। और 11 सितंबर को किस राज्य में नुआखाई उत्सव मनाया गया है? तो ओडिशा के अंदर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 11 सितंबर को डेनमार्क और तमिलनाडु ने किस खाड़ी में ऊर्जा द्वीप बनाने की योजना बनाई है? तो मन्नार की खाड़ी में। और 11 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस। 11 सितंबर को आई रिपोर्ट के अनुसार जुलाई 2021 में भारत का औद्योगिक उत्पादन कितने प्रतिशत बढ़ा है? तो 11.5 प्रतिशत। 11 सितंबर को पीएम मोदी ने कहां पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अत्याधुनिक सरदार धाम भवन का उद्घाटन किया? तो अहमदाबाद के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 12 सितंबर को किस मंत्रालय ने बुजुर्गों की बात देश के साथ कार्यक्रम शुरू किया है? तो संस्कृति मंत्रालय ने। 12 सितंबर 2021 को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 के लिए किसे भारतीय टीम का मेंटर नियुक्त किया गया है? तो महेंद्र सिंह धोनी को। और 12 सितंबर को राष्ट्रपति कोविंद ने कहां पर भारतीय नौसेना उड्डयन को प्रेसिडेंट कलर अवार्ड से सम्मानित किया? तो आईएनएस हंसा, और ये कहां पर स्थित है? गोवा में। 12 सितंबर 2021 को किस भारतीय मूल के ऑस्ट्रेलियाई नागरिक को ऑस्ट्रेलिया सुप्रीम कोर्ट का जज नियुक्त किया गया? तो हेमंत धनजी को। ठीक है, क्या नाम है? हेमंत धनजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 12 सितंबर 2021 को यूनाइटेड स्टेट्स के विशेषज्ञों ने किस महाद्वीप पर सबसे पुरानी बर्फ की खोज शुरू कर दी है? तो अंटार्कटिका पर। और 12 सितंबर 2021 को कहाँ पर नवजात शिशुओं के लिए पंजाब का पहला ब्रेस्ट मिल्क पंप खोला गया है? ये देखिए बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, पहला ब्रेस्ट मिल्क पंप कहाँ खोला गया है? लुधियाना में। 13 सितंबर 2021 को कहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा रक्त परीक्षण केंद्र शुरू किया गया है? तो ये ब्रिटेन में शुरू किया गया है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 14 सितंबर 2021 को किस राज्य सरकार ने सरकारी नौकरियों में महिलाओं के आरक्षण को 30 प्रतिशत से बढ़ाकर 40 प्रतिशत किया है? तो ये किया है तमिलनाडु की सरकार ने। 15 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस। 15 सितंबर को प्रतिष्ठित राजभाषा कीर्ति पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो राष्ट्रीय खनिज विकास निगम लिमिटेड को। और 15 सितंबर को किसे दुबई का गोल्डन वीजा मिला है? तो बोनी कपूर को। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो 15 सितंबर को किनकी जयंती के उपलक्ष्य में इंजीनियर दिवस मनाया गया? तो सर एम विश्वेश्वरैया के जन्म दिवस के उपलक्ष्य पर। और 15 सितंबर को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस क्षेत्र में 100% एफडीआई को मंजूरी दी है? तो दूरसंचार क्षेत्र में। पंद्रह प्रतिशत पंद्रह दिसंबर को प्रोजेक्ट उड़ान किसने लॉन्च किया है? तो आईआईटी बॉम्बे ने। और 15 सितंबर को लाइफ टाइम ये टाइम लाइफ टाइम नहीं है, ये टाइम पत्रिका है, ठीक है, थोड़ा सा मिस्टेक हो गई है तो उसके लिए क्षमा चाहेंगे आपसे। तो 15 सितंबर को टाइम पत्रिका द्वारा जारी 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में किन तीन भारतीयों को शामिल किया गया है? तो नरेंद्र मोदी, ममता बनर्जी और अदार पूनावाला को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 15 सितंबर को पीएम नरेंद्र मोदी ने लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी को मिलाकर किस नाम से नया चैनल लॉन्च किया है? तो संसद टीवी। और 15 सितंबर 2021 को किसने ड्राई राशन योजना शुरू किया है? तो ओडिशा ने। और 16 सितंबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस या विश्व ओजोन दिवस मनाया गया है। और 16 सितंबर को किस राज्य सरकार ने बुनियादी ढांचे को मजबूत करने के लिए मातृभूमि योजना शुरू की है? तो उत्तर प्रदेश ने। और 16 सितंबर को किस राज्य में सेल्फी विद टेम्पल अभियान शुरू हुआ है? तो ये हुआ है उत्तराखंड में। और 16 सितंबर को टाटा स्टील ने CO2 capture के लिए भारत का पहला प्लांट कहां पर चालू किया है? तो ये चालू किया है जमशेदपुर के अंदर। अगला क्वेश्चन है हमारा 17 सितंबर 2021 को किस राज्य सरकार ने ईवी रामासामी की 143वीं जयंती को सामाजिक न्याय दिवस के रूप में मनाया है? तो ये मनाया है तमिलनाडु ने। और नेक्स्ट क्वेश्चन है 18 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व बांस दिवस। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 18 सितंबर 2021 को अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन ICAO की अध्यक्ष कौन बनी है? तो शेफाली जुनेजा बनी है भारत की। और 18 सितंबर को राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड का अध्यक्ष सह प्रबंधक निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो अलका नांगिया को। और 18 सितंबर 2021 को किस विषय के साथ अंतर्राष्ट्रीय तटीय सफाई दिवस मनाया गया है? तो कचरा बिन में रखें और समुद्र में नहीं। 18 सितंबर को एशियाई स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब किसने जीता है? पंकज अडवाणी ने। और आमिर खरगोश को हराकर, खरगोश नहीं है, आमिर सरखोश है ये, ठीक है, आमिर सरखोश इसे पढ़िएगा, आमिर सरखोश को हराकर। 18 सितंबर 2021 को पानी का महत्व थीम के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व जल निगरानी दिवस। 18 सितंबर को भारत का इकसठवां सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क केंद्र कहां पर खोला गया? कोहिमा, नागालैंड के अंदर। और 18 सितंबर को कहां पर खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने कुम्हार समुदाय को सशक्त बनाने के लिए स्पिन SPIN योजना शुरू की है? तो वाराणसी के अंदर। 18 सितंबर को संयुक्त राष्ट्र ने किसे सतत विकास लक्ष्यों का अधिवक्ता नियुक्त किया है? तो कैलाश सत्यार्थी को। और 18 सितंबर 2021 को किस राज्य की सिरा सिरासा खोंग हाथी हाथी मिर्च है ये, और तामेंगलोंग संतरा को जीआई टैग यहाँ पर मिला है? तो मणिपुर की, ठीक है, तो इसे भी आपको ध्यान रख लेना है पूरे अच्छे से। 18 सितंबर 2021 को किसने विकास अधिकारियों के विकेश विशेष प्रदर्शन के लिए प्रगति नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो ये प्रगति नामक जो मोबाइल ऐप है ये आपको ध्यान रख लेना है, किसने लॉन्च किया है? एलआईसी ने। 19 सितंबर 2021 को किस राज्य के छिंदवाड़ा विश्वविद्यालय का नाम बदलकर राजा शंकर शाह विश्वविद्यालय कर दिया गया है? तो मध्य प्रदेश का। और 19 सितंबर 2021 को बिग बॉस ओटीटी की पहली विनर कौन बनी है? तो दिव्या अग्रवाल बनी है। और 19 सितंबर को किस देश के ला पाल्मा द्वीप में स्थित कम्ब्रे विएजा ज्वालामुखी में भयंकर विस्फोट हुआ है? तो स्पेन के।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 19 सितंबर को किस राज्य सरकार ने कैटली मछली को राज्य मछली घोषित किया है? तो सिक्किम ने। और 19 सितंबर को मनिका शोकंद को जल संरक्षण के लिए किस राज्य का गुडविल एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो हरियाणा का। 19 सितंबर को किस राज्य ने निजी क्षेत्र में नौकरियों में स्थानीय निवासियों को पचहत्तर प्रतिशत कोटा देने के विधेयक को मंजूरी दी है? तो झारखंड ने। और 19 सितंबर को भारत की पहली महिला उत्खनन इंजीनियर कौन बनी है? तो शिवानी मीणा बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 19 सितंबर को भारत के 112 आकांक्षी जिलों में मुफ्त शिक्षा प्रदान करने के लिए नीति आयोग और किसने भागीदारी की है? तो बायजूस ने। 20 सितंबर 2021 को जारी वैश्विक नवाचार सूचकांक 2021 में कौन सा देश शीर्ष पर है? तो स्विट्जरलैंड है और भारत का स्थान इसमें 46 नंबर का है। 20 सितंबर को किसे रामकृष्ण बजाज मेमोरियल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो गौतम अडानी को। और 20 सितंबर 2021 को भारत के सत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो राजा ऋत्विक बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 20 सितंबर 2021 को अमेरिका के हिंदू विश्वविद्यालय ने किस अभिनेता को हिंदू अध्ययन में डॉक्टरेट की मानद उपाधि दी है? तो अनुपम खेर को। और 20 सितंबर को फेसबुक इंडिया ने किसे सार्वजनिक नीति निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? तो राजीव अग्रवाल को। 20 सितंबर को भारत और किस देश की नौसेना के बीच समुद्र शक्ति अभ्यास का तीसरा संस्करण आयोजित किया गया? तो इंडोनेशिया के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 20 सितंबर 2021 को एफएसएसएआई द्वारा जारी तीसरा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2021 में बड़े राज्यों में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो गुजरात। 21 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस और विश्व अल्जाइमर दिवस। 21 दिसंबर 2021 को जारी आईसीसी महिला बल्लेबाजी रैंकिंग में कौन शीर्ष पर है? तो मिताली राज। और 21 सितंबर को शंघाई सहयोग संगठन एससीओ का नौवां सदस्य देश कौन सा बना है? तो ये बना है ईरान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ 21 सितंबर को अफ्रीका और रूस स्थित दो चोटियों को फतेह करने वाली सबसे तेज भारतीय कौन बनी है? तो गीता समोता बनी है। 21 सितंबर को आईपीएल की एक टीम के लिए 200 मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो विराट कोहली बने हैं। और 21 सितंबर को किस मंत्रालय ने एक पहल नामक एक अखिल भारतीय अभियान शुरू किया है? तो कानून और न्याय मंत्रालय। 21 सितंबर को राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो एस वी सरस्वती को। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व राइनो दिवस मनाया गया है, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है यहाँ 23 सितंबर 2021 को बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 का आधिकारिक नारा लॉन्च किया गया है, एक साझा भविष्य के लिए एक साथ। 24 सितंबर 2021 को हिमालय फिल्म फेस्टिवल 2021 का पहला संस्करण कहां पर शुरू हुआ है? तो ये हुआ है लेह लद्दाख के अंदर। 24 सितंबर को जारी यूएन खाद्य एजेंसी की रिपोर्ट के अनुसार किस देश में 16 मिलियन लोग भुखमरी की ओर बढ़ रहे हैं? तो ये यमन में। और अगला है क्वेश्चन 24 सितंबर को भारत सरकार ने किस राज्य में परशुराम कुंड विकसित करने का काम शुरू किया है? तो ये किया है अरुणाचल प्रदेश के अंदर। और 24 सितंबर को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर एक क्रेटर का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो आर्कटिक खोजकर्ता मैथ्यू हेंसन के नाम पर। 24 सितंबर को किस देश के गार्डन ब्राउन को ग्लोबल हेल्थ फाइनेंसिंग के लिए डब्ल्यू एच ओ का राजदूत नियुक्त किया गया है? तो यूके। और 24 सितंबर 2021 को चर्चित पुस्तक 400 डेज के लेखक कौन है? तो चेतन भगत हैं। चेतन भगत की आपको सारी पुस्तकों के नाम ध्यान रखने हैं।
24 सितंबर को किस राज्य ने अगरवुड लकड़ी व्यवसाय को बढ़ावा देने के लिए अगरवुड नीति 2021 को मंजूरी दी है? तो त्रिपुरा ने। और 24 सितंबर को कहां पर दुनिया का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किया गया? तो हिमाचल प्रदेश के काजा में। 24 सितंबर को खादी और ग्रामोद्योग उद्योग आयोग ने ओडिशा के किस शहर में पहला रेशम यार्न उत्पादन केंद्र यहां पर स्थापित किया है? तो कटक में। और 24 सितंबर 2021 को यूएस आधारित जंगल नामा शीर्षक नामक एक ऑडियो बुक किसने जारी की है? तो अमित राव घोष ने। किसने की है? अमित राव घोष ने। अगला क्वेश्चन है हमारा कि 24 सितंबर को Bill and Melinda Gates Foundation का ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2021 किसने जीता है? तो फुमजिले मलाम्बो एंग कुका ने। ठीक है, नाम बड़ा ही डिफिकल्ट है, अच्छे से पढ़ लीजिएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर 25 सितंबर 2021 को किसने सिविल सेवा परीक्षा में प्रथम स्थान हासिल किया है? तो शुभम कुमार, और ये कटिहार बिहार से आते हैं। 26 सितंबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो विश्व नदी दिवस और विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस। 26 सितंबर 2021 को किस राज्य की सोजत मेहंदी को जीआई टैग मिला है? तो ये राजस्थान की है सोजत मेहंदी, जिसे कि जीआई टैग मिला है। 26 सितंबर का अगला प्रश्न है कि 26 सितंबर 2021 को सेना की पश्चिमी कमान का नया कमांडर किसे नियुक्त किया गया है? तो के खंडूरी जी को। और 26 सितंबर को किस राज्य सरकार ने समर्पण पोर्टल एवं हुनर ऐप की शुरुआत की है? तो ये की है हरियाणा ने। और 26 सितंबर को उत्तर भारत का सबसे बड़ा पामेटम पेड़ की किस्म है, एक तरह का पाम उगाने का, पाम जो होती है उसको उगाने का स्थान है। पाम ट्री आपने सुना होगा, पाम के ट्रीज है ना, चीड़ के पेड़ भी इन्हें कहते हैं। तो इसका उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो उत्तराखंड में किया गया है। 26 सितंबर को भारत और किस देश ने हाइड्रोजन और जैव ईंधन पर टास्क फोर्स का शुभारंभ किया है? तो अमेरिका और भारत ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 26 सितंबर को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने बच्चों के लिए डिजिटल नशा मुक्ति केंद्र खोलने की घोषणा की है? तो केरल के यहाँ पर मुख्यमंत्री ने। और 26 सितंबर को एशिया यमनी द्वारा किए गए सर्वे में most outstanding company in India किसे चुना गया है? तो एचडीएफसी बैंक को। 26 सितंबर को सीबीएसई और किस आईआईटी ने मिलकर ऑनलाइन श्रृंखला एकलव्य शुरू करने का निर्णय लिया है? तो आईआईटी गांधीनगर ने। 26 सितंबर को किस देश के क्रिकेटर मोइन अली ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो इंग्लैंड से। और 26 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व पर्यटन दिवस मनाया गया। और यहाँ 27 सितंबर की बात करें तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पर आपको शायद 26 सितंबर बोल दिया, तो इसे ध्यान रखिएगा 27 सितंबर है कि 27 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया गया है? विश्व पर्यटन दिवस। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि 27 सितंबर को पहले राष्ट्रीय सहकारी सम्मेलन को किसने संबोधित किया? तो अमित शाह ने। और 27 सितंबर को किस राज्य के नागा खीरा को जीआई टैग मिला है? तो नागालैंड के। देखिए नागा से एन से नागा और एन से ही नागालैंड।
27 सितंबर को रूसी ग्रांप्री किसने जीता है? लुइस हैमिल्टन ने जीता है। और 27 सितंबर को टी ट्वेंटी क्रिकेट में 10,000 रन बनाने वाले प्रथम भारतीय खिलाड़ी कौन है? तो विराट कोहली ये बन गए हैं। और 27 सितंबर को डिजिटल हेल्थ मिशन का शुभारंभ किसने किया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। और 28 सितंबर 2021 को ऑस्ट्रावा ओपन डब्ल्यूटीए युगल खिताब किसने जीता है? तो सानिया मिर्जा जो कि भारत से हैं और झांग शुआई जो कि चाइना से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर 29 सितंबर 2021 को भारतीय सेना द्वारा विजय सांस्कृतिक महोत्सव कहाँ पर संपन्न हुआ है? तो ये कोलकाता में संपन्न हुआ है। और 29 सितंबर को संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन ने मध्य प्रदेश के किस गांव को देश का सबसे खूबसूरत गांव चुना है? तो लाडपुरा को, ठीक है। 30 सितंबर 2021 को अखिल भारतीय प्रबंधन संघ AIMA के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? तो सी के रंगनाथन हुए हैं। और 30 सितंबर 2021 को यूनाइटेड इन ट्रांसलेशन थीम के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस मनाया गया है। 30 सितंबर को किसने पृथ्वी की सतह की निगरानी के लिए लैंडसेट 9 उपग्रह लॉन्च किया है? तो नासा ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो 30 सितंबर को किस देश ने हाइपरसोनिक मिसाइल हासोंग 8 का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? तो ये उत्तर कोरिया ने। 30 सितंबर को seafarers at the core of shipping's future theme के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस। 30 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी IAEA के लिए बाहरी लेखा परीक्षक किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत को नियुक्त किया गया है। 30 सितंबर 2021 को यूरोप को हराकर किसने Ryder Cup gold, Ryder Cup golf है, गोल्फ का टूर्नामेंट होता है ये, तो इसका पूरा नाम हम आपको बता देते हैं। राइडर कप गोल्फ टूर्नामेंट किसने जीता है? तो ये जीता है अमेरिका ने। और 30 सितंबर 2021 को किस राज्य के जुड़ीमा राइस वाइन को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो असम के। अगला क्वेश्चन है, 30 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस के अवसर पर किसने निधि टू पॉइंट ओ योजना लॉन्च किया है? तो लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने। और 30 सितंबर 2021 को वर्ष 2021 के लिए कितने वैज्ञानिकों को शांति का, शांति स्वरूप जो भटनागर पुरस्कार है वो प्रदान किया गया है? तो यहाँ पर 11 वैज्ञानिकों को ये प्रदान किया गया है। 1 अक्टूबर 2021 को फूमियो किशिदा किस देश के अगले प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? तो जापान के। 1 अक्टूबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस, विश्व शाकाहारी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस। 1 अक्टूबर 2021 को ट्यूनिशिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? तो नजला बोडेन रोमधाने। 1 अक्टूबर 2021 को जारी हुरुन इंडिया रिच लिस्ट 2021 में सबसे ऊपर कौन है? तो मुकेश अंबानी है और दूसरे स्थान पर कौन है? गौतम अडानी जी हैं। 1 अक्टूबर 2021 को आईपीएल में एक टीम के खिलाफ 1000 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो रोहित शर्मा जी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1 अक्टूबर को पीटीआई के अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो अवीक सरकार चुने गए हैं। एक अक्टूबर को digital equity for all ages theme के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर दो अक्टूबर को कहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा खादी राष्ट्रीय ध्वज का उद्घाटन किया गया है? तो ये किया गया है लेह में। और 2 अक्टूबर 2021 को सैन्य नर्सिंग सेवा का एडीजी किसे बनाया गया है? तो स्मिता देवरानी जी को। और तीन अक्टूबर को किस राज्य के तीन जिलों को अशांत क्षेत्र घोषित किया गया है? तो अरुणाचल प्रदेश। तीन अक्टूबर को मित्र शक्ति संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच शुरू हुआ है? तो श्रीलंका और भारत के बीच। और तीन अक्टूबर को किस राज्य के सफ़ेद प्याज को जीआई टैग मिला है? तो महाराष्ट्र के। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर तीन अक्टूबर को किस राज्य सरकार ने बोतल बंद पानी पर प्रतिबंध लगाया है? तो सिक्किम ने। और तीन अक्टूबर की घोषणा के अनुसार 2022 में छप्पनवीं राष्ट्रीय क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप की मेजबानी कौन करेगा? तो नागालैंड करेगा। तीन अक्टूबर को मेरिल बोन क्रिकेट क्लब के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो क्लेयर कॉनर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर तीन अक्टूबर को लीवा मिस डीवा यूनिवर्स 2021 का खिताब किसने जीता है? तो हरनाज संधू जी ने जीता है। तीन अक्टूबर 2021 को एशियन टेबल टेनिस चैंपियनशिप में भारत ने कौन सा पदक जीता है? तो कांस्य पदक जीता है। चार अक्टूबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व पशु दिवस मनाया गया है। चार अक्टूबर 2021 को किस देश ने पहली बार हाइपरसोनिक मिसाइल जिरकॉन का सफल परीक्षण किया है? तो रूस ने। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, चार अक्टूबर को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने प्रशासन गाँव के संग और प्रशासन शहरों के संग अभियान की शुरुआत की है? तो राजस्थान। और चार अक्टूबर 2021 को किस राज्य के इकतीसवें जिले विजयनगर का उद्घाटन किया गया है? तो कर्नाटक का। और चार अक्टूबर को रेटिंग एजेंसी क्रिसिल का एमडी एवं सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो अमीश मेहता जी को। चार अक्टूबर को क्रिप्टो एक्सचेंज कॉइन डीसीएक्स ने किसे अपना एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो यहाँ पर अमिताभ बच्चन जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, चार अक्टूबर को वर्ष 2021 का चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? तो डेविड जूलियस और अर्देम पटापाउटियन को। पाँच अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व शिक्षक दिवस मनाया गया। पाँच अक्टूबर 2021 को किस राज्य के मिहिदाना मिठाई को जीआई टैग मिला है? तो पश्चिम बंगाल को। और पाँच अक्टूबर 2021 को भारतीय इस्पात संघ के महासचिव कौन नियुक्त हुए हैं? तो आलोक सहाय जी हुए हैं। और पाँच अक्टूबर 2021 को किस राज्य के वाडा कोलम चावल को जीआई टैग मिला है? तो महाराष्ट्र के। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, पाँच अक्टूबर 2021 को आरबीआई ने किसे एनबीएफसी का प्रशासक नियुक्त किया है? तो रजनीश शर्मा जी को। पाँच अक्टूबर 2021 को ऑस्ट्रेलियाई धरती पर टेस्ट शतक लगाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो स्मृति मंधाना जी बनी है। अगला प्रश्न है यहाँ पर 6 अक्टूबर 2021 को किस बैंक ने भारतीय नौसेना के सहयोग से नव ई कैश कार्ड लॉन्च किया है? तो एसबीआई ने। 7 अक्टूबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व कपास दिवस। सात सात अक्टूबर को कहां पर बथुकम्मा उत्सव मनाया गया? तो ये तेलंगाना में। ध्यान रखिएगा बथुकम्मा उत्सव के बारे में। सात अक्टूबर 2021 को किस राज्य सरकार ने गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान और तिमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य के संयुक्त क्षेत्र को टाइगर रिजर्व घोषित किया है? तो छत्तीसगढ़ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सात अक्टूबर को भारत ने किस देश को कोशी कॉरिडोर विद्युत पारेषण लाइन सौंपी है? तो नेपाल को। सात अक्टूबर को पारादीप पोर्ट ट्रस्ट का अध्यक्ष कौन बने हैं? तो पीएल हरानाथ बने हैं, हरानाथ हैं ये, नाथ नहीं है, हरानाथ हैं। और सात अक्टूबर को जारी सूचना के अनुसार 2023 में पहली बार अफ्रीका पैरालंपिक खेलों की मेजबानी कौन करेगा? तो घाना करेगा। और सात अक्टूबर को साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो अब्दुल रजाक गुरनाह को प्रदान किया गया है। सात अक्टूबर को चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो सुश्री सरिता सिंह जी को। और यहाँ पर सात अक्टूबर को किस राज्य सरकार ने मिशन कवच मंडल लॉन्च किया है? तो महाराष्ट्र ने। और यहाँ सात अक्टूबर को जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो जापान रहा है। आठ अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो भारतीय वायुसेना दिवस मनाया गया है। आठ अक्टूबर को जारी फोर्ब्स इंडिया रिच लिस्ट 2021 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो मुकेश अंबानी जी यहाँ पर शीर्ष पर रहे हैं। आठ अक्टूबर को विश्व बैंक ने वित्त वर्ष 2022 में भारत की जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो 8.3 प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है। आठ अक्टूबर को चर्चित पुस्तक अर्थशास्त्री गांधी को किसने लिखा है? तो जयतीर्थ राव जी ने इसे लिखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 9 अक्टूबर 2021 को सत्यजीत रे पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो बी गोपाल को। 10 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो मृत्युदंड के खिलाफ विश्व दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया कि 10 अक्टूबर को किस राज्य की एड्यूर मिर्च और कट्टी कट्टू को आम को, कट्टी कट्टू आम है ये, कट्टी कट्टी आम को जीआई टैग मिला है? तो ये केरल। नेक्स्ट है 10 अक्टूबर को एएसआई द्वारा आर्यभट्ट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो जी सतीश रेड्डी। और 10 अक्टूबर को किस आईआईटी ने स्टार्टअप्स के लिए यूरेका पहल शुरू की है? तो आईआईटी बॉम्बे ने। 10 अक्टूबर को 45वें वायलार राम वर्मा स्मृति साहित्यिक पुरस्कार के लिए चुना गया है, तो ये किसे चुना गया है? बेन्यामिन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 10 अक्टूबर को जारी ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स में कौन यहाँ पर शीर्ष पर रहा है? तो एलन मस्क यहाँ पर शीर्ष पर रहे हैं। 10 अक्टूबर को किस बाल रोग विशेषज्ञ को वायुश्रेष्ठ सम्मान मिला है? तो वी एस नटराजन को। और 10 अक्टूबर को किस देश के परमाणु कार्यक्रम के जनक डॉक्टर अब्दुल कादिर खान का निधन हुआ है? तो पाकिस्तान का। और 10 अक्टूबर 2021 को जारी सूचना के अनुसार 2036 ओलंपिक खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये भारत करेगा। और नेक्स्ट है यहाँ पर 11 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया।
11 अक्टूबर 2021 को किसे एक दिन के लिए भारत में ब्रिटिश उच्चायुक्त बनाया गया है? तो अदिति माहेश्वरी जी को। और 11 अक्टूबर 2021 को लाल बहादुर शास्त्री पुरस्कार किसने जीता है? तो डॉक्टर रणदीप गुलेरिया जी ने जीता है। नेक्स्ट है यहाँ पर 11 अक्टूबर 2021 को मॉर्गन स्टेनली ने किसे इंडिया ग्लोबल सेंटर का प्रमुख बनाया है? तो अनाहिता तिवारी को। 11 अक्टूबर को तुर्की ग्रां प्री 2021 किसने जीता है? तो वाल्टेरी बोटास ने। 11 अक्टूबर 2021 को किस बैंक ने सिक्स एस अभियान शुरू किया है? तो पीएनबी ने, यानी कि पंजाब नेशनल बैंक ने। 11 अक्टूबर को किसने भारतीय अंतरिक्ष संघ का शुभारंभ किया है? तो नरेंद्र मोदी ने। और 12 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व गठिया दिवस मनाया गया। अगला हमारा क्वेश्चन है कि 13 अक्टूबर 2021 को विश्व का सबसे बड़ा बिटकॉइन खनन केंद्र कौन बन गया है? तो ये अमेरिका बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 14 अक्टूबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व मानक दिवस मनाया गया। 14 अक्टूबर को किस देश ने लॉन्ग मार्च टू रॉकेट से अपना पहला सौर अन्वेषण उपग्रह जाहिए लॉन्च किया गया है? तो चाइना ने। 14 अक्टूबर को मिस अर्थ इंडिया 2021 का ताज किसने जीता है? तो रश्मि माधुरी, जो कि बेंगलुरु से हैं। और 14 अक्टूबर को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ऑक्सीजन पार्क का उद्घाटन किया है? तो त्रिपुरा के। 14 अक्टूबर को भारत का पहला अटल सामुदायिक नवाचार केंद्र कहाँ पर शुरू किया गया है? जयपुर। और जयपुर है यहाँ पर राजस्थान की राजधानी। नेक्स्ट है यहाँ पर 14 अक्टूबर को किस बैंक ने पूरे भारत में माइक्रो एटीएम लॉन्च किए हैं? तो कोटक महिंद्रा बैंक ने। 14 अक्टूबर को किसे CKP award for global business sustainability leadership मिला है? तो सत्य नडेला को। 15 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व छात्र दिवस। और 15 अक्टूबर को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सभी के लिए मुख्यमंत्री स्वास्थ्य योजना शुरू की है? तो मणिपुर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 15 अक्टूबर को भारतीय बैंक संघ का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो ए के गोयल को। 15 अक्टूबर को किसने स्वचालित ईंधन भरने की तकनीक यूफिल लॉन्च की है? तो बीपीसीएल ने। और 15 अक्टूबर को जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो 101 नंबर के स्थान पर। और पहले पर रहा है इसमें बेलारूस। 15 अक्टूबर 2021 को जारी सूचना के अनुसार बच्चों को कोविड का टीका देने वाला पहला राज्य कौन बनेगा? तो तमिलनाडु बनेगा। 15 अक्टूबर 2021 को फोर्ब्स द्वारा प्रकाशित विश्व की सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता रैंकिंग में कौन यहाँ पर शीर्ष पर है? तो यहाँ पर सैमसंग शीर्ष पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 16 अक्टूबर 2021 को कैम्ब्रियन पेट्रोल अभ्यास में भारतीय सेना की टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। 16 अक्टूबर को राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो 37 नंबर का। 17 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस। 17 अक्टूबर को किस देश की फुटबॉल टीम ने दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ चैंपियनशिप 2021 जीती है? तो भारत ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है 17 अक्टूबर को किस शहर की सात साल की बच्ची आध्या अरविंद ने ग्लोबल पीस फ़ोटो अवार्ड जीता है तो बेंगलुरु की। और अगला है 17 अक्टूबर को हारमोनी इंडिया अवार्ड्स 2021 से किसे सम्मानित किया गया तो वीर मुंशी को। और 17 अक्टूबर को भारत में रूसी फ़िल्म महोत्सव का एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है तो इम्तियाज़ अली को। 17 अक्टूबर को थॉमस कप किस देश ने जीता है तो इंडोनेशिया ने। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 17 अक्टूबर को उबेर कप किस देश ने जीता है तो ये जीता है चाइना ने। और 18 अक्टूबर को किस राज्य सरकार ने मेरा घर मेरे नाम योजना शुरू की है तो ये की है पंजाब ने। 18 अक्टूबर को किसे पीएमओ में नया संयुक्त सचिव नियुक्त किया गया है तो मीरा मोहंती को। और 18 अक्टूबर को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने पंतनगर औद्योगिक क्षेत्र का नाम किसके नाम पर रखने की घोषणा की है? तो नारायण दत्त तिवारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 18 अक्टूबर को फोर्ब्स इंडिया द्वारा जारी सबसे प्रभावशाली एक्टर्स की सूची में कौन शीर्ष पर हैं? तो रश्मिका मंदाना। 18 अक्टूबर को एलएनटी एजुकेट ने किसे अपना सीईओ नियुक्त किया है? तो सब्यसाची दास को। 18 अक्टूबर 2021 को कर्नाटक बैंक के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो प्रदीप कुमार पांजाजी को। और यहाँ पर अगला क्वेश्चन है कि 18 अक्टूबर को रूस और किस देश ने नौसैनिक अभ्यास संयुक्त सागर 2021 आयोजित किया है? तो यहाँ पर रूस और चाइना ने। नेक्स्ट है यहाँ पर 18 अक्टूबर को भारत की 21वीं महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी है? तो दिव्या देशमुख। और 18 अक्टूबर को कहाँ पर संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन किया गया? तो चाइना में। 18 अक्टूबर 2021 को टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? तो शाकिब अल हसन बने हैं। और 19 अक्टूबर 2021 को किसे सुपर कोरोना वॉरियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो बी एस येदियुरप्पा को इससे सम्मानित किया गया। 20 अक्टूबर 2021 को किस देश के क्रिकेटर जेम्स पैटिंसन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो जेम्स पैटिंसन जो है वो ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं। और 21 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय पुलिस स्मृति दिवस। 21 अक्टूबर को किस कंपनी ने इंडिया ग्रीन एनर्जी अवार्ड जीता है? तो टीवीएस मोटर ने। 21 अक्टूबर को किस देश ने अपराध की लहर पर आपातकाल की घोषणा की है? तो इक्वाडोर ने। और 21 अक्टूबर को जारी 2021 वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो इकहत्तरवें स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 21 अक्टूबर को किस देश के पूर्व राष्ट्रपति ने अपना खुद का social media app Truth Social launch किया है? तो अमेरिका ने। और 22 अक्टूबर 2021 को कौन सा दिवस यहाँ पर मनाया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय हकलाना जागरूकता दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 22 अक्टूबर को किस देश ने अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नूरी लॉन्च किया है? तो यहाँ पर दक्षिण कोरिया ने। 22 अक्टूबर को जारी वैश्विक पेंशन सूचकांक 2021 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो 40वें स्थान पर रहा है। 22 अक्टूबर को मिस इंटरनेशनल वर्ल्ड 2021 का खिताब जीतने वाले कौन है या किसने जीता है? तो डॉक्टर अक्षता प्रभु ने। 22 अक्टूबर को वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट के रूल ऑफ़ लॉ इंडेक्स 2021 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो 79 नंबर पर रहा है।
22 अक्टूबर को जारी फीफा रैंकिंग में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो बेल्जियम रहा है और भारत का स्थान इसमें 106 नंबर है। 22 अक्टूबर के अनुसार किस देश के माउंट एसो ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है? तो जापान के। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा कि 23 अक्टूबर को कौन सा दिवस यहाँ पर मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस। और 23 अक्टूबर को किसने सखारोव पुरस्कार जीता है? तो एलेक्सी नवलनी ने। 23 अक्टूबर 2021 को किस देश ने गणतंत्र मनाने से पहले डैम सेंड्रा मेसन को अपना पहला राष्ट्रपति चुना है? तो बारबाडोस ने। 23 अक्टूबर 2021 को किस राज्य सरकार ने Shri Dhanvantari generic medical store योजना शुरू की है? तो ये की है छत्तीसगढ़ ने, आपको ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ 24 अक्टूबर 2021 के अनुसार किस राज्य में प्याज की नई प्रजाति एलियन नेगेयनम की खोज की गई है? तो ये की गई है उत्तराखंड में। और 24 अक्टूबर को 100% टीकाकरण वाला राजस्थान का पहला जिला कौन सा बना है? प्रतापगढ़। 25 अक्टूबर को किसने शिंजियान 21 नामक एक उपग्रह का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया? तो चीन ने। 25 अक्टूबर 2021 को किसने अपना नया संकलन राइटिंग फॉर my life जारी किया है? तो रस्किन बॉन्ड ने। 25 अक्टूबर को किस देश ने जलवायु परिवर्तन को राष्ट्रीय सुरक्षा मुद्दा घोषित किया है? तो इसराइल ने। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 25 अक्टूबर को रक्षा मंत्रालय ने एम के फिफ्टी फोर टारपीडो खरीदने के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो अमेरिका के साथ। और 25 अक्टूबर को किस देश की सेना ने प्रधानमंत्री को गिरफ्तार करके सत्ता पर कब्जा कर लिया है? तो सूडान की सरकार ने। और 25 अक्टूबर 2021 को किसे दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो रजनीकांत को। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 25 अक्टूबर को भारत और किस देश के, किस देश ने संयुक्त त्रिसेवा अभ्यास कोंकण शक्ति 2021 आयोजित किया है? तो यूके और भारत ने। 26 अक्टूबर को किस देश ने घोषणा की कि वह 2060 तक शुद्ध शून्य ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त कर लेगा? तो सऊदी अरब ने। 26 अक्टूबर को किसे जोसेफ ए कुशमैन पुरस्कार 2022 के लिए चयनित किया गया है? तो डॉक्टर राजीव निगम को। और 26 अक्टूबर 2021 को कहां पर भारत की पहली राज्य वन्य जीव डीएनए परीक्षण प्रयोगशाला का उद्घाटन किया गया है? तो ये किया गया है नागपुर के अंदर। ठीक है, ध्यान रखिएगा नागपुर के अंदर। 26 अक्टूबर 2021 को किस राज्य ने शिक्षा के स्तर को बढ़ावा देने के लिए मुफ्त शिक्षा योजना की घोषणा की है? तो ये की है हरियाणा ने। और 26 अक्टूबर 2021 को कहां पर भारत का पहला टेस्ट ट्यूब बन्नी भैंस का बछड़ा जो है वो पैदा हुआ है? तो ये हुआ है गुजरात के अंदर। 26 अक्टूबर को किसने भारत का पहला voice based social media app Hootay launch किया है? तो ये रजनीकांत ने किया है। अगला है यहाँ पर 26 अक्टूबर को किसने डेनमार्क ओपन 2021 जीता है? तो विक्टर एक्सेलन और यहाँ पर अकाने यामागुची ने ये जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 26 अक्टूबर के अनुसार कौन सी दो टीमें 2022 से इंडियन प्रीमियर लीग का हिस्सा होंगी? तो अहमदाबाद और लखनऊ होंगी। 27 अक्टूबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व श्रव्य दृश्य विरासत दिवस मनाया गया। 27 अक्टूबर को भारतीय मूल की अनीता आनंद किस देश की नई रक्षा मंत्री नियुक्त हुई है? तो कनाडा की। और 27 अक्टूबर को भारत के पहले radio over internet protocol system का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो ये कोलकाता में हुआ है। 27 अक्टूबर को प्रत्येक घर के लिए ओडीएफ और बिजली हासिल करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये बन गया है आपका गोवा। ठीक है, एक क्वेश्चन शायद हमारा रह गया है, इसको भी पढ़ लेते हैं हम कि भारत के पहले radio over internet protocol system का उद्घाटन कहाँ हुआ है? कोलकाता में हुआ है। और अगला क्वेश्चन देखिएगा कि 27 अक्टूबर 2021 को मोटो जीपी वर्ल्ड चैंपियनशिप 2021 किसने जीती है? तो ये जीती है फैबियो क्वार्टारो ने। ठीक है, ध्यान रखिएगा फैबियो क्वार्टारो। 28 अक्टूबर 2021 को भारत ने किस देश के लिए 200 million dollar line of credit की घोषणा की है? तो किर्गिस्तान। 29 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो वर्ल्ड सोराइसिस डे और अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस मनाया गया। देखिए इंटरनेट आज के जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये 29 अक्टूबर को इंटरनेट डे जो है मनाया जाता है, मतलब world internet day, international internet day जो है 29 अक्टूबर को मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा। 29 अक्टूबर को भारत ने कहां पर अग्नि फाइव बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो ओडिशा के अंदर। और 29 अक्टूबर को किस मंत्रालय ने राष्ट्रीय स्तर पर जागरूकता कार्यक्रम संभव शुरू किया है? तो एमएसएमई मंत्रालय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 29 अक्टूबर को किस देश ने सैन्य उपचार उपग्रह सिराज क्यूज फोर ए लॉन्च किया है? तो फ्रांस ने। और 29 अक्टूबर को किस राज्य ने 34 चिल्ड्रन पुलिस स्टेशन की स्थापना की घोषणा की है? तो ओडिशा ने। और 29 अक्टूबर को गोवा सरकार ने महिलाओं के स्तन कैंसर के लिए कौन सी पहल शुरू की है? स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवा। और 29 अक्टूबर को फ्लोबिज नियो बैंक के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बने हैं मनोज वाजपेयी। और 29 अक्टूबर को किस देश ने पहली बार देश के सीमावर्ती क्षेत्रों के संरक्षण और शोषण पर एक राष्ट्रीय कानून बनाया है? तो चाइना। 30 अक्टूबर 2021 को national bank for financing infrastructure and development का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो केवी कामत जी को। और 30 अक्टूबर को किस देश के खिलाड़ी फ्रेन विल्सन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो इंग्लैंड के। 30 अक्टूबर को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने गो ग्रीन योजना की शुरुआत की है? तो गुजरात के। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 30 अक्टूबर को किस देश की लेखिका तित्सी डारारेम्बगा ने प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार जीता है? तो जिम्बाब्वे की। 30 अक्टूबर को किस देश ने सॉलिड फ्यूल कैरियर रॉकेट से एक ऑप्टिकल रिमोट सेंसिंग उपग्रह लॉन्च किया है? तो चाइना ने। और 30 अक्टूबर 2021 को फेसबुक ने अपनी कंपनी का नाम बदलकर क्या कर लिया है? तो मेटा कर लिया है। 30 अक्टूबर 2021 को राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव कहां पर संपन्न किया गया है? तो जनजातीय नृत्य महोत्सव ये संपन्न हुआ है छत्तीसगढ़ के रायपुर में। 31 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है।
और 31 अक्टूबर को किस भारतीय तटरक्षक जहाज़ को गोवा में कमीशन कर राष्ट्र को समर्पित किया गया? तो आईसीजीएस सार्थक को। नेक्स्ट क्वेश्चन है 31 अक्टूबर 2021 को शवकत मिर्जियोयेव किस देश के दोबारा राष्ट्रपति बने हैं? तो उज्बेकिस्तान के। 31 अक्टूबर को किस शहर ने sustainable transport system city award जीता है? तो ये जीता है कोची ने। और 31 अक्टूबर को जारी रिपोर्ट के अनुसार क्लाइमेट टेक इन्वेस्टमेंट 2021 में भारत किस स्थान पर है? तो नौवें स्थान पर है और प्रथम स्थान पर इसमें अमेरिका है। और 31 अक्टूबर 2021 को किस बैंक ने का चिंग क्रेडिट कार्ड लॉन्चिंग करने का, करने के लिए इंडिगो के साथ समझौता किया है? तो ये किया है कोटक महिंद्रा बैंक ने। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, नवंबर के अब हमारे क्वेश्चन चलेंगे। तो 1 नवंबर 2021 को दिल्ली कांग्रेस के वरिष्ठ नेता का छप्पन वर्ष की आयु में दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। तो उनका नाम क्या था? अरविंदर सिंह था। 2 नवंबर 2021 को पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा देकर अपनी नई पार्टी का ऐलान कर दिया है। उनकी पार्टी का नाम क्या है? तो लोक कांग्रेस पार्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 2 नवंबर 2021 को पश्चिम बंगाल के पूर्व मंत्री का बयासी साल की उम्र में निधन हो गया है। तो उनका नाम क्या था? रवि रंजन चट्टोपाध्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 2 नवंबर को रक्षा मंत्रालय ने सेना की ताकत बढ़ाने के लिए कितने करोड़ रुपए के हथियारों और रक्षा उपकरणों की खरीद को मंजूरी दे दी है, जिसमें हिंदुस्तान एरोनॉटिकल से 12 यूटिलिटी हेलीकॉप्टर खरीदे जाएँगे। तो सात हज़ार नौ सौ पैंसठ करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। 2 नवंबर 2021 को याहू ने व्यावसायिक व विधिक चुनौतियों के चलते किस देश से अपनी सेवाएँ समेट ली हैं? तो चाइना से। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 5 नवंबर 2021 को पहली अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेल रहे आकाश कुमार चौवन किलोग्राम ने किस चैंपियनशिप में अपना पदक पक्का कर लिया है? तो ए आई बी ए विश्व पुरुष मुक्केबाजी चैंपियनशिप में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखिएगा कि 3 नवंबर को किस राज्य सरकार ने इलेक्ट्रिक एवं मोटर वाहन कर और पंजीकरण शुल्क में पूर्ण रूप से छूट प्रदान करने की घोषणा की है? तो ओडिशा सरकार ने। 3 नवंबर 2021 को प्रतिष्ठित Smithsonian National Museum of Asian Art के बोर्ड में 4 वर्ष के लिए किसे जगह दी गई है? तो ईशा अंबानी जी को। और 3 नवंबर 2021 को ऑस्ट्रेलिया के किस पूर्व ऑलराउंडर खिलाड़ी का निधन हो गया है? तो एलन डेविडसन का। 3 नवंबर 2021 को केरल साहित्य अकादमी द्वारा प्रदान किए जाने वाले एजहुथाचन पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया गया है? तो पी वलसाला को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 3 नवंबर 2021 को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने गुजरात में किस योजना का शुभारंभ किया है? तो डेयरी सहकार योजना का। 3 नवंबर 2021 को अमेरिका ने 5 से 11 साल के बच्चों के लिए किस टीके को मंजूरी दी है? तो फाइजर टीके को। और 4 नवंबर 2021 को अयोध्या में एक साथ कितने दीप जलाने का गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड में दर्ज किया गया है? तो रिकॉर्ड जो है गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड में दर्ज किया गया है।
तो नौ लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन दिए जलाने का, दीपक जलाने का रिकॉर्ड जो है दर्ज किया गया है। अगला प्रश्न देखिए, पाँच नवंबर 2021 को अफगानिस्तान ने देश में किसके उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो विदेशी मुद्राओं के प्रयोग पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है। पाँच नवंबर 2021 को एस्टोनिया में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो अजनीश कुमार जी को। और 6 नवंबर को भारत के पूर्व अंडर 19 क्रिकेट टीम के कप्तान उन्मुक्त चंद को किस बीबीएल यानी कि बिग बैश टीम ने अपने साथ जोड़ा है? तो मेलबर्न रेनेगेड्स ने। और 6 नवंबर 2021 को मणिपुर राज्य सरकार ने किस योजना का शुभारंभ किया है? तो गो टू विलेज 2.0 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 6 नव, 6 नवंबर को अरुण चावला को किसके महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो फिक्की के। और 6 नवंबर 2021 को रुजना जोरा शतरंज टूर्नामेंट 2021 का खिताब किसने जीत लिया है? तो यहाँ जीएमपी इनियान ने। 6 नवंबर 2021 को भारत ने यूनाइटेड किंगडम के साथ मिलकर किस नेटवर्क को लॉन्च किया है? तो सौर ऊर्जा ग्रिड अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क का। 7 नवंबर 2021 को पश्चिमी नौसेना कमान के चीफ ऑफ स्टाफ कौन बन गए हैं? तो वाइस एडमिरल कृष्णा स्वामीनाथन जी बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ कि 7 नवंबर 2021 को ओवरऑल टी ट्वेंटी क्रिकेट में 400 विकेट लेने वाले चौथे बॉलर कौन बन गए हैं? तो राशिद खान, जो कि अफगानिस्तान के क्रिकेटर हैं। और अगला क्वेश्चन है हमारा कि 8 नवंबर को विश्व भर में किस दिवस के रूप में मनाया जा रहा है? तो वर्ल्ड रेडियोलॉजी डे के रूप में। अगला है 8 नवंबर को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे पद्म विभूषण एवं पद्म भूषण से सम्मानित किया है? तो एमसी मैरी कॉम को यहाँ पर पद्म विभूषण मिला है और पीवी सिंधु को यहाँ पर पद्म भूषण दिया गया है। 8 नवंबर को कौन भारत के सबसे तेज 71 नंबर के ग्रैंड मास्टर बन गए हैं? तो संकल्प गुप्ता यहाँ पर बन गए हैं। और 8 नवंबर को कर्नाटक की आदिवासी तुलसी गौड़ा, कर्नाटक की आदिवासी तुलसी गौड़ा को पर्यावरण के क्षेत्र में बेहतर काम करने के लिए किस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो पद्मश्री से। 8 नवंबर को लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक में किस राज्य को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? तो गुजरात को। और 8 नवंबर को पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक बारहवां ये था ये, तो उसमें भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो एक सौ अड़सठ नंबर का। और यहाँ 8 नवंबर को कर्नाटक राज्य सरकार ने मुंबई कर्नाटक क्षेत्र का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? कितूर कर्नाटक। 8 नवंबर 2021 को चीन की कौन सी महिला अंतरिक्ष में चलने वाली दुनिया की पहली महिला बन गई है? तो वांग यापिंग। और 8 नवंबर को ऑस्ट्रेलिया की न्यायाधीश हिलेरी चार्ल्सवर्थ को किसका जज नियुक्त किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का। और 9 नवंबर को किस राज्य का 21वां स्थापना दिवस मनाया जा रहा है? तो यहाँ पर उत्तराखंड का। 9 नवंबर को देश भर में किस दिवस के रूप में मनाया जा रहा है? तो राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस के रूप में। और 9 नवंबर को इंग्लैंड के खिलाड़ी जेसन रॉय चोट के कारण टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से बाहर हो गए हैं, उनकी जगह किसे टीम में शामिल किया गया है? तो जेम्स विंस को। और 9 नवंबर को भारतीय क्रिकेट टी ट्वेंटी टीम का नया कप्तान एवं उप कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? तो रोहित शर्मा को कप्तान और लोकेश राहुल को यहाँ पर उप कप्तान वाइस कैप्टन बनाया गया है। 9 नवंबर को देश के गले नौसेना प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है?
देश के अगले, यहाँ गले नहीं है, यहाँ पर अगले नौसेना, इसे अगले पढ़िएगा आपकी, 9 नवंबर 2021 को देश के अगले नौसेना प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो vice admiral R Hari Kumar ji को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 9 नवंबर 2021 को डीआरडीओ ने किस देश के साथ मिलकर नवोन्मेष और दोहरे उपयोग वाली तकनीक विकसित करने के शोध को बढ़ावा देने के लिए करार किया है? तो इसराइल के साथ ये करार किया गया है। अगला प्रश्न देखिए यहाँ 10 नवंबर 2021 को टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में विराट कोहली एवं मार्टिन गुप्टिल के बाद 3000 रन बनाने वाले दुनिया के तीसरे खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो रोहित शर्मा बन गए हैं। 11 नवंबर 2021 को देश भर में किस दिवस के रूप में मनाया जा रहा है? तो नेशनल एजुकेशन डे के रूप में मनाया जा रहा है। 11 नवंबर 2021 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद सभी राज्य के राज्यपाल एवं उपराज्यपाल के साथ किस सम्मेलन की अध्यक्षता की है उन्होंने? तो इक्यावनवें सम्मेलन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 11 नवंबर 2021 को पाकिस्तान को 5 विकेट से हराकर कौन सी team T twenty world cup के फाइनल पहुँचने वाली दूसरी टीम बन गई है? तो ऑस्ट्रेलिया, और फाइनल इसका 14 नवंबर को खेला गया था न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच, जिसमें कि ऑस्ट्रेलिया यहाँ पर जीत गई थी। 11 नवंबर 2021 के अनुसार पोप फ्रांसिस अगले वर्ष मई में किस भारतीय ईसाई को संत की मानद उपाधि प्रदान करेंगे? तो 18वीं सदी में जन्मे देव सहाय पिल्लई को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 11 नवंबर 2021 को अमेरिका अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला कौन सा देश बन गया है? तो 10वां देश यहाँ पर अमेरिका बन गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि 12 नवंबर 2021 को दिल्ली में आयोजित इंडिया टुडे टूरिज्म अवार्ड किस राज्य को प्रदान किया गया है? तो ये बिहार को प्रदान किया गया है। और ये क्वेश्चन इसको स्टार मार्क करके ले जाइएगा, ये आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है। तो देखिए यहाँ पर कि 12 नवंबर 2021 को मध्य प्रदेश सरकार ने किस रेलवे स्टेशन का नाम गोंड रानी कमलापति के नाम पर रखने का प्रस्ताव केंद्र सरकार के पास भेजा है? तो हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम जो है बदलने की बात यहाँ की गई है। 12 नवंबर 2021 को जामिया मिलिया इस्लामिया का प्रो वाइस चांसलर किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर प्रोफेसर तस्नीम फातिमा जी को। नेक्स्ट है यहाँ पर 13 नवंबर 2021 को संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2022 की मेजबानी किस देश को प्रदान की गई है? तो मिस्र को। 13 नवंबर 2021 को संयुक्त राष्ट्र बाल कोष की रिपोर्ट के अनुसार विश्व स्तर पर कितने बिलियन बच्चे दिव्यांग हैं? तो 240 मिलियन। यहाँ अगला क्वेश्चन है कि 13 नवंबर को फैंटेसी ऐप माई सर्कल 11 ने अपने साथ किस खिलाड़ी को ब्रांड एम्बेसडर के रूप में जोड़ा है? तो मोहम्मद सिराज को। 13 नवंबर 2021 को कांग्रेस के वरिष्ठ नेता सलमान खुर्शीद ने अपनी नई पुस्तक लॉन्च की है। पुस्तक का नाम क्या है? सनराइज ओवर अयोध्या। और 13 नवंबर 2021 को पीपी के चार्युलू के स्थान पर किसे राज्यसभा के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? तो पीसी मोदी को। 13 नवंबर 2021 को गृह मंत्री अमित शाह वाराणसी में किस सम्मेलन का शुभारंभ किए हैं? तो फर्स्ट अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का। 14 नवंबर 2021 को देश भर में किस दिवस के रूप में मनाया गया है? तो बाल दिवस के रूप में मनाया गया है, जो कि आपको अच्छे से पता होगा।
चौदह नवंबर को ICC T twenty world cup में न्यूजीलैंड को आठ विकेट से हराकर किस टीम ने अपना पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीत लिया है? तो ऑस्ट्रेलिया ने। 14 नवंबर 2021 को पद्म विभूषण से सम्मानित किस इतिहासकार एवं लेखक का निन्यानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो दादा साहेब पुरंदरे का। 14 नवंबर 2021 को केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने प्रगति मैदान दिल्ली में किस मेले का उद्घाटन किया है? तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले का 2021 वाले का। 14 नवंबर 2021 को आईआईटी गांधीनगर के निदेशक पद्मश्री प्रोफेसर सुधीर कुमार जैन को किसका कुलपति नियुक्त किया गया है? तो बीएचयू का नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है हमारा 15 नवंबर 2021 को कौन सी कंपनी अपने पार्टनर्स के लिए merchant share holding programme launch करने वाली दुनिया की पहली कंपनी बन गई है? तो भारत पे। 15 नवंबर 2021 को गृह मंत्रालय ने यूएपीए के तहत जाकिर नाइक के किस फाउंडेशन पर पाँच वर्ष के लिए प्रतिबंध को बढ़ा दिया है? तो इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन पर। 16 नवंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस एक्सप्रेस वे का लोकार्पण किए हैं? तो पूर्वांचल एक्सप्रेस वे का लोकार्पण किए हैं। 16 नवंबर को पूरे देश भर में किस दिवस के रूप में मनाया जा रहा है? तो राष्ट्रीय प्रेस दिवस के रूप में। 16 नवंबर को वायु प्रदूषण से निपटने के लिए केंद्र सरकार ने कहां पर अगले आदेश तक सभी स्कूलों को बंद रखने एवं दफ्तरों को 50 प्रतिशत कर्मचारियों के साथ काम करने की घोषणा की है? तो दिल्ली और एनसीआर के सभी राज्यों में। 16 नवंबर 2021 को तेलंगाना के किस गांव को दुनिया का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव चुना गया है? तो पोचमपल्ली को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 16 नवंबर को किस विख्यात मपिला पट्टू संगीतकार और कलाकार का अठहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो पीर मोहम्मद का। और नेक्स्ट क्वेश्चन है 16 नवंबर 2021 को न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने भारत के खिलाफ शुरू हो रही टी ट्वेंटी सीरीज के लिए नियमित कप्तान केन विलियमसन को आराम देकर किसे नया कप्तान नियुक्त किया है? तो टिम साउदी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 16 नवंबर 2021 को विश्व निकाय के महा सह सचिव एंटोनियो गुटरेस ने भारत में संयुक्त राष्ट्र का स्थानीय समन्वयक नियुक्त किया है? तो शॉम्बी शार्प को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 16 नवंबर 2021 को सीमा सड़क संगठन बीआरओ ने लद्दाख के किस दर्रे पर यहाँ पर 19,024 फीट ऊंचाई पर सड़क का निर्माण किया है, जिसके लिए उसका नाम Guinness book of world record में दर्ज किया गया है? तो ये है उमलिंगला दर्रे में। किसमें? उमलिंगला दर्रे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 17 नवंबर 2021 को पूर्व खिलाड़ी अनिल कुंबले की जगह किसे आईसीसी क्रिकेट समिति का अध्यक्ष बनाया गया है? तो सौरव गांगुली को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ 17 नवंबर 2021 को पश्चिम बंगाल सरकार ने घर घर राशन पहुंचाने के लिए नई योजना शुरू की है और इस योजना का नाम क्या है? तो दुआरे राशन योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है 18 नवंबर 2021 को विश्व भर में किस दिवस के रूप में मनाया जा रहा है? तो विश्व वयस्क दिवस के रूप में। 18 नवंबर 2021 को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह एलएसी पर बने किस युद्ध स्मारक का उद्घाटन किए हैं? तो रेजांगला युद्ध स्मारक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है 18 नवंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस सत्र को संबोधित किया है? तो सिडनी डायलॉग 2021। 18 नवंबर 2021 को कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग द्वारा जारी आदेश के अनुसार केंद्र सरकार ने न्याय विभाग के निदेशक का कार्यकाल एक साल सात महीने तेरह दिनों के लिए बढ़ा दिया है। उनका नाम क्या है? तो मुरलीधर पांडे है। 18 नवंबर 2021 को एम्पलीट्यूड की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाँच next hottest products of APAC Asia Pacific की लिस्ट में किस भारतीय ऐप ने जगह बनाई है? तो कू ऐप ने जगह बनाई है। 18 नवंबर 2021 को ऑस्ट्रेलिया के टेस्ट टीम के कप्तान टिम पेन को एशेज सीरीज से पहले उनके पद से हटा दिया गया है। उनकी जगह किसे टेस्ट टीम का कप्तान नियुक्त किया गया है? तो पैट कमिंस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 18 नवंबर 2021 को अभिनेत्री हेमा मालिनी और संगीतकार प्रसून जोशी को किस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो Indian film personality of the year. 18 नवंबर 2021 को कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने पार्टी में जुड़े अनुशासन से जुड़े मामलों के लिए गठित अनुशासनात्मक समिति का, अब इस क्वेश्चन को आगे हम यहाँ से पढ़ेंगे, तो समिति का जिम्मा किसे सौंपा है? तो वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री ए के एंटनी को इसे इसका जिम्मा सौंपा गया है। 18 नवंबर 2021 को भारतीय फुटबॉल की आवाज़ कहे जाने वाले किस कमेंटेटर का सड़सठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो 67 इयर्स की उम्र में निधन हो गया नोवी कपाड़िया का। 19 नवंबर 2021 को बैडमिंटन विश्व महासंघ ने किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो प्रकाश पादुकोण को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 19 नवंबर 2021 को भारत 2021 से 25 तक एक बार फिर से किसका अध्यक्ष चुना गया है? यूनेस्को के कार्यकारी बोर्ड का सदस्य। 19 नवंबर 2021 को किस अभिनेता को मरणोपरांत कर्नाटक रत्न से सम्मानित किया गया है? तो पुनीत राजकुमार को। 19 नवंबर को केंद्र सरकार ने किन कानूनों को वापस लेने की घोषणा की है? तो तीनों कृषि कानूनों को। 20 नवंबर 2021 को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो अफ्रीकी औद्योगिकीकरण दिवस और सार्वभौमिक बाल दिवस मनाया जाता है। 20 नवंबर को वायुसेना के फाइटर पायलट विंग कमांडर अभिनंदन को राष्ट्रपति द्वारा किस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो वीर चक्र से। 20 नवंबर को बिजली वितरण कंपनी टाटा पावर को भारत के पहले grid connected community storage system के लिए किस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो एशियन पावर अवार्ड से। 20 नवंबर को रिजर्व बैंक ने किन को अपने नाम से बैंक, बैंकर या बैंकिंग शब्द के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो सहकारी समितियों के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 21 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो विश्व टेलीविजन दिवस, सड़क यातायात सड़क यातायात पीड़ितों के लिए स्मरणोत्सव का विश्व दिवस। 21 नवंबर 2021 को एसबीआई ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए आर्थिक वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया? तो 9.6 प्रतिशत। 21 नवंबर 2021 को सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का खिताब किस टीम ने तीसरी बार जीत लिया है? तो तमिलनाडु ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है 21 नवंबर को युगांडा के किस धावक ने लिस्बन हाफ मैराथन को सत्तावन मिनट इकतीस सेकंड के विश्व रिकॉर्ड के साथ जीत लिया है? तो जैकब किप्लिमो। और 22 नवंबर को अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने फेडरल रिजर्व बैंक के प्रमुख को चार साल के लिए पुनः नामित किया है, उनका नाम क्या है? तो जेरोम पॉवेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 22 नवंबर को अल सल्वाडोर के राष्ट्रपति नाइब बुकेले ने अपने देश की अर्थव्यवस्था में निवेश को बढ़ाने के लिए किसकी स्थापना करने की घोषणा की है? तो बिटकॉइन सिटी की। 22 नवंबर को महाराष्ट्र सरकार ने राज्य में कोरोना वैक्सीनेशन के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो सलमान खान को। और 22 नवंबर को आईसीसी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने किसे अप, अपना स्थायी सीईओ नियुक्त किया है? तो जॉफ एलार्डिस को। और 22 नवंबर को दक्षिण कोरिया के पूर्व सैन्य शासक का 90 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है, उनका क्या नाम था? तो चुन डू हान उनका नाम था। 23 नवंबर 2021 को पाकिस्तान ने अमेरिका में अपना नया राजदूत किसे नियुक्त करने की घोषणा की है? तो मसूद खान को। 23 नवंबर 2021 को मध्य प्रदेश सरकार ने पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? टंटिया मामा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 23 नवंबर 2021 को सूडान एवं यूक्रेन देश में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो बी एस मुबारक सूडान के और प्रोफेसर हर्ष जैन जो कि यूक्रेन के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 24 नवंबर 2021 को लेजेंड्स क्रिकेट लीग सीजन टू के मेजबानी किस देश को सौंपी गई है? तो ओमान को सौंपी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 24 नवंबर 2021 को असम राज्य ने किस जीव अभ्यारण्य को राज्य का राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया है? तो दिहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य को। 25 नवंबर 2021 को न्यूजीलैंड के खिलाफ खेली जाने वाली टेस्ट सीरीज से कौन सा भारतीय खिलाड़ी चोट के कारण बाहर हो गया? तो लोकेश राहुल। और 25 नवंबर 2021 को विश्व भर में किस दिवस के रूप में मनाया गया है? तो विश्व मांसाहार निषेध दिवस। 25 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 25 नवंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नोएडा में किस एयरपोर्ट की आधारशिला रखी है? तो जेवर एयरपोर्ट की, जेवर एयरपोर्ट की। 25 नवंबर 2021 को किस देश ने आम जनता के लेदर कोट पहनने पर व इसकी बिक्री पर रोक लगा दी है? तो उत्तर कोरिया ने। और 25 नवंबर 2021 को अंतर्राष्ट्रीय कानून प्रवर्तन एजेंसी इंटरपोल ने यूएई के किस मेजर जनरल को अपना अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो अहमद नसीर अल रईसी को। और 26 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो भारत का संविधान दिवस इस दिन मनाया जाता है। 26 नवंबर 2021 को क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया की पाँच सदस्यीय चयन समिति ने किसे टेस्ट टीम का सैंतालीसवां कप्तान नियुक्त किया है? पूर्णकालिक कप्तान बनने वाले वे दूसरे तेज गेंदबाज बन गए हैं तो पैट कमिंस। और कप्तान कौन है यहाँ पर? पैट कमिंस और स्टीव स्मिथ जो है यहाँ पर वाइस कैप्टन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 26 नवंबर 2021 को स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री बनने के कुछ समय बाद ही एक दल के अलग होने से अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा, उनका नाम क्या है? तो मैगडेलेना एंडरसन। 26 नवंबर को सीबीआई के विशेष निदेशक प्रवीण सिन्हा को किस कार्यकारी समिति के लिए एशिया से प्रतिनिधि चुना गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय कानून प्रवर्तन एजेंसी इंटरपोल से। 27 नवंबर 2021 को टेस्ट क्रिकेट के पहले ही मैच में शतक लगाने वाले देश के सोलहवें खिलाड़ी कौन बन गए हैं? श्रेयस अय्यर बन गए हैं। 28 नवंबर 2021 को नीति आयोग की पहली बहुआयामी गरीबी सूचकांक रिपोर्ट एमपीआई के मुताबिक कौन सा राज्य सबसे गरीब राज्यों की श्रेणी में आता है या गरीब राज्यों की श्रेणी में कौन-कौन से राज्य आते हैं? तो प्रथम पर है इसमें बिहार, दूसरे पर झारखंड है और दूसरे तीसरे पर है यहाँ पर उत्तर प्रदेश। और 28 नवंबर 2021 को मध्य प्रदेश सरकार ने भोपाल के ऐतिहासिक मिंटो हॉल का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? Kushabhai Thakre hall. Next question है यहाँ पर 28 नवंबर 2021 को किस राज्य की विधानसभा ने राज्य में ऑनलाइन मूवी टिकटों की बिक्री का विधेयक पारित किया है? तो आंध्र प्रदेश की सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 28 नवंबर 2021 को संयुक्त राष्ट्र के पूर्व महासचिव ने अपने द्वारा लिखी आत्मकथा का विमोचन किया है और उस पुस्तक का नाम क्या है? तो resolved United Nations in a divided world. और अगला क्वेश्चन है, 29 नवंबर 2021 को कोलिंस डिक्शनरी ने वर्ष 2021 के लिए किसे अपना वर्ड ऑफ the year चुना है? तो एनएफटी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 29 नवंबर 2021 को केंद्रीय नीति आयोग ने सतत विकास लक्ष्य शहरी भारत सूचकांक 2021-22 में देश में किस शहर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो शिमला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 29 दिसंबर 2021 से शुरू हो रहे संसद के शीत सत्र में किस पर रोक लगाने के लिए विधेयक लगाने का फैसला किया है? तो क्रिप्टो करेंसी। 29 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? फिलिस्तीनी लोगों के साथ एकजुटता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। 30 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? Saint Andrew's day. Next question है यहाँ पर 30 नवंबर 2021 को अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने कोरोना के नए स्ट्रेन के चलते साउथ अफ्रीका में होने वाले किस टूर्नामेंट को स्थगित कर दिया है? तो जूनियर महिला हॉकी विश्व कप को। और नेक्स्ट है यहाँ पर हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन कि 1 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व एड्स दिवस एवं सीमा सुरक्षा बल स्थापना दिवस। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आपको सारे क्वेश्चन जो है क्लियर हो गए होंगे और इस वीडियो को जितना ज़्यादा बार हो सके उतनी ज़्यादा बार एग्जाम से पहले देख लीजिएगा और सभी क्वेश्चंस को एक बार लिख लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में यही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।